तो हर बार सॉफ्टवेयर, इंटरफेस सब कुछ बदल जाता है, एक नई दुनिया होती है हर बार लाइव stream कर, करने से पहले।
तो आप लाइव stream पे क्या बात करते हो जब आप लाइव stream करते हो?
आ, मैं बस ऐसे ही लोगों के सवालों के जवाब देता हूँ, बहुत इनफ्रीक्वेंटली करता हूँ।
अच्छा। अच्छा। आप भाई मैंने ना कल आपका थोड़ी देर बैठ के सारा चैनल चुनल देखा तो मेरे को ये तो पता था कि आप यूट्यूब भी चलाते हो फिर मेरे को पता लगा कि आपकी इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग कंपनी भी है। मैं बड़ा सरप्राइज़ हुआ कि आप इन चक्करों में पड़े कैसे?
इन चक्करों में मतलब?
मतलब भाई ये कलेश के चक्कर है ना सोशल मीडिया वाले। आप बड़े सिंसियर आदमी लगते हो आप इन चक्करों में कैसे पड़े?
हाँ क- यार देखो कैसा है कि सिंसियर तरीके से भी तो बिजनेस होता है ना। क्या हर बार बीच की दलाली तिगुनी चौगुनी तो नहीं लेनी होती है।
हम्म।
तो मुझे ऐसा लगा कि जो इकोसिस्टम हम क्रिएट कर रहे हैं, because हम अभी एज ऑफ now सात चैनल रन करते हैं, टोटल सब्सक्राइबर बेस टू करोड़ से ज्यादा है। तो मैंने सोचा कि यार जब मैं अपने चैनल्स को ओन कर ही रहा हूँ तो I might as well create create an influencer marketing company. और इससे हो क्या जाता है ना, इससे अबंडेंस आ जाता है स्पॉन्सर्स का। तो मतलब you don't have to roam around for sponsors. और क्योंकि मैं देखो तुम लोग ने शायद वो दिन देखे नहीं होंगे because तुम्हें आके कितना टाइम हुआ है, लाइक दो तीन साल हुआ रहेगा, राइट? मैं साढ़े पाँच छह साल से हूँ, तो मैंने वो दिन देखे हैं जब स्पॉन्सर्स की स्केरसिटी होती थी। तो हम क्रिएटर्स को फेम बिट पे इतने बड़े बड़े मेल भेजने पड़ते थे कि देखो ये मेरा चैनल है, मैं ये काम करता हूँ, अच्छा काम करता हूँ, अच्छे वीडियोस बनाता हूँ, आप अपने ब्रांड को इसमें प्रमोट करो।
हम्म।
तो ये दिन हमने देखे। तो वो दिन देखने की वजह से मेरे को एक बैकअप स्ट्रेटेजी सोचनी पड़ी थी। तो मैंने सोचा इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग कंपनी जबरदस्त रहेगी। और जब से मैंने इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग कंपनी स्टार्ट किया, ऐसा हो गया कि एक टाइम पे हम सेवेंटी स्पॉन्सर्स करते थे per month, in house channels, in house.
भाई पूरी मार्केट तो आप खा के बैठे हो हम तो यूँ ही हैं।
<laughs> बट अभी कम कर दिया क्योंकि उससे फिर एक दूसरा इफेक्ट देख लिया मैंने। ये देखा कि जो हमारे मेन चैनल्स जैसे जहां पे मैं अपना फेस दिखाता हूँ, तो उससे उसकी वैल्यू कम हो जाती है, because जितना ज्यादा अबंडेंस हो जाता है उतना ज्यादा स्केरसिटी का जो प्रिंसिपल है कि स्केरसिटी के जितनी रहती है उतनी ज्यादा वैल्यू बढ़ जाती है, परसीव्ड वैल्यू, और जितना अबंडेंस होता है उतनी परसीव्ड वैल्यू कम हो जाती है।
हम्म।
तो लोगों को ये लगता था कि अरे बस आ गया वापस से, वापस से कोई ब्रांड चिपकाएगा, पैसे कमा रहा है। तो मुझे वो मैट्रिक्स में दिखने लग गया था कि चेंज आ रहा है थोड़ा सा व्यूअरशिप पैटर्न में। तो मैंने बोला कि अभी रहने दो, अभी रेट्स थोड़े बढ़ा देंगे लेकिन ब्रांड्स को कम देंगे।
हम्म हम्म वेरी इंटरेस्टिंग तो मैं जो आपका ना हाँ भाई अब अपने लाइव में आप हेलो कर दो चैट से।
अच्छा अपन लाइव है क्या? अच्छा यार बताओ तो सही।
चैट हाँ हाँ।
<laughs>
नहीं नहीं हम लोग तब लाइव गए भाई जब मैं पूछ रहा था कि आप मतलब इन कामों में कैसे पड़े।
चलेगा चलेगा, हाँ
अच्छा भाई आपको मेरे बारे में कुछ पता है? क्योंकि हम पहली बार ही रफली एक दूसरे को देख रहे हैं। Do you know anything about me मैं थोड़ा ऐसे ही हूँ।
हाँ, यस यस हाँ।
हाँ।
सो पहले ना जब पहली बारी तुम्हारे बारे में सुना था मैंने, तभी आई थिंक टैग मैंगो करके एक कंपनी थी, उसने मुझे अप्रोच किया था। तो बोलते थे कि यार आप सिमिलर टाइप का कंटेंट बना रहे हो, आपके जैसी क्रिएटर है जो हमारे प्लेटफॉर्म पे है, prakhar ke pravachan करके, आप उनका चेक करिए, उन्होंने कुछ कोर्स बनाया और वो कोर्स यहाँ पे दे रहे। तो मैंने चेक किया, तो तभी मुझे तुम्हारे बारे में मालूम पड़ा। मैं कंटेंट देखा, मैंने बोला यार सही कंटेंट डाल रहा है बंदा, साइकोलॉजी वगैरह ये सारी फिलोसफी ये सारी चीज़ों के बारे में, बिकॉज़ तुम्हारा जो कंटेंट है काफ़ी डेप्थ में है, राइट? और ऐसे क्रिएटर्स काफ़ी कम है जो डेप्थ में बता रहे हैं। तो तभी फिर बाद में मतलब वो टाइम पे मैंने फर्स्ट टाइम देखा था। हालांकि हर यूट्यूबर अपने काम में इतना बिजी होता है कि वो दूसरे यूट्यूबर को फॉलो नहीं कर पाता, राइट? जैसे कि एवरी टाइम हर वीडियो चेक करना, तो मेरा भी बस यही सीन है।
हम्म हम्म नहीं नहीं भाई, मैं सिर्फ रिसर्च के लिए कि क्या हो रहा है।
हम यूट्यूब देखते हैं सिर्फ रिसर्च के लिए, सिर्फ रिसर्च के लिए।
हाँ राइट राइट right right राइट.
हाँ, क्या चल रहा है अभी, नया क्या चल रहा है आजकल?
तो अभी क्या नया चल रहा है भाई यूट्यूब में आपके हिसाब से?
अभी यार अभी नए बहुत सारी चीजें चल रही है। अभी जियोपॉलिटिक्स चल रहा है नया, अभी चल रहा है इंडियनिज्म और नेशनलिज्म अभी चल रहा है।
हम्म हम्म
देखो हर कैटेगरी सैचुरेट हो चुकी है, हर कैटेगरी में से दो तीन तगड़े लोग उमड़ के आ चुके हैं।
हम्म
तो अगर आपको अभी उसमें बनाना है तो आप आपके पास एक बहुत ही यूनिक आइडिया होना चाहिए या फिर आपके कंटेंट में बहुत ज्यादा दम होना चाहिए।
हम्म हम्म
जैसे फॉर एग्जांपल टेक, तो टेक को तोड़ना अभी बहुत डिफिकल्ट है। जो बंदा नया स्टार्ट करेगा उसका बहुत स्लो ग्रोथ होगा एज कंपेयर टू 2015-16 जब जियो का वेव आया था, तभी टेक्निकल गुरुजी को लिटरली बूस्ट मिल गया था, राइट? अभी वैसा ये कैटेगरीज में देखना बहुत मुश्किल है। हो सकता है अगर आप कुछ ग्राउंड ब्रेकिंग नया टाइप का कॉन्सेप्ट लेके आओ, जो कि बहुत मुश्किल है क्योंकि इतने सारे लोग यहाँ पे आ चुके हैं और हर कोई क्रिएटिव इंसान है, तो हर कोई ट्राई कर रहा है नया नया कंटेंट पुश करने की। तो इतने सारे कंटेंट वैरायटी में से आपको खड़ा होना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है।
हम्म हम्म
इसके अलावा जियोपॉलिटिक्स हो गया, आई थिंक साइंस के वीडियोस भी थोड़ा सा कैचअप किए। मैं जब भी स्टार्ट किया था ना, तभी यार एक लाख एवरेज अगर क्रॉस हो जाता था ना, मतलब एक हफ्ता अगर समझ लो मैंने तीन वीडियो डाला और वो एक लाख एवरेज गया, तो वो हफ्ता मैं बोलता था कि यार ये तो बहुत सही हफ्ता गया मेरा, धनी हफ्ता है, धनी खाता।
धनी हफ्ता है ये। हाँ।
और लोग लोग भी यार, लोगों को इंटरेस्ट आ रहा है क्योंकि मेरा पहला क्वेश्चन तो ये था कि मैं, क्योंकि मैं इस जॉनरा में काफी ओरिजिनल था इंडिया में, तो मैं श्योर नहीं था कि ये चलेगा कि नहीं चलेगा, राइट?
हम्म हम्म
तो वो देखकर मुझे भी अच्छा लगता था कि चलो चल रहा है, बिकॉज़ मैं दूसरे क्रिएटर्स को देखता था जैसे कॉमेडी वाले, उनको कंसिस्टेंट व्यूज आते थे, इस जॉनरा में नहीं आते थे।
हम्म
लेकिन अभी वो चीजें चेंज हो रही है। अब मैं ओवरऑल ये देख रहा हूं कि लोगों को, और ये होने वाला है, देखो यूजुअली जब भी इंटरनेट नया आता है या फिर इंटरनेट बहुत सारे मैसेज के लिए पब्लिकली अवेलेबल होता है, तो ऐसे केस में स्टार्टिंग में लोग हमेशा अपनी जो आ, क्या बोलते हैं अपनी जो इच्छाएँ हैं, मतलब जो रिसेस्ड इच्छाएँ हैं, जो उनको हमेशा से जिस टाइप का कंटेंट देखना था, यूजुअली एंटरटेनमेंट, मस्ती मजाक, टाइम पास और क्यूरियोसिटी में वो negative kind of curiosity, right, कि मतलब uh, जैसे काला सच, ये सारी चीजें, तो वो ये सारे गलत टाइप के कंटेंट्स में बिंज वॉच कर लेते हैं और फिर बाद में वो समझ जाते हैं कि यार ये सारे लोग तो यहाँ पे पैसे छापने के लिए बैठे हैं, हमें बदले में वैल्यू कुछ नहीं मिल रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर वो ज्यादा वो अपने चॉइसेस की अकाउंटिंग स्टार्ट कर लेते हैं।
हम्म।
तो अभी India में भी वही चीज हो रहा है। अभी India में लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि यार मैं एक घंटा अगर मैं यहाँ पे बैठा हूँ, कोई मैं कंटेंट देख रहा हूँ, तो वो कंटेंट मुझे वैल्यू देना चाहिए।
हम्म। सॉरी भाई, एक्चुअली ना मेरे को ऐसा लग रहा है कि हमारा meeting link meeting link leak हो गया है, तो लोग ना बार बार घुस रहे हैं मीटिंग में, मैं वो बंद करने की कोशिश कर रहा हूँ।
अच्छा
ठीक है, कोई नहीं। अबे यार मत करो यार, सुन लो भाई, बात सुन लो, बात करने बैठे हैं चार लोग। हाँ चैट को तो तीन।
यार कुछ अच्छा टॉपिक तो निकलने दो।
हाँ हाँ हाँ, नहीं भाई मैं ना इसलिए पूछ रहा था because मैंने रियलाइज़ कराया, मेरे को तीन साल हो गए यूट्यूब पे, और एक तो चलो कंटेंट है, कंटेंट बनाना है, एक लोगों की प्रेफरेंस का नैरेटिव है कि लोगों का मन कहाँ जाता है।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो ये आप, you are not the first person that is telling me this कि if you think about somehow creating your content with keeping in mind people's sort of preferences for Indian history and Indian sort of cultural जो हमारा पूरा कॉर्पस है, तो it will do well, right?
hmm. hmm.
And um, ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमिना है, ये एक बहुत इंटरेस्टिंग फिनोमिना है।
हम्म।
बट मैंने जब आपकी वीडियो देखी ना, एक वीडियो थी आपकी why I change the name of the channel, और आप उसमें ना एक level of existential sort of कि यार मेरे को ये सवाल था कि क्या और क्यों, ये क्या है दुनिया में, मैं कब फिट होऊँगा।
हम्म। हम्म।
तो एक मेरे को ना बड़ी एग्जिस्टेंशियल वाली वो वाली बात आई आपके उसमें से कि एक आदमी बिल्कुल एग्जिस्टेंशियल अंधेरे में से निकल के अपनी क्रिएटिव एंटरप्राइज ले रहा है।
हम्म।
तो ये एग्जिस्टेंशियल फेज कब था आपकी लाइफ का?
सो, ये बेसिकली वो फेज था जब भी मैं ना लाइफ में जैसे सोसाइटी ने कहा था मैं वो करते चला गया था और मुझे ऐसा लगा कि ये सीक्रेट है Happiness का, राइट।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल सोसाइटी का ये नैरेटिव है कि यार मतलब वो टाइम पे जैसे आज से सात छः सात सात आठ साल पहले कि अगर आपकी एक साढ़े चालीस हजार, फोर्टी फाइव थाउजेंड क्या बोलते हैं उसको, पैंतालीस हजार की, पैंतालीस हजार, पैंतालीस, पैंतालीस हजार की सैलरी लग जाएगी और आपको पिकअप ड्रॉप है, अच्छी कंपनी में काम कर रहे हो, तो you can be happy, right.
<laughs> साढ़े चालीस हजार, पैंतालीस हजार, हाँ। हाँ।
या फिर और ऑब्वियसली और भी ग्रोथ होगा आपका, या फिर एक बड़ी कंपनी में आपका लग जाएगा जॉब तो यू कैन बी हैप्पी। अब you know बहुत सारे लोगों के लिए ये फैक्ट है, ठीक है, ये ट्रूथ है, क्योंकि हो सकता है उनका जो मेंटल मेकअप है वो उसी तरीके का है कि they are pretty happy you know like in that kind of a life. But मेरे लिए वो वर्क नहीं कर रहा था। तो मैंने वो वो टाइम पे अपने आप को क्वेश्चन किया। मैंने बोला कि यार क्या गलत हो रहा है, मतलब सब कुछ तो मैं सही कर रहा हूँ, ठीक है, मैं मेहनत कर रहा हूँ, मैं I was a very hard worker always, always been. उससे पहले भी मैं पाँच छः साल बॉडी बिल्डिंग कर चुका था और बहुत लाइक मैं क्रेजी, क्योंकि वो टाइम पे मुझे नहीं मालूम था कि जो बॉडी बिल्डर्स होते हैं वो एक्चुअल में बॉडी कैसे बनाते हैं, मतलब उसमें ड्रग्स का, स्टेरॉइड्स का कितना बड़ा रोल होता है वो मुझे नहीं मालूम था। तो मुझे लगता था कि मे बी वो ज्यादा हार्ड वर्क करते हैं।
हम्म।
तो दो तीन साल तो मैं अच्छा खासा हार्ड वर्क किया हूँ, लेकिन वो कहीं ना कहीं मेरे बेनिफिट में प्ले हुआ बिकॉज उसने मेरे कोर एथिक्स को
स्ट्रॉन्ग किया,
स्ट्रॉन्ग किया और इवॉल्व किया। तो वो पॉइंट पे मेरे को थॉट्स आने लग गए। तो मैंने ये सोचा कि यार मे बी हो सकता है कि मैं बीपीओ इंडस्ट्री में हूँ, शायद मैं कॉर्पोरेट इंडस्ट्री में जाऊंगा तो आईड बी हैप्पियर, या फिर ऐसा हो सकता है कि मे बी लाइक ये जो लाइक एक स्पेसिफिक इंडस्ट्री होगी, एक सेक्टर होगा जहां पे मुझे काम करना ज्यादा पसंद आएगा।
हम्म। हम्म।
तो मैंने सोचा मार्केटिंग, क्योंकि मार्केटिंग को क्रिएटिव बोलते हैं। तो मैंने बीएमएस की डिग्री ले ली। मैंने सोचा अभी हम कॉर्पोरेट जाएंगे और अभी हम मार्केटिंग में जाएंगे। But at the same time मैं, क्योंकि मेरे दिमाग में ये इतना बड़ा सवाल आ चुका था और वो टाइम पे साइड बाय साइड ना मेरी एक और एक चीज चल रही थी, एक लड़की के साथ थोड़ा प्रॉब्लम हो गया था। वो तो लड़कों को मोटिवेशन अलग लेवल का देता ही है, हर कोई जानता है।
सबसे पिवटल मोमेंट होता है भाई लड़कों की लाइफ में लड़कियों के साथ कुछ गलत हो जाना, ब्रेकअप, ओ माय गॉड।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली। और और और, और खासकर जब आप जब आप निब्बे हो, राइट, जब जब आपका लाइफ का ऐसा माइक्रोस्कोपिक पर्सपेक्टिव है लाइफ को लेकर, और आपको आपको ऐसा लगता है, हाँ, मतलब आपको लगता है कि ये खत्म तो सब खत्म।
हाँ हाँ। हम्म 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 जब जीत हार वही है। हाँ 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 राइट,
स्टार्टिंग में ऐसा ही होता है, राइट?
बिल्कुल।
सो वो वो टाइम पे ये सारे इमोशनल फैक्टर्स ने मुझे मूव किया। तो एक तरफ मुझे ऐसा था कि भाई कुछ करना है, राइट? दूसरी तरफ ये था कि कहीं पे फिट होना है जहां पे मैं हैप्पी रहूंगा कंसिस्टेंटली। और ये सारी चीजों ने फिर बाद में मुझे एक्सप्लोर करने के लिए मजबूर किया, लाइक मजबूर ही मैं कहूंगा, ठीक है, because I I didn't have any choice.
हम्म।
और फिर बाद में मुझे ऐसा, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि ये काम हर किसी को करना चाहिए, बिकॉज हम जब भी लाइफ में आते हैं हमें नहीं मालूम होता कि हमारी काबिलियत क्या है, हमारी खूबी क्या है और हमारे वैल्यूज क्या है और हम कहाँ पे नेचुरल नेचुरली फिट होते हैं।
हम्म।
तो जैसे डार्विन की एवोल्यूशन थियरी है, right, survival of the fittest, but fittest of the domain, right? तो वैसे ही आप में सौ खूबियां हैं और सौ डोमेन्स हैं, तो एक डोमेन में आप अनफिट हो तो आप दूसरे डोमेन में फिट हो और वहां पे आप तरक्की करोगे। तो वो आपको कैसे मालूम पड़ेगा? क्योंकि स्टार्टिंग में आप कोई मेमोरी लेके तो नहीं आते हो कि यार मैं तो इसी कैटेगरी में मचाने वाला हूँ, ठीक है, या मैं पिछले जन्म में ये करता था, तो if you believe in spirituality तो तो <coughs> तो ये मेरा मतलब ये मेरे जिंदगी का मकसद है।
हम्म हम्म
किसी को नहीं मालूम कि मेरे जिंदगी का मकसद क्या है, राइट? तो आई बिलीव कि सबको ट्राई करना चाहिए।
और दो बेनिफिट्स होते हैं। एक तो ये होता है कि आपका जो रेंज है वो बहुत बड़ा हो जाता है, मतलब आपने दस चीजें एक्सपीरियंस कर लिया है, आपको ये मालूम पड़ गया कि मैं कहाँ पे फिट हो पा रहा हूँ, आपको ये मालूम पड़ गया कि क्या करने में मुझे मजा आता है, क्या करने में मुझे जरा भी मजा नहीं आता है, मेरे में क्या एक्स फैक्टर है जो जरूरत के हिसाब से उस डोमेन में बहुत अच्छा चल रहा है, मतलब बहुत अच्छा काम कर रहा है। आ, वो जब भी आप कर लेते हो ना, तो उसके बाद आई थिंक आप ऐसे समझने लग जाते हो कि यार मेरे में कोई खूबी है।
हम्म।
देखो अभी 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 बेसिकली अभी हम वहां पे इवेंट में गए थे आ, अपने कैबिनेट मिनिस्टर श्री पीयूष गोयल जी के, तो उन्होंने रीइटरेट किया कि मोदी जी के पांच गोल्डन ऑब्जेक्टिव्स क्या है जो इंडिपेंडेंस डे में उन्होंने कहा था। तो उसमें एक है भारत और भारतवासियों का स्वाभिमान बढ़ाना, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाना। तो सेल्फ कॉन्फिडेंस सेल्फ कॉन्फिडेंस सो जाता है आपका लाइफ में अगर आपने कोई चीज अचीव नहीं की है या फिर आप गलत जगह पे हो और आप गलत काम करते जा रहे हो, तो आपका सेल्फ एस्टीम लो होते जाता है with every failure.
लेट्स गो. हाँ।
Given enough time, given enough time आप बर्नआउट हो जाओगे। दुनिया में हर इंसान बर्नआउट होता है, चाहे कितने भी मोटिवेशनल वीडियोस देख ले या कितना भी वो बोल ले कि मेरा लोहे का कलेजा है या जो भी है, हर किसी का थ्रेशोल्ड होता है। किसी का थ्रेशोल्ड दो साल है तो किसी का थ्रेशोल्ड पांच साल है तो किसी का थ्रेशोल्ड छह महीना है, राइट। बट समझदारी ये है कि उस छह महीने के अंदर में सही डिसीजन लेके सही जगह पे आ जाना और अपना काम चालू कर देना ताकि आपको कामयाबी मिल जाए और आपका आत्मविश्वास बढ़ने लग जाए।
हम्म।
और एक बार जब आपका सेल्फ एस्टीम बढ़ने लग जाता है ना, life becomes very easy
yes भाई, मैं ना
और आप अपने आप को स्पेशल समझने लग जाते हो।
एग्जैक्टली, तो मैं ना आई हैड, मैं भी इंडिया था कुछ टाइम पहले, तीन चार पाँच महीने पहले, और मेरे पास वहाँ पे तीन चार महीने अच्छा वक्त था।
हम्म।
मैं आई हैड टू सेटअप, मेरे कुछ बिजनेसेस हैं, आई वाज फिक्सिंग देम, और I had time enough to think and I started asking अपने आप से कि भाई ठीक है, तुमने फिलोसफी साइकोलॉजी, तुम्हें बहुत इंटरेस्ट था, तुम्हें फ्री फ्लो करना था, एक्सप्लोर करना था, तुम इंटरनेट पे गए, तुमने खुला बोला। मैं लाइव स्ट्रीमर रहा हूँ शुरू से, खुला बोला मैंने, मैंने जितना सोचना था इंटरनेट पे लाइव सोचा। उसका जो थ्रिल है कि मैं अभी सोच रहा हूँ और अभी सेंटेंस बना रहा हूँ और अभी उसकी वैल्यू डिटरमिन कर रहा हूँ, वो किया।
हम्म।
अब क्या करना है? और फिर मैंने रियलाइज़ करा जो मेरे पास एक गिफ्ट है ना, चाहे वो मेरे माँ बाप की पेरेंटिंग की वजह से है, चाहे वो भगवान की देन किसी भी वजह से है, वो ये है कि मैं कॉन्फिडेंट बहुत हूँ। और इंडिया में जो एक चीज़ की एक्चुअल कमी है ना, वो कॉन्फिडेंस की कमी है। और कॉन्फिडेंस सिर्फ ये नहीं होता कि तुम अब कॉन्फिडेंट हो गए, परफॉर्मेंस इन्हेंसिंग ड्रग होता है कॉन्फिडेंस।
हम्म।
अगर तुम कॉन्फिडेंट ज़्यादा हो ना, तुम्हारा आउटपुट 300 400 एक्स हो जाएगा और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। तुम रिस्क टेकिंग ज़्यादा करने लगोगे। अगर कभी जीते हुए व्यक्ति को, चाहे वो रेस में जीता हो, चाहे वो किसी भी गेम में जीता हो, जो टॉपर निकलता है ना क्लास से, आज मैंने फोड़ा है 99 ऑन 100, उसका माहौल अलग होता है।
सेरोटोनिन, न्यूरोसाइकोलॉजी अलग होती है उसकी।
वो रात को जाके पैटी खाता है। हाँ, एंड आई थिंक कि मेरे को नहीं पता था मोदी जी का ये एक गोल्डन वो है, but this is something I want to bet on as a vision for myself कि I am now starting, I am soon going to announce a business I am starting to focus on making India more confident using psychological principles and so on.
हम्म।
So that is my next vision.
hmm.
I'm very happy to hear ki, uh, there is more talk about this.
हम्म। नहीं ऑब्वियसली आई थिंक लाइक वही तो एक साइकोलॉजिकल कैटलिस्ट है राइट अगर आप में सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है या सेल्फ एस्टीम नहीं है तो आप कोई भी चीज को अटमोस्ट कन्विक्शन के साथ नहीं कर पाओगे और कंसिस्टेंट और परसिस्टेंट नहीं रह पाओगे।
हम्म।
सो, और सेल्फ कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम बढ़ता कैसे है? छोटे छोटे विंस से right obviously and and developing your personality so when you when you develop your personality वो आपके दिमाग में एक विन की तरह काम करता है।
हम्म। hmm.
तो फॉर एग्जाम्पल पहले मेरा इंग्लिश वीक था लेट्स से बट अभी मेरा इंग्लिश अच्छा हो गया है ठीक है? तो मेरे लिए एक विन है और ये मुझे कॉन्फिडेंस देगा। फिर धीरे धीरे करके ऐसे ही बहुत सारे इवेंट्स एंड इंस्टेंसेस अगर मैं जीतते रहूंगा मतलब मैं चैलेंजेस लूंगा और मैं जीतूंगा तो मेरा कोर कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाएगा। So there is a difference between like circumstantial confidence and core confidence. Circumstantial confidence हो सकता है कि जैसे कोई पर्टिकुलर स्किल में, जैसे जैसे आप बहुत अच्छी सिंगिंग करते हो तो आपको किसी ने बोला कि चलो गा के दिखा दो, तो आपने गा लिया बिकॉज आप आपका डोमेन स्पेसिफिक कॉन्फिडेंस है। बट एक होता है कोर कॉन्फिडेंस। कोर कॉन्फिडेंस ऐसे हो गया कि आपको आप सिंगिंग नहीं कर सकते, लेकिन आपको अंदर से विश्वास है कि मैं कोशिश करूंगा तो मैं कर लूंगा, राइट?
हम्म।
मैं ये काम नहीं कर सकता लेकिन मैं कोशिश करूंगा तो मैं कर लूंगा, right?
Right. Hmm.
So that is core confidence जो छोटे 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 विन्स से डेवलप होता है और कोर कॉन्फिडेंस से आपका सेल्फ एस्टीम बढ़ जाता है and self esteem is strongly related to mental health and quality of life.
I agree. मैं इसको माइक्रो विक्ट्री रूटीन कहता हूँ कि आप सपोज ये बना लो मेरे को सात बजे उठना है, सात बजे उठ जाओ। अगर आपसे सात बजे नहीं उठा जाता, आप नौ बजे से दिन प्लान कर लो, बट जो आप अपने आप को कहो छोटे लेवल पे भी, अगर आप वो करने लगो और उसको रूटीन में डालते जाओ ना, तो आदमी अपने आप से बहुत अलग तरीके से बात करना शुरू कर देता है। उसको ये विश्वास हो जाता है कि अगर मैं रियलिटी के चैलेंज में घुसूंगा तो मैं उसको अकम्प्लिश कर सकता हूं, और वो चीज कॉन्फिडेंस कहलाती है।
Yes, हाँ,
फिर वो धीमे धीमे करके रिस्क स्केल करने लगता है। सही समझ रहा हूं?
exactly and exactly and just look at this this is the greatest driver of humanity. आज के तारीख में just ask yourself this question, जो बिलियनर्स है उनके पास रियल टाइम में इतना पैसा है कि वो जो चाहे वो कर सकते हैं, जो चाहे अपनी पूरी जिंदगी वो एंजॉय कर सकते हैं, ऐश कर सकते हैं, सेंसरी प्लेजर्स में, डिबॉचरीज में, you know पूरी जिंदगी काट सकते हैं, ठीक है?
ठीक, बिल्कुल,
Why are why aren't they doing that?
Because it is boring,
Because इसमें उसमें वो रश नहीं है जो रश इसमें है, right?
जो एक्चुअल मेहनत में है।
At the end of the day वो एक्टिविटीज में आप अपने सेल्फ सेल्फ कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम को नीचे गिरा रहे हो, राइट?
हम्म,
तो धीरे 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 नीचे जाते जा रहा है और इन एक्टिविटीज में आप बढ़ा रहे हो। तो मुझे लगता है कि ये भी एक स्ट्रॉन्ग रीजन है। और भी रीजंस है, जैसे for example like you think you are special, right?
हाँ,
You think you have a mission, you think अगर आप वो नहीं कर सकते तो और कौन कर, कर सकता है? तो वो एक तरीके का रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाता है, राइट? बट वो सब निकलता कहाँ से?
Hard relay.
वो सब निकलता कहाँ से? सेल्फ कॉन्फिडेंस से ही तो निकलता है ना।
हम्म।
यू कैन से कि those are elevated versions of self confidence. हालाँकि गलत जगह पे नहीं जाना चाहिए कि नार्सिसिज्म बन जाए, बट सही तरीके से अगर वो एलिवेट होगा विद ह्यूमिलिटी, तो दिस इज द ये रीजन है, मतलब वो लोग बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन दुनिया को दे पाते हैं।
हम्म। नार्सिसिज्म का सीन भाई ऐसा है, मेरे को लगता है लोग ना कॉन्फिडेंस और नार्सिसिज्म ऐसे कंफ्यूज कर लेते हैं जैसे सैडनेस और डिप्रेशन कर लेते हैं। सैडनेस और डिप्रेशन ना दो अलग कैटेगरी हैं, उनकी फीलिंग सिमिलर हो सकती है, ओवरलैप हो सकता है।
हम्म। राइट।
Narcissism necessarily comes with insecurity कि मैं ये नहीं हूँ, इसीलिए मैं ये परफॉर्मेंस कर रहा हूँ और कोई देख ना ले इस परफॉर्मेंस के पीछे, तो वो constant reiteration of the performance कि मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, मैं ये हूँ।
इनसिक्योरिटी। हम्म। हम्म।
तो आ, जिस आदमी को जितनी बार मैं ये हूँ बोलना पड़ता है ना, उतना वो डरता है कि वो वो नहीं है। एक रफ प्रिंसिपल की तरह आप उसको ट्रीट कर सकते हो, साइकोलॉजिकल स्केल की तरह ट्रीट कर सकते हो।
राइट।
बट आपने ये मटीरियल प्लेजर वाली बात ना बहुत सही बोली कि एक पॉइंट के बाद आपके पास ये चीज़ का समझ आने लगता है कि ज़्यादा कुछ रखा नहीं है बीच में बैठ के मार्गरीटा पीने में। ठीक है, कभी-कभी एक महीना चिल मारा है, कोई दिक्कत नहीं है, बट लार्जली आप चाहते हो कि आप एक एडवेंचर पे हो और उस एडवेंचर का कोई पर्पस, कोई एंड गेम हो और उस एंड गेम से किसी का, एटलीस्ट मेरे बियॉन्ड किसी का भी कुछ तो भला हो और इस प्रोसेस में मैं पैसा बना सकूँ।
हाँ। हम्म।
ये अगर आप पूरा गेम हैक कर लेते हो, आपके पास एक एडवेंचर है जाने को नेक्स्ट फाइव सिक्स सेवन ईयर्स के लिए, राइट?
राइट।
पर अब आप मेरे को एक बात बताओ, आपने अभी कुछ बोला पहले थोड़ी देर पहले spirituality के बारे में, और आपकी एक वीडियो में ये भी था एनलाइटनमेंट का गाजर, राइट, कि जो सिस्टम्स हैं that sort of motivate us कि अब तुम एक्स करो, उसके आगे गाजर लगी हुई है, चाहे वो पैसे की गाजर है, चाहे वो सक्सेस की गाजर है, चाहे वो इनलाइटनमेंट की गाजर है more recently.
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
What are your views on that bro?
hmm.
मेरे को, मैं बड़ा क्यूरियस हूँ।
सो बेसिकली देखो, मैं जिस स्कूल ऑफ थॉट से आता हूँ, एंड आई थिंक कि मेरे, मेरे हिसाब से लाइक दुनिया में बस लाइक जो अब तक का जो सबसे, सबसे सैचुरेटेड और सबसे राइट पर्सपेक्टिव है वो है scientific perspective. This is my, my own, uh, मेरे पास इसके लिए बहुत सारे रीजंस है, personal belief, and I have very logical reasons because science में बिलीफ चीज is like you know it doesn't exist, it is, it has more to do about predictable mental mod-, uh, predictable models.
पर्सनल बिलीफ, हाँ, Right,
So, uh, अब मैं जब भी उस नजरिए से देखता हूँ spirituality की बातें जो होती है कि पिछले जन्म में ऐसा था या अगले जन्म में ऐसा होगा, uh, एंड फिर बाद में I also love to study about history कि सिविलाइजेशंस कैसे बने, ठीक है। I also love, uh, love to study about neuropsychology कि किस तरीके से, uh, हमारा दिमाग काम करता है, क्या-क्या केमिकल्स है जो क्या-क्या रिस्पॉन्स निकालते हैं। Uh, और साइंस में जितने भी फील्ड्स है तो वहाँ से जो भी मेरे, मैंने जो समझा है, सीखा है, तो मुझे हर जगह पे बिग रेड फ्लैग्स दिखते हैं when it comes to spirituality. मतलब मुझे ऐसा दिखता है कि आपको बस एक कहानी बोली जा रही है और बोला जा रहा है कि आप इसमें बिलीव करो, आप बिलीव नहीं कर रहे तो आप नैरो माइंडेड हो।
राइट? ये बोला जा रहा है।
हम्म।
तो मैं मैं बोलता हूं कि यार मैं बिलीव करूंगा, मुझे रीजन बताओ, मुझे कुछ तो लॉजिक बताओ कि मैं बिलीव करूंगा। तो I am a hardcore non believer of spirituality. मुझे लगता है कि आज के टाइम पे देखो हर किसी का मार्केट होता है, तो आज के टाइम पे देखो अभी करंट गवर्नमेंट सौ अच्छे काम कर रही है and I truly believe that. मेरे वीडियोस अगर देखोगे GAURAV THAKUR चैनल पर जियोपॉलिटिक्स के बारे में बहुत बढ़िया काम हो रहा है, सारे नेक्स्ट लेवल पे हो रहे हैं। बट जस्ट बिकॉज इस गवर्नमेंट से एक प्रो हिंदू सेंटिमेंट डेवलप हो रहा है, तो spirituality इंडस्ट्री को भी एक बहुत बड़ा बूस्ट मिल रहा है, right?
I hear you.
Plus Modi ji का एक मिशन भी है, उनका मिशन ये है कि हमारा स्वाभिमान कभी बढ़ेगा जब हम अपने कल्चर को लेके सीना चौड़ के उन, उसको प्रेजेंट कर पाएंगे और हम प्राउड रहेंगे हमारे कल्चर को लेकर, राइट? क्योंकि अभी आज के टाइम पे मतलब हमारा जब भी हमारे कॉलोनियल पास्ट की वजह से हम कहीं ना कहीं हमारी एक स्लेव मेंटालिटी डेवलप हो चुकी है, राइट? कि हम पहले से ही अपने आप को लाइक हम इंडियंस अपने आप को इंफीरियर समझते हैं टू फॉरेनर्स, राइट?
Inferior समझते हैं। बिल्कुल।
तो और हम हमारे कल्चर को भी इंफीरियर समझते हैं, हम वेस्टर्न कल्चर को, अमेरिकन कल्चर को ग्लैडली अपना लेते हैं सोच के कि ये कूल है, ठीक है?
बिल्कुल। हम्म।
तो कहने का मतलब ये है कि ये बात बिल्कुल सही है और मैं जब बोलता हूं कि यार मैं spirituality में बिलीव नहीं करता, बट मैं मैं ये स्ट्रांगली इसमें भी बिलीव करता हूं कि इंडियन कल्चर को आगे आना चाहिए और we have to be proud of Indian culture, we have to be proud about the ancient Vedic gyans, the rishi munis, the shlokas, the Upanishads, the Vedas, etcetera. ये उस टाइम का नॉलेज था, ठीक है?
हम्म।
उस टाइम का नॉलेज था और उस टाइम पे उस टाइम के दिमाग के हिसाब से, उस टाइम के इंटेलिजेंस के हिसाब से, लाइक कलेक्टिव इंटेलिजेंस और उस उस जमाने के सर्कमस्टांसेस के हिसाब से this was far too advanced, right?
हम्म।
लेकिन देखो प्रकृति में एक चीज है कि there is always change, change is the only constant, change is the only thing that never changes.
हम्म।
तो जो जो नॉलेज उस टाइम पे चल रहा था वो नॉलेज उस टाइम के बेस्ट ब्रेन्स का नॉलेज था, लेकिन आज उस पे अपडेशंस आ चुके हैं, राइट? आज हमें मालूम पड़ चुका है कि उसमें से कितनी बातें सच है और कितनी बातें गलत है।
हम्म।
लेकिन प्रॉब्लम क्या आता है जब ये टोटलिटेरियन व्यूज आने लग जाते हैं, जब ये आ, क्या बोलते हैं एकदम एक्सट्रीमिस्ट व्यूज आने लग जाते हैं कि नहीं भाई जो भी लिखा था सब सही है, एब्सोल्यूटिज्म कि जो हर एक बात लिखी हुई है वो सब सही है, जो कि फैक्ट नहीं है, बिकॉज आप ये पकड़ के चल रहे हो कि यार वो भगवानों ने लिखा था या भगवान के साथ कम्युनिकेशन था और वही बातें लिखी गई है।
हम्म। बिल्कुल।
तो ऐसे में तो कल को आपको कोई भी कोई कुछ भी कहानी बोला जाएगा, ठीक है, और आप उस चीज में बिलीव कर लोगे, तो आपकी रैशनल थिंकिंग कहाँ गई, राइट?
बिल्कुल। हम्म।
वेद्स में यही बोला गया है कि knowledge knowledge is power, right? तो मेरा मेरा मतलब बोलने का मतलब ये है कि हमें ये समझना चाहिए कि हमारा कल्चर बहुत अच्छा था, हमें बहुत कुछ उससे सीखने मिला, वैल्यूज सीखने मिले, ठीक है, जो शायद साइंस नहीं सिखाता लेकिन कल्चर सिखाता है वैल्यूज।
हम्म। बिल्कुल।
क्योंकि साइंस में there is nothing called right and wrong, right?
Right.
Science is just science It is what it is.
It is. Yes.
It is the explanation of physical reality.
Right.
ठीक है? बट Philosophy और समझ लो अ, हमारे जो ओल्डन रिलीजियस Philosophy है, ये हमारे लाइफ को मीनिंग देने में हेल्प करते हैं। तो उनको उसी तरीके से ट्रीट करो।
Hmm.
उसमें दिए गए साइंटिफिक नॉलेज को साइंस मत समझो, राइट?
Right.
और worse don't peddle those things as absolute truths because उससे जो अभी तुम इनसिक्योरिटी की बात कर रहे थे, वही दिखता है कि जो चीज़ है नहीं, उसको आप अगर बार-बार पुश करते हो तो ऐसा लगता है कि वो इनसिक्योरिटी है, राइट?
दिखता है। हम्म।
क्योंकि जो सच है वो like the truth is always shining through, right?
Right.
तो आपको झूठ बोल के आपको you know like उसको लाइक फोर्स के बहान फोर्स के साथ उसको आगे पुश करने की ज़रूरत नहीं है।
भाई मैं बताता हूँ, इस पे मेरे ना बहुत विचार हैं, ठीक है? तो एक लेवल पे तो मैं आपका आर्ग्यूमेंट और शार्प करूँगा, बताना आप अग्री करते हो कि नहीं, और फिर मैं आपको एक काउंटर फैक्चुअल दूँगा, देखना आपको सही लगता है कि नहीं, ठीक है?
हुँ, हुँ,
पहली बात तो मेरे को ऐसा लगता है भाई कि कॉन्स्पिरेसी और सुपरस्टिशन, चाहे वो रिलीजियस हो, चाहे वो स्पिरिचुअल हो, चाहे वो 9/11 हो, मून लैंडिंग हो, it is more comforting than the truth because truth is random, और हम रैंडमनेस एक्सेप्ट कर ले कि किसी को कुछ नहीं पता, वो बहुत डिफिकल्ट चीज है भाई, ठीक है?
hmm.
कई बार ना मैं भी बिग फुट, हाँ
Goes against the against the principle of philosophy मतलब अ अ अ, साइकोलॉजी सॉरी क्योंकि हमें हाँ, हमें स्टेबिलिटी चाहिए, हमें सिक्योरिटी चाहिए, चेंज नहीं चाहिए।
right राइट, कि मैं कॉग्निटिव लोड नहीं लेना चाहता, हाँ बिल्कुल ठीक है, नहीं चाहिए। और रैंडमनेस जिसका कोई प्रिडिक्शन नहीं है, ओ my God ये कैसे हो रहा है, राइट? तो पहली बात तो ये है कि to some degree superstition is more comforting. दूसरा, I think if you take the ancient structure of religion, which has virtue in my view, right? Not, I'm not a religious person myself. और उसमें से आप भगवान हटा दो और भगवान से इमर्जेंट जितनी बातें हैं वो हटा दो और सिर्फ स्केलेटन ले जाओ ना आप उसका, तो उसको हम मॉडर्न spirituality का नाम दे सकते हैं।
हुँ,
Basically spirituality is religion with God removed in the modern times. Two, I think the kind of spirituality that gets peddled in content, because content is not deep enough, it is very surface usually. आपको बड़ा मासी होना पड़ता है अपने आप को चलाने के लिए, right?
हुँ, Hmm,
Is what I call mech spirituality. It's the fast food version of spirituality.
hmm,
ऐसा भी नहीं है कि आपने एक्चुअली स्पिरिचुअल प्रिंसिपल से लड़ाई करके उसमें से कुछ निकाला है सोच समझ के ना, आप नी-, आप चरवाक नहीं हो, आप नीचे नहीं गए वहाँ तक पहुँचने के लिए।
हुँ,
आपने सुना, आपको अच्छा लगा, आपको कंफर्ट मिला उस सुपरस्टिशन और कॉन्स्पिरेसी के सेंस में, आपने बोला ये ठीक है।
हुँ,
और उस चक्कर में होता क्या है, मैकडोनल्ड्स खाने से क्या होता है, मोटापा, कोलेस्ट्रॉल, ठीक है, डायबिटीज। तो आपको इंटेलेक्चुअल डायबिटीज और इंटेलेक्चुअल कोलेस्ट्रॉल हो जाता है इस चक्कर में, क्योंकि अब आप कुछ भी मान के बैठे हो और आप उस कुछ भी को कहीं पे भी ढूंढ रहे हो।
हाँ,
अच्छा पैसे का क्या है, पैसा दिखता तो है, spirituality साली दिखती भी नहीं है।
राइट। हुँ, हाँ।
अब मैं कहाँ ढूंढूं, मैं पत्तों में spirituality ढूंढ रहा हूं, मैं हवा में spirituality. फिर आदमी घूमता है, और ये घूमने के लिए ना, जब आप मेरे ख्याल से 10 15 20 साल के थे, आपको याद होगा वो बाबा वगैरह घूमते थे, उनकी किसी भी बातों में हमारे माँ बाप आ जाया करते थे।
<laughs> हाँ,
उसने बोल दिया चटनी ऐसी डाल दो, हाँ हाँ भाई हाँ, ये, ये वही है, पर उसको रीपैकेज करके चलाया जा रहा है।
हुँ, हाँ, हाँ,
अब मैं आपको एक काउंटर फैक्चुअल देता हूँ।
हाँ,
मेरे को लगता है spirituality की अगर मैं एक साइंटिफिक, एक रैशनल अंडरस्टैंडिंग बनाने की कोशिश करूँ ना, वो ये है।
हम्म।
देखो, philosophy does not deal with the mind in its depth, philosophy deals with the architecture कि भाई देखो ऐसे चलता है दिमाग लार्जली, एरिस्टोटल, प्लेटो वगैरह।
हाँ, हाँ।
Psychology begins to deal with the mind, but because आप स्टडी सिर्फ बिहेवियर ही कर सकते हो, आप मेंटल वर्किंग तो स्टडी कर ही नहीं सकते किसी तरीके से।
हाँ। हाँ, साइकियाट्री आ जाता है वहाँ पे।
न्यूरोसाइंस ट्राइज, हाँ, तो आप क्या करते हो, आप डीप साइकोलॉजी में जाते हो।
हाँ।
डीप साइकोलॉजी हो गया आपका साइको एनालिसिस, फ्रॉइड, ह्यूंग, लकान, हॉर्ने, और वो लोग भी they are able to only speak so much.
हाँ।
एक principle that almost all of them miss इसकी हमारे माइंड, नॉट ब्रेन, माइंड के कोने में ना एक शीशा लगा है, और वो शीशा ऐसा है कि आप अपने माइंड की वर्किंग, आप अपने आप को देख सकते हो नॉन स्टॉप।
राइट। हम्म। हम्म। आइडेंट हाँ, सेल्फ आइडेंटिटी।
और एक, हाँ, सेल्फ आइडेंटिटी भी नहीं भाई, देखो एक रिलेशनशिप मेरा आपके साथ है, आप मेरे को देख रहे हो, एक चैट के साथ है, चैट मेरे को देख रही है, एक मेरा अपने साथ है जहां मैं खुद को देख रहा हूं।
हम्म।
आपको नहीं पता लगेगा अगर मैंने झूठ बोल दिया, चैट को नहीं पता लगेगा मैंने झूठ बोल दिया, मेरे को याद रहेगा मैंने झूठ बोल दिया, और वो मेरे साथ रहेगा वो एविडेंस कि मैं झूठा हूं लाइव पे लोगों के सामने।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
मैं गौरव भाई जिनको मैंने ट्रस्ट पे यहाँ बुलाया उनके साथ झूठा हूँ, और अब मेरे को उस रियलिटी के साथ जीना पड़ेगा, तो कल भी मेरे को कैरेक्टर मेंटेन करने के लिए झूठा रहना पड़ेगा।
हम्म। हाँ।
ये एक कांस्टेंट रिलेशनशिप है हमारा हमारे माइंड के साथ, जहां पे we are able to observe our own selves, and that creates a bunch of complications.
हम्म। हाँ।
And to address those complications, spirituality is the kind of psychological advice you can give somebody to mend their relationship with themselves on that level. That is what I think is spirituality done properly.
Right. So ये ये सेम चीज है ना, लाइक मैंने एक वीडियो बनाया था द साइंस ऑफ कर्मा करके, राइट?
Hmm.
तो मैंने उसमें एक एनालॉजी दिया था कि कैसे एक बंदा जो फर्स्ट टाइम चोरी कर लेता है, लेकिन वो टाइम पे वो बच जाता है, बट धीरे धीरे करके, मतलब हम ऐसे कहते हैं ना कि कॉज एंड इफेक्ट, मतलब sign karma is not exactly like cause and effect, ठीक है, कुछ लोग बोलते हैं, बट हो सकता है कि वो एपिसोड स्पेसिफिक नहीं है, बट एग्रीगेटेड व्यू देखोगे उसका तो वो हो जाता है।
Hmm. बिल्कुल।
क्योंकि आपने अगर आज चोरी कर ली तो कल को प्रॉबेबली, देखो नेचर जो है यूनिवर्स, तो मैं यहाँ पे फिजिकल पर्सपेक्टिव दे रहा हूँ, क्वांटम मैकेनिक्स का पर्सपेक्टिव दे रहा हूँ। The Born's rule basically probability को स्टडी करता है, जो कि एक one of the latest rule है इन क्वांटम फिजिक्स। तो क्वांटम फिजिक्स में ना माइक्रो लेवल पर जो एम्प्टी स्पेस है उसमें रैंडम फ्लक्चुएशंस है, मतलब particle in and out of existence pop हो रहे, आ रहे जा रहे।
हम्म। आ रहे हैं, जा रहे हैं। हम्म। हम्म।
तो जो माइक्रोस्कोपिक नेचर ऑफ यूनिवर्स है वो डिटर्मिनिस्टिक नहीं है, it is more like probabilistic, ठीक है, because Einstein and the school were more like कि, uh, कि Newton and all that stuff कि uh, ये डिटर्मिनिस्टिक है, रियलिटी डिटर्मिनिस्टिक है, but then is all about, हाँ,
हम्म, नहीं है। राइट। डिटर्मिनिस्टिक। या, या, या। क्लासिकल फिजिक्स, मैं just to explain the chat, हाँ एक बार चैट को समझाता हूँ, चैट की थोड़ी हो सकता है बुद्धिजीवी बात हो जाए तुम्हारे लिए। Classical physics is Newtonian physics, जो तुम्हारा सेकंड लॉ फर्स्ट लॉ, धक्का मारो तो रुक जाएगा, रुकेगा तो फिर धक्का मार सकते हो टाइप्स, कि अगर मेरे को एक सिस्टम के इनिशियल पोजीशंस पता है और उसका मूवमेंट पता है तो मैं टाइम में प्रिडिक्ट कर सकता हूं कि चीजें कहां जाएंगी।
हम्म,
जैसे एक बिलियर्ड्स का बोर्ड, ठीक है?
हम्म।
Quantum physics which is the study of micro particles microer than atoms right वहां पे जाके हम क्वार्क्स, यस, वहां पे जाके हम रियलाइज करते हैं यस, कि हम कुछ नहीं प्रिडिक्ट कर सकते कि ये चीज है कि नहीं है।
क्वार्क्स क्वार्क लेवल के। क्वार्क, लेप्टॉन्स, ग्लूऑन्स, हाँ, मतलब वो सारे पार्टिकल्स।
ये पता तभी लगता है जब हम डिब्बा खोल के देखते हैं, उससे पहले हम कुछ नहीं बता सकते।
हम्म।
रफली बात ये है। हाँ भाई अब बताओ।
हाँ, सो अब क्वांटम पर्सपेक्टिव जो है ना, वो ये बताता है कि सारी चीजें प्रोबेबिलिटी बेस्ड है। तो अब इमेजिन करो कि आप एक गलत काम करते हो, तो आपका फ्यूचर में वो गलत काम रेप्लिकेट करने का या फिर रिपीट करने का प्रोबेबिलिटी बढ़ जाता है।
हम्म।
सो, आप कहीं ना कहीं टाइम के डिमेंशन में उस जगह पे अट्रैक्ट होते जा रहे हो, राइट?
हम्म।
उस, उस, जगह पे, तो रियलिटी पे।
रियलिटी में।
तो कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि every time you do, you commit a certain act, ज्यादा चांस है, और प्लस इसमें न्यूरोसाइकोलॉजी भी आ जाती है, because we are beings of habit, right?
हाँ। right Right.
मतलब जो चीज हमारे लिए एक नॉर्मल हो जाती है, मतलब हम एक बार कर लेते हैं तो उसमें से जो इनिशियल, इनिशियल रेजिस्टेंस होता है किसी चीज, फॉर एग्जांपल अगर मैंने कभी चोरी नहीं की है तो एक इनिशियल रेजिस्टेंस है, तो उसको हम बोलते हैं कि, uh, उसको एक, एक, एक सेंटेंस है जो उसको डिस्क्राइब करेगा, your, your behaviour is always congruent to how you identify yourself, right?
hmm.
तो बेसिकली एक आइडेंटिटी नाम की समझ लो एक, uh, हमारा, हमारे ब्रेन के, हाँ, <clears throat> ब्रेन का एक सिस्टम है जो आइडेंटिटी को रेगुलेट करता है।
कॉन्सेप्ट है।
तो अब वो ज्यादा विलिंग हो चुका है ये काम कमिट करने के लिए, तो उसकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। अभी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी तो one fine day you might get caught, right? और वो टाइम पे वो अपने बिहेवियर को चेंज करना बहुत डिफिकल्ट हो सकता है।
हम्म।
सो, सो या मतलब, अ, ये चीज, अ, 100% ट्रू है मेरे हिसाब से। लेकिन यहाँ पे जो काउंटर आर्ग्यूमेंट था, मुझे ऐसा लगता है कि इस संदर्भ में लाइक अगर हम बात कर रहे हैं कि उनको एक, अ, एक, एक फिलोसॉफिकल या मीनिंगफुल या, अ, मीनिंगफुल एक पर्सपेक्टिव दे दिया जाए कि, अ, तो तुम्हारा आर्ग्यूमेंट ये है कि हमें इसको एक मैजिकल spirituality का वो देना पड़ता है ताकि ज्यादा चांस है कि लोग इसमें बिलीव करें।
देखो भाई, मैं, मेरा आर्ग्यूमेंट ये नहीं है, मैं तो in fact I feel stories are fine, I feel superstition is not.
हाँ,
So stories I understand are packaging, है ना।
हाँ,
मेरे को अगर किसी चीज को फैलाना है, मैं उसको अगर समझाऊँगा तो वो समझ दूसरा वाला तीसरे को कैसे बताएगा।
हाँ,
पर मैंने एक कहानी सुना दी जिसमें श्री रामचंद्र हैं और हनुमान हैं, तो मैं सैक्रिफाइस ढंग से समझा पाऊँगा ना।
हाँ, हाँ,
तो the difference as far as stories are concerned, I think stories are helpful in marketing.
हाँ,
You can really market your idea better.
हाँ,
But I think जो ये मैजिकल spirituality है ना भाई, ये फास्ट फूड है spirituality का। तो ये तो मैं कंसिडर करता ही नहीं।
एग्जैक्टली, हाँ,
इसको तो मैं देख के बोलता हूँ कि यार तुम अगर इस सब में फंस रहे हो ना तो रहने ही दो यार।
तो फिर तो फिर यहाँ पे there is no conflict because मेरा भी वही आर्ग्यूमेंट है, मेरा भी वही आर्ग्यूमेंट है कि वो जो चमत्कार वाली चीजें हैं ना, बिकॉज़ मेरा क्या आर्ग्यूमेंट है कि अगर मैंने आपको कुछ चमत्कार वाली चीजें बता दी जो साइंटिफिक प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट जाती है, अब क्या होगा, एक सुपरस्टिशन ने आपके दिमाग में बीज ले लिया, अब वो जो बीज है वो बीज किस झाड़ को जन्म देगा?
तो रहने ही दो। हाँ नो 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 हाँ। हम्म। हम्म।
सुपरस्टिशियस झाड़ को। अब समझो तुमने 10-15 ऐसे बीज को डाल दिया तो बहुत जल्द एक अमेज़न रेन फॉरेस्ट बन जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
सुपरस्टिशंस का मतलब आपका दुनिया को देखने का नजरिया ही फ्लॉड है।
हम्म।
मतलब आप ऐसे देख रहे हो यार मैं एग्जाम में फेल हो गया यार, लगता है मैंने माला बराबर से नहीं पहना या मैंने भगवान को भाव से मैंने उनकी पूजा नहीं की थी। तो ये अभी आप अभी आप लाइक हम ऐसे देखते हैं लोग धर्म के नाम पे मरने मारने को तैयार हो जाते हैं, ठीक है, because they are real living in some different reality,
Ten on ten. Hmm. Hmm.
right? और वो फिर बाद में पॉन्स बन जाते हैं, ठीक है, उनको उनके दिमाग को हाईजैक कर लिया जाता है और उसको फिर उसको यूज किया जाता है for serving a particular agenda.
Hmm.
तो मैं इस चीज के अगेंस्ट हूं।
I am completely in agreement भाई। हमें India में इतना नहीं होता, अमेरिका में ना ये चीज़ पॉलिटिक्स के साथ होती है। ठीक है, आप और मैं बचपन के दोस्त हैं, हम सारी जिंदगी बचपन के दोस्त रहे, हमारी बड़ी अटूट दोस्ती है, आपने मेरा मेरी जान बचाई है एक बार, ठीक है।
हाँ। हाँ।
फिर क्या होता है, मैं किसी दूसरे शहर चला जाता हूँ कॉलेज के लिए, अब मैं वहां पे डेमोक्रेट वैल्यूज पकड़ लाया, आप पीछे से रिपब्लिकन हो, अब हम दोस्त भी नहीं रह पाते भाई, क्योंकि हम सर्व कर रहे हैं एक इनविजिबल एजेंडा जहां जो बाइडन और डोनाल्ड ट्रंप लड़ रहे हैं।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ।
हमारी दोस्ती का क्या हुआ, हम तो प्यादे बन गए भाई, हम तो प्यादे बन गए।
हाँ। हाँ।
ये एक बड़ा रियलिस्टिक नोशन है जहां पे आपको the best way to sort of confuse you is to add an element of fantasy to things, and that you fight a fantastical warfare, then you never really see what is real and pragmatic in front of you.
Exactly. Right.
I agree.
मतलब वो आपके वजूद का एक पार्ट बन जाता है, आपके आइडेंटिटी में इतना डीपली इनग्रेन हो जाता है कि you start seeing other people as your enemies और और as as not even good human beings, right?
Hmm.
You start seeing them as bad people.
Right.
तो कहने का, और ये अभी पॉलिटिक्स में तो इतना तो भी नहीं होता है, बट रिलीजन में ये ज्यादा हो जाता है।
India में रिलीजन में ज्यादा है।
India में ज्यादा हो जाता है, लाइक इट्स लाइक कि हम स्पेशल है ये। सो, इसके वजह से ना बहुत सारी मिलिट्रिस्टिक टोटलिटेरियन आइडियोलॉजीज बन जाती है, एक्सपेंशनिस्ट, ठीक है।
हम्म। हम्म।
So religion has always been a good part of military strategy, क्योंकि पुराने जमाने में क्या था कि लोगों के पास इतनी साइंटिफिक एडवांसमेंट नहीं थी, मतलब कंफर्मिटी जो साइकोलॉजी में एक बहुत इंपॉर्टेंट बिहेवियर ट्रेट है या एक फ्लॉ है बोल सकते हैं, कि अगर हम जहां पे भीड़ देख रहे हैं तो हमें लगता है कि वो भीड़ ये काम कर रही है तो वो चीज सही है।
हम्म।
तो पुराने जमाने में ऐसे ही होता था, जहां पे भीड़ दिख रहा है, जिस जिस समझ लो चार्लेटन के सामने, और वहां पे ज्यादा लोग हैं, जो लोग वो बोल रहे हैं कोई साइंटिफिकली उसको वेरीफाई नहीं कर रहा, कोई टेस्टिफाई नहीं कर सकता उसको, और लोग वही चीज बिलीव कर रहे हैं। अब वो लोग का मेन एजेंडा ये है कि वो पावर गेन करे and they serve the emperor और द किंग.
राइट? ताकि किंग पावर में रहे। फिर किंग पावर में रहेगा तो वो अपनी पूरी अपनी पूरी फौज बनाएगा और वो फौज से वो चीजों वो जगह जगह पे लूट के एक्सपैंड करेगा और फिर बाद में वो पूर वो ये सारी चीजें बांटेगा उन्हीं लोग को जिसने उसको पावर दिया।
हम्म। राइट।
आज के टाइम पे पॉलिटिक्स पे होता है, ठीक है?
राइट राइट हमारे तरीके बदल गए हैं।
और आज के टाइम पे हम हाँ, आज के टाइम पे मीडिया आ गए, मीडिया आ गई है, आज के टाइम पे मीडिया आ गई है।
हरकतें सेम है। हाँ राइट
तो इवन India में बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो लिटरली बिके हुए हैं, बिके हुए हैं।
हम्म। ये बात आपको अंदर से पता होगी।
उनका एजेंडा सिंप एजेंडा उनका सिंपल है, गवर्नमेंट गिराना है।
हाँ। अच्छा।
उनके चैनल उनके चैनल चेक करोगे तो आपको 600-700 वीडियोस में से एक वीडियो नहीं दिखेगा जो गवर्नमेंट की अच्छाई को बताता है। मेरा एक सिंपल सवाल है, मेरा सवाल ये है कि आज के टाइम पे तुम यूएस में बैठे हो, तुमने मोदी के बारे में बहुत सुना होगा, अभी इनफैक्ट वो आए भी थे, अभी भी शायद है, I am not हाँ।
फ्रैंकली नहीं फ्रैंकली यहाँ पे कोई कोई खास न्यूज़ नहीं थी। Indian Twitter Indian news networks में बहुत न्यूज़ थी।
हाँ।
यहाँ पे तो आते रहते हैं ना यार यहाँ यूएन में हाँ हाँ प्लीज़ आते रहते हैं हाँ।
हाँ हाँ, यूएस में तो देखो और भी आते रहेंगे, बट कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स है ना, जैसे India ने अ, अभी इसी साल अ, वापस से एक और एक बार मतलब बहुत ज्यादा उसने जीडीपी को क्रॉस कर लिया अपने पुराने रिकॉर्ड को, ठीक है।
राइट
इसके अलावा जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है, तो there are thousands of things, ठीक है।
राइट
मैं अगर डेटा शीट लेके बैठूंगा, थाउजेंड्स ऑफ सेक्टर्स में डेवलपमेंट हो रहा है, but these channels are not covering one single development. तो इसका मतलब ये है कि India में कुछ अच्छा नहीं हो रहा।
हम्म हम्म hmm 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 हम्म हम्म
Would you believe that? Right? तो India में कुछ अच्छा नहीं हो रहा। अगर आप एक न्यूट्रल चैनल हो तो आपका एक भी वीडियो क्यों नहीं है जो गवर्नमेंट की अच्छाई को बताता है?
Right right but भाई इसका इसका ऑपोजिट भी ट्रू है कि कई ऐसे चैनल हैं जो कभी बुराई नहीं बताते और अगर बताते भी हैं तो वो एक जैसे ना बेट परफॉर्मेंस बेट होती है कि ये छोटी सी एक बुराई बता देता हूं ताकि फिर मैं अच्छाई कर सकूं।
Clearly you are sponsored by something, right? हाँ। हाँ।
उनके बारे में आपका क्या ओपिनियन है?
देखो दोनों साइड होता है, गवर्नमेंट गिराने की बात है, गवर्नमेंट रिटेन करने के लिए भी है।
हम्म।
यहाँ पे यहाँ पे I am not pro और अगेंस्ट, हमारा आर्ग्यूमेंट वो है ही नहीं, राइट?
Right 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 right
हमारा आर्ग्यूमेंट ये है कि पहले भी ये होता था, आज भी हो रहा है, राइट?
right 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 हाँ नहीं I agree I agree
वैसा है, दोनों साइड होता है। अभी ऑब्वियसली अभी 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 अगर अगर किंग किंग को गिराने की कोशिश चल रही है तो किंग थोड़ी ना हाथ पे हाथ धरे बैठा रहेगा, राइट?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
किंग अपनी स्ट्रेटेजी चलेगा।
The point you are trying to make is कि पॉलिटिकल वॉरफेयर चल रहा है यूट्यूब पे आके खोल लो बच्चों।
पॉलिटिकल मैं the my point is power is at the top, ठीक है?
हम्म।
पावर गेन करने की होड़ में people at the top concoct some abstract ideology.
हम्म।
ये एब्स्ट्रैक्ट आइडियोलॉजी से लोगों की बहुत सारी इमोशनल नीड्स पूरी होती है, ठीक है?
हम्म।
दूसरी बात, कंफर्मिटी का एक बहुत बड़ा यहाँ पे बायस क्रिएट हो जाता है कि लोग, people can't help but conform to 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 the identity of that particular philosophy या to their to to the community's ideology. तो वो उसको कंफर्म करने लग जाते हैं और फिर वो उन इतना इनग्रेन हो जाता है उनके आइडेंटिटी में कि उनके लिए रियलिटी उसके अलावा उसके विपरीत कुछ हो ही नहीं सकती। और और इस चक्कर में गेम में फंस गए हो और आपका दिमाग हाईजैक हो चुका है।
हो ही नहीं सकती। आप फंस गए हो गेम में। हम्म।
फिर जो लोग पावर पे हैं वो लोग जो कहेंगे या वो लोग जो करेंगे आप उसको पूरा समर्थन दोगे और वो लोग अपने पावर को एंजॉय करते रहेंगे। देखो मैक्रो लेवल पर स्ट्रेटेजिकली चीजें ऐसी ही चलती है, बिकॉज राजा आके एक एक जन को नहीं बोल सकता कि भाई मेरे लिए वोट करो।
हम्म।
इसीलिए हम, अ, इसको गेम में बोलते हैं वोट बैंक पॉलिटिक्स, अलग-अलग चीजें आ जाती है। मतलब हमेशा आप किसी भी तरीके से एक, एक सेगमेंट को आप अपने साथ जोड़ने की कोशिश करोगे कि यहां से मुझे वोट्स तो आए आए, राइट।
हम्म। हम्म, राइट, राइट।
और उसमें रिलीजियस आइडियोलॉजी बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, पुराने जमाने से करती आ रही है।
हम्म, बिल्कुल सही बात कह रहे हो भाई कि स्पेशली क्योंकि रिलीजन और पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स हार्ड पावर है, रिलीजन सॉफ्ट पावर है। तो एज अ, एज अ अगर मेरे को इन जनरल पावर अक्यूमुलेट करनी है ना, it's a very soft and brilliant tool because बुराई तो कुछ कर ही नहीं रहा ना।
एग्जैक्टली। hmm.
Theoretically speaking religion is beautiful, it is only in its practicality that we start seeing things and start wondering.
beautiful. हाँ।
तो I can always sort of employ that.
हाँ।
Chat, अगर तुम्हारे भी कोई सवाल है प्लीज चैट में लिख के बताओ। मैं आपसे ही पूछना चाहता हूँ भाई, I was recently speaking with एक मेरा फ्रेंड है, मेरे स्कूल का जूनियर है, अब काफ़ी पॉपुलर सॉर्ट ऑफ रैपर और यूट्यूबर है, उसका नाम है अर्पित बाला। कभी आपने उसके क्लिप्स अगर इंस्टाग्राम पे देखे होंगे आपको पता होगा।
हम्म।
तो अर्पित जनरली एक कॉमेडियन सॉर्ट ऑफ एंटिटी है, ठीक है, पर हम लोग बात कर रहे थे मैस्कुलिनिटी के बारे में, और हम लोग तो अर्पित का argument was very similar to जो आप अभी सॉर्ट ऑफ काइंड ऑफ कह रहे थे, नॉट एग्जैक्टली, कि to a great degree ideology becomes a means of accumulating power, and power is primary.
हम्म। हम्म। hmm.
The idea, the sentiment, the construction of how you get to power is not that important.
hmm.
तो मैस्कुलिनिटी आप बोल सकते हो प्रखर कि सैक्रिफाइस करो, रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, इवेंचुअली वो एक पावर मेंटेनिंग टैक्टिक बन जाती है।
हम्म।
उसमें आप रिस्पॉन्सिबिलिटी और उसका जो, जो धर्म और जो ड्यूटी का जो एसेंस है वो चला जाता है।
ओके, राइट। यस।
सिमिलरली आप कह सकते हो पॉलिटिक्स में भी ऐसा हो जाता है।
हम्म, हम्म।
मेरा व्यू दोनों केसेस में थोड़ा डिफरेंट है, but largely I feel like कि जब हम दुनिया को ऐसे देखने लगते हैं ना कि हर चीज का एंड गेम पावर है।
यस।
आवाज आ रही है भाई?
हाँ।
कटी तो नहीं आवाज?
नहीं, एक्चुअली मेरा, हाँ अभी आ गया, मेरा विजुअल चला गया था, वीडियो।
हाँ, अच्छा, मैं कह रहा हूँ भाई, अगर हम ऐसा सोचने लगते हैं ना जीवन में कि दुनिया का एंड गेम, गेम्स का एंड गेम, हर चीज का एंड रोल पावर अक्यूमुलेशन है, तो एक ना मजा, एक, एक रस चला जाता है जीवन का। मैं कह रहा हूं कि हो सकता है कई लोगों का हो, पर हमें ऐसे जीना चाहिए कि नहीं है।
हाँ।
हमें ऐसे जीना चाहिए कि हम रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाने के लिए और उसके रस के लिए।
हाँ।
वरना ना जीवन बहुत ही एक करप्ट, दुनिया एक बड़ी करप्ट जगह लगने लगती है, किसी पे भरोसा नहीं होता, किसी, हाँ, it is very performative then,
परफॉर्मेंस हो जाता है और, और जिंदगी, अ, लाइक मतलब life becomes like a performance, जो आपकी Happiness इंडेक्स को बहुत कम कर देता है Basically.
right, precisely. And so I feel like ये जो पोस्ट मॉडर्निस्टिक एक नाहिलिस्टिक व्यू है कि वर्च्यू, वैल्यू, आइडियलिज्म कुछ नहीं होता, it is all a play for power and a performance for power, I am not completely convinced by it.
हम्म। hmm.
आपका इस पे क्या व्यू है?
देखो दुनिया में ना like there is no like मतलब अ फंडामेंटल ट्रूथ कि मतलब एक ही चीज, जैसे फॉर एग्जांपल हर किसी के लिए गोल पावर है या हर के लिए, हर किसी के लिए गोल Happiness है, right? There are different nuances. तो ऐसे दस, क्योंकि हर किसी की रियलिटी अलग है और उसके पीछे उसका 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 mental makeup which is again being influenced by genes, अलग अलग जीन्स हम किस एनवायरनमेंट में रहते हैं उस हिसाब से उनका अलग एक्सप्रेशन होता है।
बिल्कुल, epigenetics.
तो for example if I come in stress या uh, मैं एक पर्टिकुलर तरीके से रिस्पॉन्ड करूं versus if you come in stress, ठीक है, क्योंकि मेरे जीन्स के वो अलग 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 कोड्स वो एक्सप्रेस होने लग जाएंगे बेसिकली।
Right, हाँ हाँ, राइट, हम्म
तो और ये तो मैं सिर्फ जीन्स की बात कर रहा हूं। अब यहाँ पे एनवायरनमेंट में हजार वेरिएबल्स आ जाते हैं, राइट? किसी का चाइल्डहुड ट्रॉमेटिक था, किसी का चाइल्डहुड प्यारा था, किसी को प्यार ज्यादा मिला, किसी को प्यार मिला ही नहीं। तो कहने का मतलब ये है कि हर किसी का ना एंड ऑब्जेक्टिव कुछ अलग होता है। ना what you said is ultimately true, मतलब वो हंड्रेड परसेंट ट्रू है कि पावर गेन करना आपका मेन ऑब्जेक्टिव होना नहीं चाहिए।
हम्म
बिकॉज अगर आपका मेन ऑब्जेक्टिव पावर गेन करना है तो throughout your life you are in a state of performance, ठीक है?
हम्म
और पावर का there is no end, and if you reach the top, आपके आपके रातों की नींद जाने वाली है वहां पे उस, उस पोजीशन को रिटेन करने के लिए, राइट? सो कहने का मतलब ये है, बिकॉज Happiness क्या है, देखो happiness is nothing, happiness is something that you can decide to be happy now, ठीक है?
हम्म
मैं अभी चाहूं तो मैं अभी हैप्पी हो सकता हूं, because it is just a rift between your expectation and your current state.
Yes,
तो अगर मैं करंट, अगर मैं आज बहुत बड़ा इंसान हो सकता हूं, ठीक है, लेकिन मैं सोच रहा हूं कि मैं अंबानी क्यों नहीं हूं, ले मैं खुशी मैं खुशी नहीं रहूंगा, अनहैप्पी हूं मैं।
हम्म तो हो गए अनहैप्पी हो गए।
मैं ये सोच सकता हूं
आपने सक्सेशन देखा है? सक्सेशन टीवी शो देखा है?
नहीं, हाँ हाँ
अच्छा अच्छा ठीक है, सॉरी। उसका यही प्लॉट है भाई कि वो बिलियनर है फिर भी खुश नहीं है क्योंकि उसको अपना बाप बनना है। हाँ हाँ
एग्जैक्टली। सो कहने का मतलब ये है कि देखो पावर गेन करने का कोई लिमिट नहीं है, because there would always be, because सबसे टॉप पे कौन बैठा है? एक जन, जो बाइडन <laughs> और उसका शायद गोल कुछ और है, उसका गोल शायद कुछ और है कि मैं मैं काश जवान होता, ठीक है?
हाँ <laughs> हाँ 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 हाँ
तो कहने या मैं बीमार नहीं होता, पता नहीं ये कंट्रोवर्शियल है कि नहीं।
राइट। नहीं नहीं, कंट्रोवर्शियल ये सच है भाई, कुछ भी बोलता है।
हाँ हाँ सो कहने का मतलब ये है कि uh, यार वो कंपैरेटिव चीज है ना, why you want to compare with anyone and why you want like absolute power या एब्सोल्यूट वेल्थ, because वो आपके अभी के बीइंग को इफेक्ट करेगा और आपका लाइफ तो बस सत्तर अस्सी साल, वो भी आजकल लोग नहीं जी रहे, पचास साठ साल uh, किसी को हार्ट की बीमारियां हो रही है, किसी को कैंसर हो जा रहा है।
हाँ हाँ,
तो कहने का मतलब ये है कि साठ सत्तर साल जो आपकी लाइफ है, if you want to live it in a good way, तो you should not have these utopian dreams, ठीक है, जो कि which your thinking will be the end, will be the will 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 provide you with ultimate happiness, ठीक है, बट इट्स ऑल उटोपियन, वो बस सिर्फ एक फेरी टेल कॉन्सेप्ट है।
right right right.
अगर मैं बात करूं पावर की एज अ, देखो पावर को एक तरीके से एक सिस्टम पकड़ो, ठीक है।
हम्म।
सो पावर, पावर सिस्टम है, एक सिस्टम है जिसमें बहुत सारे एलिमेंट्स आ गए। वो एलिमेंट्स क्या है? वो एलिमेंट्स है पीपल हु क्रेव पावर, मतलब वो, वो इकोसिस्टम में वो सारे अलग-अलग लोग आ गए जो पावर, पावरफुल पोजीशन पर है, क्योंकि वो पावर को रिटेन कर रहे हैं और उन्हीं से पावर निकल के आ रहा है, पावर फ्लो हो रहा है।
हम्म।
और उसमें जितने भी लोग हैं जो पावर, पावर जिसका पावर का थर्स्ट है, ठीक है, तो ये एक इकोसिस्टम है, ये उनकी रियलिटी है।
हम्म। हम्म।
But then there are, there is an another ecosystem जहां पे लोग Happiness को सीक कर रहे हैं, ठीक है।
राइट।
एक अनदर इकोसिस्टम है जहां पे लोग स्पिरिचुअल ब्लिस, एनलाइटनमेंट को सीक कर रहे हैं, right.
हम्म।
They don't want power, they want, they want a different kind of power, a power जो कि लाइक मतलब ये बत, तो वो आफ्टर लाइफ के लिए एम कर रहे हैं, so to speak, right.
hmm. Right. Right. Hmm.
और दे आर एमिंग फॉर कि मतलब आ, मुझे कुछ एक ऐसा स्टेट ऑफ ब्लिस मिल जाए जिसको पता नहीं मे बी यूडेमोनिया कह सकते हैं, ठीक है।
Hmm. Hmm.
मुझे एक ऐसा स्टेट ऑफ ब्लिस मिल जाए, ट्रैंक्विलिटी मिल जाए, अ, जिससे कि लाइक मुझे कभी कोई मैं नेगेटिव एक्सपीरियंस, नेगेटिव इमोशन मुझे बॉदर ही ना करे, which is not true, this is wrong because या आप अपने डीएनए को कैसे चेंज करोगे भाई?
Hmm. Hmm. And it's also bullshit.
आपका डीएनए बताता है आपको कैसा फील करना है, आप नहीं बताते अपने डीएनए को।
Right.
जितना इन्फ्लुएंस आपके बिहेवियर का, आपके चॉइसेस का, आपके, आपके लाइफ पे होता है, उससे ज्यादा <laughs> इन्फ्लुएंस आपके डीएनए का आप पे हो रहा है, right.
Right.
So if, if you are programmed like as a human being, if you are programmed कि मतलब आपका, आपका हार्ट ब्लड फ्लो करेगा, पंप की तरह आपका ब्लड फ्लो करेगा, you can not stop your heart, right.
Right.
तो कहने का मतलब ये है कि आप अपने बायोलॉजिकल बायोलॉजिकल वर्किंग मैकेनिज्म को चेंज नहीं कर सकते, but anyway that is an ecosystem.
Hmm. Right.
So अब ये कॉम्प्लेक्स ऐसे हजारों इकोसिस्टम्स हैं और ये हजारों इकोसिस्टम्स का interaction is our reality,
Right. Good way to describe it.
right. And it is very, it is very complicated to predict things because किसका एंड गोल कुछ और है, किसका एंड गोल, और ये चेंज हो रहा है because people are getting influenced.
Hmm.
For example, मैं आज spirituality के एंड गोल पे पहुंच रहा हूं, मेरे लाइफ में कुछ ऐसा एपिसोड आ गया, कुछ ऐसा हादसा हो गया और अभी मुझे ऐसा लगता है कि यार ये spirituality विरिचुअलिटी तो यार स्कैम है, जिंदगी में बस पावर गेन करना ही सब कुछ है,
Hmm. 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 हम्म, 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 हम्म। तो एक से दूसरे में ट्रांसफर हो रहा है आदमी।
ठीक है। मेरी लड़की ने मेरे को धोखा दे दिया और उसने बोला कि भाई तू बहुत कमजोर है, you are weak, that's why I am leaving you.
हाँ। Right.
तो उसको बहुत डीप चोट पहुंच गई और उसने अपना ट्रैजेक्टरी चेंज कर लिया, तो वो ये सिस्टम से निकल के किसी और सिस्टम में चला गया।
राइट। सिस्टम में चला गया।
ऐसे हजारों चीजें होती रह, हो रही है, कौन, मतलब in a, in our reality. So it's very hard to predict things कि मतलब फ्यूचर कहां पे अनफोल्ड होगा।
राइट।
Right. मैं the way I think of this Gaurav भाई is don't aim for happiness, aim for choosing your suffering.
And all that.
आप अपना पेन खुद चूज करो, क्योंकि पेन में जो एंगेजमेंट है और पेन के बाद वाली जो खुशी का जो रस है ना एक्चुअल, वो रियल रस है, वो मीनिंगफुल रस है। तो अब आप चूज करो आपकी सफरिंग कौन सी होगी भाई। इसका सिंपल एग्जाम्पल क्या है, आप जिम ना जाओ तो आप मोटापे की सफरिंग लोगे, आप जिम जाओ तो मेहनत की सफरिंग लोगे, आप माँ बाप से लड़ाई, आप मत लड़ाई करो, जो आपको ठीक करनी है चीजें मत करो तो आप दूरी की सफरिंग लोगे, आप लड़ लो तो लड़ाई की जो उस टाइम पे जो एक दूसरे को कहा सुनी होगी उसकी सफरिंग लोगे, आप मेहनत नहीं करोगे तो आपको गरीबी असफलता की सफरिंग मिलेगी, आप मेहनत करोगे तो आपको सफलता की सफरिंग और उसकी। So it is, life is very often about not aiming for happiness but for aiming to choose your type of sadness, your type of suffering, because all meaningful things come beyond pain. Anything, FIFA जीतने से कोई, कोई मीनिंगफुल खुशी नहीं आती, प्लेजर आता है क्योंकि कोई सफरिंग नहीं है ना भाई। मैंने अपने अंगूठे नहीं तोड़े ना, बट पुशअप मारने से जो खुशी आती है ना, उसमें मैंने थोड़ी सफरिंग ली, तो that amount of meaning gets added. There is no meaning without pain ever, and meaning is one of those things where, um, जो मैं समझता हूँ टॉप चार वैल्यूज जिनका कॉन्टेस्ट आपकी लाइफ में होता है इज ट्रूथ, मीनिंग, वेट मैं भूल रहा हूँ, truth, meaning, grace and fitness. Fitness in the sense of evolutionary fitness. ये चार चीजों की वैल्यू होती है लाइफ में। तो, um, more than happiness aim for meaning, more than happiness aim for truth, more than happiness aim for grace. क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है ना, जैसे I don't know if you ever come across Andrew Tate on the internet, who became very popular last year, वो जो गंजा है,
I made a video on him, 1.5 million views, and I kind of destroyed him.
did you criticise him? Yeah right.
<laughs>
And the problem with him is, हो सकता है भाई, मैं कंसिडर ही नहीं कर रहा, हो सकता है कि उसकी एवोल्यूशनरी अंडरस्टैंडिंग प्रॉपर हो, साइंटिफिक कम्युनिटी की भी नहीं है, चलो मैं मान लेता हूँ, लेकिन उसकी बात में ग्रेस नहीं है ना भाई।
हाँ.
तो वो even if it is true, it is not graceful, and on that count it is not okay with me, it loses.
And and he is he is just doing it for the sake of marketing.
Hmm
Like वो वीडियो अगर चेक करोगे ना, 20 मिनट का वीडियो है, मैंने खुद उसकी स्क्रिप्ट लिखी है, ठीक है।
या
आप वो देखकर आपको ऐसा लग रहा है कि वही लग रहा है ना आपको कि मतलब material pleasure is the only way to become happiness, to, to achieve happiness, right?
राइट या
और, uh, लाइक अपने सेंसरी प्लेजर्स में इन्वॉल्व हो और over abundance of sensory pleasures basically वो अपनी जिंदगी में लेके आओ। एंड, uh, देखो ये सारे लोग का बिजनेस मॉडल क्या होता है कि ये लोग लोन उठाते हैं, बहुत सारी चीजें रेंट पे लेते हैं और आपको एक लाइफस्टाइल दिखाते हैं जो कि मे बी रियलिटी में ये लोग जी भी नहीं रहे, ठीक है।
हम्म
But same happened with, uh, this guy, uh, वो कौन सा था जिसका इंस्टाग्राम पे
Dan Bilzerian.
Dan Bilzerian, right, same उसने जो अपनी लाइफस्टाइल बताई थी that was all fake and later उसने सब कुछ लोन पे था और बाद में वो लोन नहीं भर पाया अपने घर का, अ, अपने उसके मैंशन का।
हम्म हम्म। हाँ। For real?
Exactly, Dan Dan Lok same thing, right?
हाँ।
या सो द थिंग इज की द थिंग इज की यहीं पे वो चीजें आ जाती है ना कि यार, तो मैंने वहां पे एक सिंपल आर्ग्यूमेंट रखा, मैंने ये बोला कि यार अगर यही होता तो आज सारे बिलियनर्स के पास बहुत सारा पैसा है, वो लोग क्यों काम कर रहे हैं भाई, क्या जरूरत है बुढ़ापे में।
अच्छा। हाँ। हाँ।
मैंने एक, मैं I like I personally got the opportunity to meet, uh, uh, meet the finance head of Wipro, who, who, who speaks with, uh, uh, like the founder of Wipro on a regular basis, Azim Premji.
हाँ। Azim Premji is the founder ना? Yes.
Yes, and he is such a great guy कि at the age of like 70 या कुछ अराउंड उसके हैं, every day he works 12 hours, right? तो like why, why अगर यही absolute answer of happiness है तो जो जितने भी बिलियनर्स हम देखते हैं टॉप 10, टॉप 100, कौन सा ऐसा बिलियनर है भाई जो पूरा टाइम बस 20-20, 25-25 लड़कियों को लेके घूम, घूम रहा है, right?
मौज कर रहा है। हम्म।
And then we discussed about this thing कि लाइफ में जो वो रश होता है, जो आप, जो आपके सेल्फ एस्टीम को बढ़ाता है, आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाता है, वो rush is, is actually, uh, a great source of happiness, right?
right.
और मैंने ये खुद ट्राई भी किया, so I am also speaking through personal experience.
हम्म।
तो there, there came a point in my life जहां पे मुझे ऐसा लगा कि चल फाइनेंशियली तुम सॉर्टेड हो चुके हो, ठीक है, एंड बाकी सारी चीजें भी सही चल रही है, like you know the work that you are doing, people are loving it, so just give some, uh, just give some time to yourself, ठीक है, like experience a little bit of pleasure, ठीक है।
हम्म। हम्म।
ट्राई किया मैंने because I, I am a very experimentative person, I like to experiment, ठीक है, और कोई और कितना भी लाइक उसके अराउंड नॉइज हो कि ऐसा नहीं करने का, मॉरल नॉइज, ये गलत है, ये सही नहीं है, ये I want to experience it myself, because मुझे मालूम है, बिकॉज मुझे मालूम है, <laughs> अभी सारे इंट्रिकेसीज नहीं बताऊंगा, बट मतलब मुझे मालूम है कि सोसाइटी में बहुत सारे कंट्रोलिंग नैरेटिव्स बहुत होते हैं, राइट?
हम्म। हाँ हाँ, भाड़ में जाए। तो क्या किया ये तो बताओ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
So I, I want to at least experience it because मुझे मालूम है, because for example I, uh, like I tried a bunch of things as well, ठीक है, bunch of, uh, but मैं ये सारी बातें नहीं बोलूंगा because people see it's like a trap, एक दलदल है।
भाई इमेजिन कर लो, चैट इमेजिन कर लो।
लाइक अगर आप निकले नहीं, अगर आप इमेजिन कर लो, जो भी आप इमेजिन कर सकते हो मोस्टली मैंने किया होगा, ठीक है।
हाँ हाँ। हाँ।
दलदल कैसा होता है कि अगर आप सही टाइम पे निकले नहीं तो आप अंदर धंस जाओगे।
हम्म।
तो इसीलिए मैं चीजों को नाम बना, लोग ऐसे सोचेंगे कि यार गौरव करके आ गया, मैं भी करता हूँ, ठीक है, but this is
हम्म, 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 हम्म। हमारे पास एक पोजीशन ऑफ इन्फ्लुएंस है उस सेंस में। right.
exactly, and this is, this is like maybe like देखो मेरा माइंड का मेकअप अलग है, राइट, कि मैं वहां पे गया, मैं मे बी एडिक्ट नहीं हुआ, मैं बाहर निकल गया, बट वो हर किसी के साथ नहीं हो सकता, but I am just speaking my truth.
Right.
तो मुझे अल्टीमेटली यही बात आई कि भाई वापस से अपने काम में लग, यही बा-, यही कंक्लूजन बार-बार निकला।
हम्म। हम्म।
कि your purpose, your goal and the, the kick that you get from your work, the happiness that you get from your work, that is irreplaceable.
Right. Right. I think, I think bro, मेरे को ऐसा लगता है लोग ना इस जो आपने भी बात बोली इसकी सिंप्लिसिटी अप्रिशिएट नहीं करते।
Right?
ये सिंप्लिसिटी आती तब है जब आप कॉम्प्लेक्सिटी में बहुत टाइम दिमाग खर्चा कर लेते हो। पहले आप कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्सिटी के लूप में निकलते हो, उस कॉम्प्लेक्सिटी से रेसल करते हो, बहुत टाइम रेसलिंग होती है, फिर आदमी समझता है।
हाँ।
वो जैसे कहते हैं ना चॉप वुड ब्रिंग वाटर, कि the, the post enlightenment sort of phase is अब मैं लकड़ी काटूँगा भाई, मेरे को मेरा सिंपल काम वापस दे दो।
हाँ। हाँ।
मैं ना भाई, um, I was lucky enough to be around a lot of like at least 100 millionaires and some billionaires also.
हाँ।
मैं न्यूयॉर्क रहता हूँ, I went to a good school, मेरे फ्रेंड्स थे, उनके फ्रेंड्स थे।
हाँ।
Um, और जो बिलियनर लाइफस्टाइल होता है ना ब्रो, वो बहुत ही जिसे कहते हैं हम, हम चाहे कितना like it is just very different from us pedestrians कि यार मैं सोच रहा हूँ बार्सिलोना हुआ हूँ कब, अभी भाई मेरा प्राइवेट जेट वेट कर रहा है टारमैक पे, अभी जा रहा हूँ बार्सिलोना, परसों तक आ जाऊँगा। जैसे भाई आगरा जा रहा हूँ दिल्ली से कि परसों तक आ जाऊँगा, राइट।
हाँ। हाँ।
और I have found with people that are that rich, they do not necessarily want to be famous भाई। The reason why they travel in first class and not business class, क्योंकि मैं सोचता था क्या डिफरेंस है बिजनेस और फर्स्ट में।
Yes.
फर्स्ट आप कभी प्लेन में एंटर करोगे ना, आप कभी फर्स्ट क्लास से एंटर नहीं करोगे, you will enter business class and then economy. First class में privacy, they pay extra money 3 times more than business class कि कोई उनका चेहरा ना देखे, क्योंकि मेरे को नहीं चाहिए, मेरे पास है जो मेरे।
Hmm. Hmm. Hmm.
So billionaires in general tend to understand that if they are too famous they are at risk of a bunch of things, might as well shut up and have fun, right?
Exactly. Hmm.
And these are billionaires, bro. Like मेरा एक बिलियनर दोस्त होता था, उस I have a picture of him partying with Dan Bilzerian somewhere, क्योंकि वो दोनों सेम क्लब में थे मिकोनोस में, ग्रीस में एक बारी, राइट?
Hmm. Hmm. हम्म, हम्म।
एंड लाइक उसको नहीं इंटरेस्ट है उसको भी बताने में कि मैं बिलियनर हूँ।
हाँ।
वो बहुत नॉर्मल लगते हैं, they don't dress very high high fashion for that उस टाइप का रिच पीपल ना is also not branded fashion. They will never carry a Gucci purse और like a LV belt ever. उनको नहीं दिखाना है, they know they have it.
hmm.
And this is what I'm getting at is the difference between somebody who's abundant and somebody who's not, right?
hmm. Yeah. Who wants to show कि I am abundant.
Yeah.
हाँ।
So if you actually have, if you are lucky enough to be loved by a lot of women, for instance, in the Tate, Tate case, आप चिल्ला नहीं रहे होगे उसको मार्केट में.
hmm. हाँ। हाँ।
You will in fact be a little shy of admitting it because it is such a, जैसे मतलब मेरे पास,
hmm. It's a num it's it's your big score that you want to hide.
right, yeah, you don't want to tell people.
नहीं, मैं इतना भी खास नहीं।
हाँ, पर ब्रो ऐसे करना होता है, ऐसे करना होता है, ऐसे करना होता है, लाइक तुम अगर कह रहे हो तो there is, it reflects what you notice in other people is also a reflection of what you think is important, right?
<laughs> हाँ। hmm.
So अगर मैं सपोज गौरव भाई से बात करने के बाद मैं दोस्तों को बोलता हूँ गौरव भाई ना थोड़े एरोगेंट है, इसका मतलब ये कि मेरे दिमाग में एरोगेंस का मेट्रिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए तो मैं उनको नाप रहा था उस पर। ऑन सम लेवल जो मैं वो बात कर रहा था मिरर डायमेंशन की हमारे दिमाग के अंदर, उस लेवल पे मैं खुद को एरोगेंस के चक्कू पे नापता हूँ।
हम्म।
आप समझ रहे हो?
हम्म।
सक्सेसफुल आदमी, जो पैसे वाला आदमी, उसको पैसे से मतलब है, वो पैसे के चक्कू पे नाचेगा भाई, वो नापेगा आदमी को। So overall I feel like, um, what And I'm surprised what people get to hear about extremely rich people is so obviously not true if you've met super rich people.
hmm. Hmm. Hmm.
They want to be away from us. उनको तो लगता है ये साले पेडेस्ट्रियन है, इनसे नहीं बात करनी, उनको अपनी प्राइवेसी चाहिए।
They want peace. Yeah, peace and privacy.
या राइट। चैट, अगर तुम्हारे भी कोई क्वेश्चन है ना तो लिखने शुरू कर दो और लाइक मारो stream पे। पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो। बात करने भाई बहुत मजा आ रहा है मेरे को। आप बोर तो नहीं हो रहे ना?
नहीं, नहीं, नहीं।
ठीक है फिर, ठीक है।
यार मतलब अ, मैं ज़्यादा यूट्यूबर्स को नहीं जानता हूँ जो ये सारे कॉन्वर्सेशन में एंगेज भी करना चाहते हैं, राइट?
हाँ। हम्म।
बिकॉज बिकॉज लाइक मुझे पता नहीं, ऐसा लगता है कि यूट्यूब कम्युनिटी में मोस्टली जो यूट्यूबर्स है they are like entertainment focused, और मुझे तो पहले ऑडियंस के लिए भी ऐसा लगता था, बट रिसेंटली मुझे मालूम पड़ा है कि यार ऑडियंस को भी ये सब चीज़ों में बहुत इंटरेस्ट है, क्योंकि मेरे लाइव स्ट्रीम्स जो मैंने वो, अ, दो ढाई घंटे का, तीन घंटे का livestream बनाया, साढ़े तीन घंटे का livestream था, I am the only person speaking, right?
हम्म। भाई मेरा पूरा करियर है ये।
और उसमें one, one, one point eight million views आ गए, राइट?
क्रेजी भाई।
तो मतलब लोगों, लोगों में अभी वो आ रहा है अवेयरनेस।
भाई सब छोड़ो, मेरे को एक बात बताओ।
तो आई बिलीव
नहीं मेरे को एक बात बताओ, सब छोड़ो, मैं बहुत सीरियस बात पूछ रहा हूँ। सात चैनल कैसे चलाते हो भाई? ऐसे क्या सिस्टम है आपके, ऐसे प्रोसेसेस क्या हैं बिजनेस चलाने के जहां आप सात चैनल चलाते हो? थकते नहीं हो? ऐसा नहीं लगता कि सो जाऊं?
सो अभी ना सारी चीजें इस हद तक ऑप्टिमाइज हो चुकी है कि इवन मेरे चैनल्स का जो कंटेंट होता है ना, वो टीम पूरा प्रिपेयर करती है, और मुझे मालूम पड़ता है स्क्रिप्ट के बारे में the moment I am recording it, ठीक है?
हाँ। हाँ। हाँ।
फिर ऑब्वियसली मैं गो थ्रू करूंगा और उसमें मुझे कुछ भी इश्यूज लगा तो फिर वो चेंज हो जाएगा, बिकॉज ऑब्वियसली लाइक मेरा एक, एक अंडरस्टैंडिंग होता है उन टॉपिक्स का जिस टॉपिक पे वीडियो बन रहे हैं। सो इस तरह का ऑप्टिमाइ-, मतलब ऑप्टिमाइजेशन कह सकते हैं, ऑटोमेशन कह सकते हैं, हो चुका है। और दूसरे जो चैनल्स है, मेरा फोकस प्राइमरीली होता है मेरे दो चैनल्स पर, और, अ, अ, इसके अलावा थोड़ा सा फ्लर्न पे भी मैं फोकस कर लेता हूँ, और बाकी सारे जो चैनल्स है वो उसमें टीम का ज़्यादा बड़ा रोल है। We have very good team, very good leaders. हालांकि इतने आसानी से ये सब नहीं हुआ, बिकॉज जब आप कंपनी बनाते हो तो स्टार्टिंग में आप बहुत ठोकरें खाते हो। So company is like, is like, uh, company has to go through with your mental evolution and structural evolution. So structural evolution मतलब सिस्टम्स उसमें आ गए, लोग आ गए उसमें, राइट? कि गलत लोग निकलेंगे, सही लोग आएंगे, जिनके वैल्यूज सही है, जो, uh, उन वैल्यूज में बिलीव करते हैं जिन वैल्यूज में आप बिलीव कर रहे हो, यूनिटी है थिंकिंग में। और स्ट्रक्चरल एवोल्यूशन मतलब आपने प्रोसेसेस ऐसे बना के रखे हैं जो पहले वर्क नहीं कर रहे, इनकन्वीनियंट है, तो वो सारी चीजें डिस्ट्रॉय होगी धीरे धीरे करके, step by step, step by step, और इवॉल्व होगा एक बड़ा स्ट्रक्चर।
हम्म।
तो कंपनी बनाने के लिए आप पहला, पहला साल या डेढ़ साल तो पकड़ के ही चलो और ये तो ये तो मुझे अपने टाइम मतलब मेरे केस में लग गया। अगर आप थोड़े से अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टेंसेस में चालू कर रहे हो तो मे बी तीन साल लग सकता है आपको। But it takes a lot of time because यहाँ पे एवोल्यूशन हो रहा है।
hmm.
यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप एक ही दिन आए और आप बोल दिए कि चलो ये ये करेंगे, आपको नेक्स्ट डे से रिजल्ट दिखने लग गया।
राइट
नहीं, सौ प्रॉब्लम्स आएंगे, सौ चीजें गिरेगी। हाउस ऑफ कार्ड्स कैसा होता है, राइट?
hmm
आप एक एक पत्ती लगाते हो, आप चौथे माले तक पहुंचे, पूरा कार्ड गिर गया, वापस से स्टार्ट करो। ऐसा हमारे साथ बहुत बार हो चुका है। कभी एम्प्लॉयज के वजह से, कभी हमने लीडर्स पे प्रॉपरली मतलब गलत लीडर पे ट्रस्ट कर दिया, ठीक है, आ, कभी इंटरनल डायनामिक्स की वजह से कि उस कभी कल्चर की वजह से हो गया कि कल्चर पे हमने ध्यान नहीं दिया, कभी सिस्टम्स के वजह से हो गया, बहुत सारे N number of reasons.
hmm I know.
तो अभी
I can feel you hmm
हाँ, मतलब अब तुम भी टीम चलाते हो तो फिर ऑब्वियसली वो होता रहेगा, right?
बिल्कुल।
Because the hardest hardest thing is to work with people, right?
hmm
And specially तो अभी हमारी कंपनी में करंटली कुछ 54 लोग हैं, तो इतने सारे लोगों के साथ, और हमने ये देखा है कि जितने ज्यादा लोग होते हैं उतना ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होता है।
बिल्कुल।
तो अभी हम कहीं ना कहीं यही सोच रहे हैं कि हम थोड़ा सा डाउन डाउन साइज करें, राइट?
राइट
मतलब जिस चीज, मतलब हम एटलीस्ट हायरिंग स्टॉप कर दे, बिकॉज अभी जो एग्जिस्टिंग लोग हैं उनको I don't believe in that कि मतलब लोगों को निकालो।
हम्म
सो आई बिलीव कि जो एग्जिस्टिंग लोग हैं वहीं पे स्टॉप कर दो, और फिर लोग अगर निकल रहे हैं तो don't like look for an alternate.
right
But just because हम अपने बिजनेस को और स्केल नहीं करना चाहते। So coming back to your question, सात सात, सात चैनल्स को कैसे चलाते हैं, हालत खराब होती है। And I would not prescribe that to anyone.
I can imagine भाई।
I I would not prescribe that to every everyone. मैंने क्यों किया? मैंने इसीलिए किया बिकॉज मुझे ऐसा लगा कि uh, कि सी आई, जैसे मैंने कहा कि I have always been an a hard worker, और मेरा माइंडसेट हमेशा से ऐसा रहा है कि मैं जिस पे भी अपना दिमाग डालूं मैं वो चीज़ कर लूंगा।
हम्म
तो मुझे बीच में एक एंटरप्रेन्योरशिप का कीड़ा आ गया था, और अभी भी लाइक कोई भी बंदा अगर कंटेंट देखता है यूट्यूब पे तो उसको भी वो कीड़ा आ जाएगा, क्योंकि हर जगह पे एंटरप्रेन्योर और फाइनेंस का चल रहा है।
हम्म राइट
मतलब हर किसी को ऐसा लगता है कि मैं भी एंटरप्रेन्योर बन सकता हूँ और मैं बनूंगा, राइट?
हाँ।
और एंटरप्रेन्योर में भी ऐसे छोटे मोटे एंटरप्रेन्योर नहीं, बिलियनर, स्टार्टअप, आईपीओ।
बिलियनर, मैं आईपीओ ले जाऊंगा अपनी कंपनी बैंगलोर से। हाँ।
तो कहने का मतलब ये है कि ये सब चीजों देख, चीजें देख के मैं भी इंस्पायर हो गया, और मैंने भी सोचा कि और लाइक मेरा सो मेरा एक और एक अप्रोच है लाइफ में कि मैं मैं हर पर्सपेक्टिव को एक्सपीरियंस करना चाहता हूँ।
हम्म
सो, मैं ये था कि चलो ऑपरेशंस को भी एक्सपीरियंस करेंगे, ठीक है, कि टीम क्रिएट करना ये सब, क्योंकि मुझे ये चीज मालूम है कि वो काम करने में भी मेरे कुछ और दूसरे कोर स्किल्स डेवलप होंगे जो मेरी लाइफ में मुझे कहीं और बेनिफिट देंगे। तो इस ट्रांसफरेबल स्किल्स और आपका जो एक एक सॉलिड, मतलब आपको एक लाइक हर जगह से आपको एक पर्सपेक्टिव मिलता है।
ट्रांसफरेबल स्किल्स।
ठीक है, हर जगह से, बिकॉज़ हर आँख खुली रखो, बिकॉज़ हर हर काम के पीछे कुछ फंडामेंटल्स होते हैं एट प्ले, और वो फंडामेंटल्स के नॉलेज को आपने एक्सट्रैक्ट कर लिया तो वही फंडामेंटल का नॉलेज आप कहीं और ट्रांसफर कर सकते हो, जिसको हम कहते हैं क्रिएटिविटी।
अगर आप आँख खुली रखो तो। राइट जबरदस्त जबरदस्त भाई।
So that is that is creativity.
भाई चैट ओपी लिख दो भाई भाई की understanding crazy OP in the chat भाई सॉरी रोकना पड़ा आपको हाँ।
सो uh, ये मतलब मैं उस वजह से ये चीज करने लग गया, और मुझे ऐसा था कि यार मुझे न्यू चीजें सीखने में मजा आता है, तो मैं जब स्टार्ट किया एज अ राइटर तो मैं सोचा चलो एडिटिंग सीखते हैं। पहले तो मैं सारी चीजें ही करता था, एक एक डिपार्टमेंट लीड किया, कुछ कुछ नया सीखने मिला, और वो कहीं ना कहीं एक लाइफ में जोश भी देता है कि आप हर नेक्स्ट लेवल पे कुछ नया सीख रहे हो, नया सीख रहे हो। But the reason why I would not prescribe this to everyone, क्योंकि मेरा मेकअप अलग है, मेरे गोल्स अलग है, मेरे प्रायोरिटीज अलग है। मैं एक बार ऐसा समझ लो कि मैं बिलियनर नहीं भी बना तो भी मेरे लिए ये भी सेटिस्फैक्शन है कि मैंने maybe like million lives change कर दिए, वो भी मेरे लिए सेटिस्फैक्शन है। या फिर मुझे, हाँ, या फिर मुझे मेरा काम करने मिल गया और एक पॉजिटिव इंपैक्ट क्रिएट करने मिल गया, वो भी मेरे लिए सेटिस्फैक्शन है।
भाई बहुत बड़ी सेटिस्फैक्शन है वो। हाँ। हम्म।
बट अगर आप एक, एक स्ट्रिक्टली एक बिजनेस पर्सपेक्टिव से देख रहे हो या फिर कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा पैसे बनाने के पर्सपेक्टिव से देख रहे हो, तो this doesn't make sense. Because आप क्या कर सकते हो, अगर आप एक इन्फ्लुएंसर हो तो आप अपना खुद का ब्रांड बनाओ, आप एक पर्सनल ब्रांड बना लो और यू बिकम,
भाई फंस गए। भाई मेरा इंटरनेट है कि भाई का इंटरनेट है मालूम नहीं। पता लगेगा भाई।
हाँ, आप बाद में को फाउंडर्स ढूंढ लो जो ऑपरेशन करेंगे, जो मार्केटिंग करेंगे।
नहीं नहीं sorry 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 I have to stop you क्योंकि आप कट गए वेर you were saying आप अपना पर्सनल ब्रांड बना लो फिर।
हाँ। हाँ, सो आप अपना पर्सनल ब्रांड बना लो और फिर आप वो you know एक कंपनी में जो जो डिपार्टमेंट्स होते हैं उसके लिए आप सही लोगों लोगों की एक टीम बना लो। तो फॉर एग्जाम्पल आपने एक ऑपरेशंस के लिए एक बंदा ले लिया जिसके पास दस साल का एक्सपीरियंस है, तो आपको वो सारा डर्टी वर्क नहीं करना पड़ेगा कि आप हर डिपार्टमेंट में जाके दो दो साल लगा रहे हो उसको ऑप्टिमाइज करने में, बिकॉज वो ऑपरेशंस का जो बंदा है वो अपने साथ अपने कॉन्टैक्ट्स भी लेके आएगा और दस साल का एक्सपीरियंस भी लेके आएगा और वो चीजों को फटाफट सेट कर देगा।
अग्रीड वो दस साल का एक्सपीरियंस ला रहा है।
You will save time, plus you will not be distracted, because अगर मैं दस चीजों पे फोकस करूं तो हमारा one of the reasons why why our personal brand was not able to grow so much was because मैं तो पुराना यूट्यूबर हूं, राइट?
Right.
बिकॉज मेरा लाइक मेरा आधा करियर तो कंपनी बनाने में गया है, राइट?
राइट
मतलब डिपार्टमेंट सेट करने में, लोगों को ट्रेन करने में, इंटरव्यूज कंडक्ट करने में, प्रोसेसेस, एसओपी, सिस्टम्स बनाने में, ठीक है? तो ऑब्वियस ही बात है, मतलब मैं अपने आप पे फोकस नहीं कर पा रहा, अपने पर्सनल ब्रांडिंग पे फोकस नहीं कर पा रहा, कंटेंट क्वालिटी पे फोकस नहीं कर पा रहा।
राइट
So I am an influencer, at the same time I am a CEO, CEO etcetera.
Right.
राइट? तो ऑब्वियसली जब इतने स, इत, मेरा फोकस डाइवर्ट हो रहा है तो फिर एक ही जगह पे मेरा उतना इंपैक्ट नहीं क्रिएट हो पाएगा।
Agreed. It is very difficult.
so business Side से it doesn't make sense, but learning side से it makes sense.
Right. आप सात channel True, ट्रू.
या
अगर आपके प्रायोरिटी इंपैक्ट है तो probably having multiple channels make makes more sense, but if you are trying to maximize for revenue and whatever, then maybe doing one thing for a prolonged period of time, going through the boring part of it is sensible.
yes, and getting the right person to complement you या To supplement you, that is the thing.
Yeah, right. ये, ये चीज़ ना भाई मेरे को लगता है जवानी में, हाँ ये चीज़ जवानी मैंने देखा है, ये चीज़ जवानी में नहीं समझ आती, क्योंकि एक बार जब 18 20 25 साल का कोई इंसान होता है ना, उसको बहुत हद तक ये होता है मैं पहले खुद करके देखूँ।
वो, वो काम छोड़ो मत। हाँ,
It is this urge to do it yourself. तब आदमी ये नहीं समझता कि तुम जीतोगे टीम में, तुम्हें अपनी स्ट्रेंथ समझनी है, अपनी स्ट्रेंथ पे डबल डाउन करना है, जो तुम्हें नहीं आता उसके लिए एक पार्टनर ढूंढना है, उसके लिए एक एम्प्लॉई ढूंढना है।
राइट,
ये चीज़ मेरे को जब मैंने पहले यूट्यूब चैनल रन किया अपना, बहुत अच्छा चला।
हम्म,
I realized I can do things myself, but I also realized कि I can only do so much myself.
राइट,
Then I started building a team more smartly, where this guy is very good with data, you handle the analytics.
exactly,
This guy is very good with setting up design operations, you handle design operations.
हाँ,
And then it started expanding now to the point where we will soon have something bigger than the brand to sort of help us in business that I only have to care about so much.
hmm,
And not just that, like मैं अपनी कहानी थोड़ी एक साल के लैग पे सुनाता हूँ, मैं समझता हूँ साथ-साथ सुनाना is not the best.
हम्म, हम्म,
तो next year I will talk more about the things I was doing this year. Uh, having said that, भाई हिमांशु चौधरी भाई का सवाल है, प्रखर भाई please ask him about God, और अगर आपको नहीं आंसर करना आप बिल्कुल स्किप भी कर सकते हो। और फ्रॉइड का भी यही सवाल है, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड को लेके आपका क्या टिप्पणी है?
हम्म,
ईशू, के वाई आई, नोइंगली अननोइंगली, और इन सब का सवाल है ए आई के बारे में आपसे पूछने को।
हम्म, ओके।
हम्म।
सो देखो, गॉड के बारे में मेरा पर्सपेक्टिव ये है कि गॉड एक ऐसी चीज है जिसको किसी ने देखा नहीं है, क्योंकि जो भी लोग बोलते हैं कि मैंने देखा है, वो लोग अपने सेंसरी एक्सपीरियंसेस को कोट करते हैं कि मैंने महसूस किया।
हम्म।
And associating God with sensory experience is, is not right, because like आप एक एलएसडी खा लो, एक पेपर चबा दो और आपको चीजें दुनिया भर की दिखने लग जाएगी। आप गांजा फूक लो, आपको चीजें दुनिया भर की दिख, मतलब कुछ-कुछ लोग को ही हेलुसिनेशन होता है।
गांजे से नहीं होता, एलएसडी से तो हो जाता है।
हाँ, कुछ-कुछ लोग को होता है हेलुसिनेशन, मोस्टली लोग को होता है, मतलब मोस्टली लोग को, depending upon which strain it is, indica, sativa.
हाँ, Right,
But, uh, कहने का मतलब ये है कि आपके सेंसेस बहुत आसानी से लाइक धोखा खा सकते हैं, और इसीलिए साइंस में सेंसरी इंफॉर्मेशन को रिलायबल मेजर नहीं माना जाता।
फूल हो सकते हैं।
You have to measure data through electronic equipments, that is the best, and that data has to be consistent, that observation has to be consistent. फिर आपको उसका एक मॉडल बनाना है, एक हाइपोथेटिकल मॉडल बनाना है कि देखो मैंने ये चीज देखा, इसके पीछे का एक्सप्लेनेशन ये है जो निकलना चाहिए फंडामेंटल्स ऑफ साइंस से।
तो आप या तो आप अपने फंडामेंटल्स खुद बनाओ, अगर नहीं है, अगर उस डायरेक्शन में फंडामेंटल्स एग्जिस्ट नहीं करते हैं, मोस्टली जो भी अभी आगे के डेवलपमेंट होते हैं वो लोग फिजिक्स में, वो लोग न्यूटन के फंडामेंटल से आगे बढ़ाते हैं, राइट?
राइट।
और या आइंस्टाइन के फंडामेंटल से अगर रिलेटिविटी की बात है तो <coughs> तो कहने का मतलब ये है कि जस्ट बोल देना कि मैंने महसूस किया, बिकॉज महसूस किया is like you are relying so much on your neurotransmitters, your hormones, ठीक है, जो आपके दिमाग के अलग-अलग लोब्स को, अलग-अलग एरियाज को स्टिमुलेट कर रहे हैं, अलग-अलग रिसेप्टर्स को स्टिमुलेट कर रहे हैं, and you are feeling in a certain way.
Hmm hmm hmm
एक साइंटिस्ट ने गॉड्स हेलमेट भी क्रिएट किया था जिसमें वो गॉड के एक्सपीरियंस जैसा फील करा सकता है लोगों को इन रियल टाइम।
हम्म हम्म
तो लोग बैठेंगे एक चेयर पे और वो इलेक्ट्रोड्स वाला लगाएगा और अलग-अलग न्यूरॉन्स को स्टिमुलेट करेगा और उससे you feel like there is God, ठीक है?
TCMS कहते हैं ना, transcranial magnetic stimulation, that is the technique behind this.
फिर हाँ, right, and I don't remember the name of the scientist, but he is a very famous guy, वो काफी पॉपुलर हुआ था इस चीज को लेके।
हाँ हाँ, वेट आई चेक।
या गॉड्स हेलमेट टाइप करो,
हाँ, typing God's helmet, Koren helmet, Stanley Koren,
या राइट, हाँ।
Stanley Koren नाम है इनका जी। हम्म
सो, uh, कहने का मतलब ये है कि सेंसरी सेंसेस को भूल जाओ यार, बिकॉज सेंसेस में हो क्या रहा है। चलो थोड़ा सा और इसमें माइक्रोस्कोपिक पर्सपेक्टिव में जाते हैं।
एक चीज मैं ऐड करता हूं आपको, probably it will help you make this argument because senses don't come without perception also ना, कि आप एक तो सिर्फ रॉ सेंस है टच, उसके ऊपर एक इंटरप्रिटेशन है।
हाँ, हाँ,
तो मैं कल सुन रहा था एक स्टडी बहुत इंटरेस्टिंग है, और जितने लोग यहाँ कोई इनसिक्योरिटी कैरी करते हैं ना अपने वेट, हाइट, स्किन कॉम्प्लेक्शन, किसी भी चीज को लेके बहुत इंटरेस्टिंग सुनेगा।
हाँ, हाँ,
तो एक एक्सपेरिमेंट रन हुआ जहां पे there was an experimental group of women जिनके चेहरे पे ना स्कार्स ड्रॉ किए हुए थे, और उनको एक जॉब इंटरव्यू में जाना था ये फिगर आउट करने के लिए कि क्या आपके स्कार्स से आप डिस्क्रिमिनेट होते हो। Now right before these women were about to, पहले उनको शीशे में दिखाया खुद को कि स्कार्स बना रखे हैं मेकअप से, and right before they were about to walk in उन्हें बोला एक मिनट टचअप करना है,
हम्म,
कोई दिक्कत तो नहीं है भाई?
नहीं नहीं नहीं, बस कम्युनिकेट कर रहा था कुछ।
अच्छा अच्छा ठीक है। हाँ, तो वो आ, उनको औरतों को बोला कि आपको घुसने से पहले एक मिनट टचअप देना है।
हाँ, बोलो बोलो।
जब वो टचअप देने लगे ना तो सारे स्कार्स हटा दिए, पर औरतों को नहीं पता। Now these women go and sit in the interview, come out reporting massive levels of discrimination मेरे स्कार्स के चक्कर में, जबकि उनके चेहरे पे कुछ था ही नहीं।
hmm, हाँ,
तो आप जो चीज ढूंढने निकल रहे हो ना, what your perception is framed towards, what you think will happen, what you want for to happen is much more likely for you to think did happen as opposed to what actually did happen.
हाँ, हाँ, hmm, Yes, और यहाँ पे मेमोरी गैप्स भी आ जाता है।
Hmm.
सो, बहुत बार क्या होता है कि आपका दिमाग ना कहीं पे, फॉर एग्जाम्पल आपने एक चीज को एक्सपीरियंस किया, ठीक है, अब ऑब्वियसली आपको पूरा का पूरा मेमोरी तो नहीं होगा कि एक एक सेकंड में क्या हुआ, तो बहुत सारे गैप्स क्रिएट होते हैं।
Hmm.
अब ये, अब ये ब्रेन की टेंडेंसी है कि वो फिल करे गैप को ताकि आपके पास एक अच्छी सी स्टोरी बने। तो वो जो गैप को, गैप फिलिंग होती है ना, वो आपके बिलीफ्स के बेसिस पे होती है, राइट?
Right.
सो आप जिस चीज में बिलीव करते हो आपकी स्टोरी वैसे बन के तैयार होती है बेसिकली।
बिल्कुल।
And this is this is one of the worst uh, like limitations which we have as human beings, क्योंकि we are not accurate data data collectors and keepers, analyzers and keepers.
Analyzers. या right
तो इस वजह से साइंस में जीरो तवज्जो है, मैंने देखा मैंने सुना को, ठीक है।
राइट।
अब और रही बात, अब रही बात इक्विपमेंट्स की, तो फॉर एग्जांपल let's say कि अगर हम चलो घोस्ट की एक्टिविटी को मेजर करने की कोशिश करते हैं, तो पहली बात ये जो घोस्ट सीकर्स होते हैं वो जो जो यूज करते हैं ना डिवाइसेस, वो सारी चीजें फेक होती है, उसमें कुछ भी नहीं होता। वो क्या होता है इसका नाम भी मुझे याद नहीं है, लेकिन वो कुछ एक के टू मीटर,
के टू मीटर, के टू मीटर कहते हैं उसे। हाँ,
उसका कुछ आई थिंक दूसरा भी नाम है एक।
पर वो इलेक्ट ईएमएफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड्स और रेडिएशंस को स्पॉट करता है।
हाँ, राइट राइट राइट।
हाँ हाँ, मैं एक एक्चुअली एक भूत हंटर के साथ ना भानगढ़ गया था ये देखने।
अब इलेक्ट्रो अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हर जगह, हाँ हाँ हाँ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हर जगह पे है भाई, हर जगह पे electromagnetic radiations, like electromagnetic field.
हाँ हाँ, वो भी कह रहा था यार नकली चीज़ है साली। right.
अब फॉर एग्जांपल मैं जिस इस पे बैठा हूं, ये लिटरली ऐसे मटेरियल का बना है जो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, मतलब फ्रिक्शन हो जाता है।
हाँ।
अगर मैं ऐसे ऐसे कर दूंगा ना तो मैं भी दिखाई देता हूं, लाइक मेरे गूजबम्प्स खड़े हो जाएंगे। अब मैं किसी चीज को टच करूंगा तो स्टैटिक इलेक्ट्रिक शॉक मिलता है मेरे को। तो कहने का मतलब ये है कि हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड इज एवरीवेयर, ठीक है, तो the, the, the field where, where we are living in.
राइट, हाँ
अब इसमें यार कुछ भी चीजें कहीं पे भी कुछ वाइब्रेशन आ जाता है, photons is a vibration in electromagnetic field.
Right
तो ये चीज पे आप कैसे रिलाई कर सकते हो? दूसरी बात, आपके आर्ग्यू, आपके जो ऑब्जर्वेशन है वो कंसिस्टेंट होने चाहिए। साइंटिस्ट ये सब कर चुके हैं। दिस इज द, देखो बहुत सारे लोगों को क्या लगता है ना, लोगों को ऐसा लगता है कि साइंस एक तरफ है और spirituality वाले लोग एक तरफ है। मतलब साइंस वाले लोगों का काम, साइंटिस्ट लोग का काम है कि बस किसी भी हाल में हम spirituality को डिसएग्री करें।
राइट।
भाई साइंटिस्ट लोग को पैसे क्यों मिलते हैं? उनको, उनकी तरक्की कब होती है? जब वो कुछ नई डिस्कवरी करते हैं। So they are always open, they are always open.
उनको तो भगवान प्रूव करवा दो सबसे अमीर साइंटिस्ट बन जाएगा।
उनको, उनको एग्जैक्टली, उनको तो दिखाना है ये, उनको तो कुछ नया डिस्कवर करना है, वो बोर हो चुके हैं।
हाँ राइट। हम्म।
वो लाइक कुछ एक, एक बहुत ही छोटे से डोमेन में अपनी जिंदगी लगा के बैठे हैं वो, ठीक है। वो एक एक मतलब रिसर्च पेपर्स एक डोमेन के डोमेन में होता है, ठीक है, एक, एक निच में होता है बेसिकली।
हाँ हाँ, सब डोमेन के इतनी सी साइटेशन के इतना सा, हाँ हाँ हाँ
हाँ, वो ये तो इतनी बड़ी डिस्कवरी है भाई जिसके बारे में हर कोई इंसान सोच रहा है, अपना दिमाग खुजा रहा है कि भाई तो साइंटिस्ट लोग पागलों की तरह ढूंढ रहे हैं, मिलती है यही चीजें जो कॉमन लोग बोलते कहानियां।
राइट।
अब रही बात, चलो कि हम बात करते हैं कि हम फंडामेंटल्स के हिसाब से देखते हैं कि भगवान कैसे हो सकते हैं, ठीक है। तो भगवान, अभी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट किया गया था, सर्न में किया गया था, जो एलएचसी है ना, लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर।
कोलाइडर, राइट,
तो लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, हाँ, लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर में बेसिकली, सो जैसे, जैसे हमारा केमिस्ट, जैसे हमारे केमिस्ट्री में पीरियोडिक टेबल होता है, पीरियोडिक टेबल पहले बन गया था और उसने बहुत सारे एलिमेंट्स को प्रेडिक्ट कर लिया था बेस्ड ऑन दी structure and nature.
जो बाद में मिलते रहे। हाँ हाँ हाँ।
एग्जैक्टली डिस्कवर होते गए। सो साइंस का ये सबसे लवली चीज है, साइंस की सबसे बेस्ट चीज है कि वो प्रेडिक्शंस करता है, वो मॉडल्स क्रिएट करता है जो कि जब तक उसने कोई बड़े प्रेडिक्शंस करके नहीं दिखाए, ठीक है।
हम्म
तो उसी तरीके से क्वांटम मैकेनिक्स का एलिमेंट है पार्टिकल का, जिसको बोलते हैं हम स्टैंडर्ड मॉडल, ठीक है। तो केमिस्ट्री में पीरियोडिक टेबल है, क्वांटम मैकेनिक्स में स्टैंडर्ड मॉडल कहते हैं।
हम्म।
अब स्टैंडर्ड मॉडल में बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, उसमें से कुछ प्रेडिक्टेड है। तो उसमें एक पार्टिकल को प्रेडिक्ट किया था हिग्स बोसॉन करके, ठीक है।
हम्म। भाई आपका इंटरनेट आ, आ, सॉरी भाई, आपने इंटरनेट चेंज किया क्या अपना?
बोसॉन गॉड पार्टिकल बोलते हैं ना। हाँ।
अच्छा, वो भाई इंटरनेट, अ, मतलब आपकी आवाज़ ना बिल्कुल कटवट रही है।
नहीं।
एक मिनट रुक जाते हैं, देखते हैं। हाँ, आप एल एच सी और हिग्स बोसॉन की बात कर रहे थे, periodic table, standard model.
अच्छा। हाँ, हाँ।
Just one second, एक मिनट चैट, एक मिनट रुक जाओ बस, हम देख लेते हैं भाई का इंटरनेट थोड़ा ठीक हो जाए।
हाँ।
हाँ लैग कर रहा है, I know sure है लैग कर रहा है। और प्रीत तेरा क्वेश्चन भी है शादी वाला तेरा।
यार यहाँ पे बारिश बारिश हो रही है ना उसकी वजह से। हाँ।
हाँ मैं तेरा क्वेश्चन अभी पूछता हूँ प्रीत, तू बिल्कुल यहीं टिका रही हो। प्रीत बेचारा सौ रुपये दे के क्वेश्चन पूछा है उसने, अभी पूछूँगा। हाँ भाई एक बार फिर से ट्राई करते हैं। L H C Higgs boson predict किया एल एच सी ने, हाँ उसने स्टैंडर्ड मॉडल ने।
हाँ। हाँ, अ, अभी आ रहा है प्रॉपर?
ठीक आ रहा है भाई, थोड़ा सा लैग है बट ठीक है।
ओके।
हम्म, ये एक्सप्लेनेशन लेते हैं भाई फिर।
अ, मुझे मुझे एक्चुअली ना ग्रेन्स दिख रहा है।
हाँ आपको भी आ रहा होगा लैग।
हाँ, ठीक है, अभी सही है। सो सो बेसिकली एलएचसी में, मतलब वो मैं जो बात कर रहा था कि जैसे हिग्स बोसॉन की बात कर, कर लो कि बोसॉन को प्रेडिक्ट किया था पीटर हिग्स करके 1970s 80s में कभी उन्होंने साइंटिस्ट ने, थियोरेटिकल फिजिसिस्ट, उन्होंने प्रेडिक्ट किया था कि बोसॉन करके पार्टिकल्स है जो बेसिकली मास गेनिंग पार्टिकल्स है, मतलब वो, आ, वो पार्टिकल्स है जिसके जो हिग्स फील्ड में मास गेन करते हैं और वहाँ से पार्टिकल्स में मास आता है, तो हिग्स फील्ड से। तो वो बोसॉन को डिस्कवर किया गया इसी प्रेडिक्शन के थ्रू, स्टैंडर्ड, हाँ, एलएचसी में एग्जैक्टली स्टैंडर्ड मॉडल के प्रोटेक्ट, इसके बाद, लाइक प्रेडिक्शन के बाद।
एल एच सी में 2007 में। हाँ
अब इसी एलएचसी में और भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं और बहुत बार क्या होता है कि लाइक बहुत सारे पार्टिकल्स को 99.9% स्पीड ऑफ लाइट से क्लैश कराते हैं, क्रैश कराते हैं आपस में। तो जो पार्टिकल्स आ रहे हैं क्रैश हुए और फिर पूरे कंबाइंड सिस्टम की एनर्जी को कैलकुलेट किया जाता है। तो लाइक एनर्जी का लॉ है बेसिक कि energy can neither be created nor be destroyed, which means energy is always constant. तो एवरी टाइम जो पूरे सिस्टम की एनर्जी है हमेशा कांस्टेंट ही मिली है, मतलब पार्टिकल्स ब्रेक होके और छोटे-छोटे पार्टिकल्स में बनते हैं जिनको साइंटिस्ट स्टडी करते हैं, और जो combined energy of the system है वो हमेशा कंसिस्टेंट क्यों है? इसका मतलब कोई भी सिस्टम के बाहर से पार्टिकल पे इंटरैक्शन नहीं हो रहा और कोई भी ऐसी कोई फोर्स या ऐसी कोई शक्ति या भूत या भगवान इंटरैक्ट नहीं कर रहे, तो इसका मतलब जो फिजिक्स के लॉज है वही काइंड ऑफ गवर्न कर रहे हैं कि चीजें कैसे चल रही है। फिजिक्स के लॉज गवर्न नहीं करते, फिजिक्स के लॉज एक मॉडल है जो एक्सप्लेन करते हैं कि चीजें कैसे हो रही है।
राइट
बट बट कहने का मतलब ये है कि सिस्टम का बिहेवियर एग्जैक्टली वैसा ही है। तो कहने का मतलब ये है कि ये एक्सपेरिमेंट कब से चल रहा है, हमें कुछ भी सुपर नेचुरल दिखा नहीं है अब तक, ठीक है।
हम्म। राइट।
और दूसरी बात, अगर मैं ह्यूमन लेवल पर बात करूं तो एक साइंटिस्ट खुद भी थे, जेम्स रैंडी करके, साइंटिस्ट प्लस मैजिशियन, जेआरईएफ करके, James Randi Educational and Research Foundation 20-25 साल तक चला। अभी 2013 15 में ही आई थिंक वो क्लोज हुआ और अभी शायद वो चल बसे हैं जेम्स रैंडी। जिंदगी भर उनका यही मिशन था कि वो अंधविश्वास को, सुपरस्टिशंस को निकाले, बिकॉज वो खुद मैजिशियन थे तो उनके पास मैजिक का पर्सपेक्टिव था, उनके पास आंख,
और उन्होंने ये टेलीकिनेसिस वाले टेस्ट इन्होंने कराए थे ना कि मैं ओपन चैलेंज देता हूं, तुम प्रूव कर दो।
बहुत सारे, बहुत सारे उन्होंने कराए, सबको बुलाया, एस्ट्रो एस्ट्रोलॉजर्स को बुलाया, पामिस्ट को बुलाया, टैरोट कार्ड लीडर रीडर्स, जितने भी संतों को जो बोलते हैं कि उनके पास सुपरनैचुरल शक्तियां हैं, चाइनीज मंक्स को बुलाया जो बोलते हैं कि उनके पास क्या-क्या है।
हाँ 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 हाँ, रियलिटी बेंडिंग पावर्स हैं, राइट
यार 20 साल तक 8 करोड़ रुपए उसने लगाए थे इनाम के तौर पे, 20 साल तक कोई भी वो अचीव नहीं कर पाया।
राइट।
एंड उसका तो बहुत फायदा होता था, वो <laughs> एक मिलियन डॉलर अगर देता था, वो डिस्कवरी से उस, उसके करोड़ों के फायदे होते थे,
हम्म हम्म
सैकड़ों करोड़, क्योंकि ये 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 सवाल के जवाब दुनिया ढूंढ रही है। तो कहने का मतलब ये है कि यार अब अब हमने देखो इसको सेंसेस क्यों डिस्क्वालीफाई होते हैं वो बात कर ली, फंडामेंटल फिजिक्स में इसका कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है वो बात कर ली, न्यूरोसाइकोलॉजी वैसे ही प्रोन है ये सारी चीजों में फंसने के लिए, क्योंकि और साइकोलॉजी भी, क्योंकि हमारे दिमाग में गैप्स क्रिएट होते हैं।
हम्म।
आ, हमारे अगर एवोल्यूशनरी साइकोलॉजी देखना है तो उसमें भी हमें मिल जाएगा कि पुराने जमाने में जैसे तुमने बोला कि बहुत सारे गैप्स, मतलब ये सारी चीजें हमें कंफर्ट करती थी, right.
Authority is desirable to the genes of man.
कहानियां, yes, power and sense of security कि मतलब आई कैन प्रेडिक्ट फ्यूचर.
Yes yes yes.
देखो अगर हम माइक्रोबायोलॉजी के लेवल पे देखेंगे, जीन्स के लेवल पर, जीन्स का सिर्फ एक ही काम है, that is to survive and replicate.
Hmm
ठीक है, जीन्स की बायोकेमिस्ट्री ही ऐसी है कि वो बस रेप्लिकेट, जैसे आग फैलना चाहता है उसी तरीके से जीन्स भी फैलने चाहते हैं, ठीक है, वो उसकी बायोकेमिस्ट्री है।
बिल्कुल।
तो अब उसी के वजह से हमारी पूरी हमारी पूरी बायोकेमिस्ट्री, हमारे हमारा पूरा मॉर्फोलॉजी शरीर का स्ट्रक्चर्स, ठीक है, देखो हमारा हमारा शरीर क्या है, एक मशीन है और कुछ नहीं है। इसमें पंप्स है, इसमें वॉल्व्स है, ठीक है, इसमें ट्यूब्स है जो हमारे ब्लड वेसल्स हो, केमिकल्स है, ये दिस इज मशीन, राइट.
इसमें केमिकल्स हैं। हाँ।
तो हमारी पूरी जो ये ये पूरी मशीनरी बनी है, इसका सोल पर्पस, ये मैं अगेन मैं इसको जीन्स के पर्सपेक्टिव से बता रहा हूँ, is to is is to survive and proliferate, अपने जीन्स को प्रोपोगेट करना, प्रमोट करना, एक्सपैंड करना, ये जीन्स का सिर्फ गोल है। तो ऑब्वियसली साइकोलॉजिकल भी इसके, इसके अंश हमें महसूस होंगे और इस वजह से the fear of death is the is one of the biggest fears, right, and biologically built, and always हम अपने सर्वाइवल के बारे में पहले सोचते हैं।
It's biologically built in.
आ, तो इसीलिए ये हो जाता है कि सबसे जो, आ, और इसीलिए uncertainty is so, fear of unknown is so dangerous, right, and it's so, it's so crippling कि हम, हम हेल्प नहीं कर सकते, बट हम कुछ, हम, हम कुछ नैरेटिव्स क्रिएट कर लेते हैं, फिक्शनल कॉन्सेप्ट्स क्रिएट कर लेते हैं कि ऐसा होता होगा, ऐसा।
Right.
देखो कभी भी लाइक कभी भी आपको डर लगता है तो आप उस डर को ओवरकम करने की कोशिश करते हो, राइट? मतलब आप कुछ ना कुछ ऐसी विचार बना लेते हो, आप ऐसा कुछ बिलीफ सिस्टम बना लेते हो। हमने बहुत सारे साइकोलॉजिकल बीमारी के बारे में बात किया, एंग्जाइटी जैसे न, इसके बारे में बात किया था अपना ये नार्सिसिज्म, राइट? तो नार्सिसिज्म में क्या हो रहा है कि लाइक आप, आपने रिजेक्शन फेस किया है और आप ऐसे सोचते हो कि यार मैं इनसे, मतलब मेरे में कोई कमी है, तो आप एक ऐसा बिलीफ सिस्टम बना देते हो जो उसको ओवर कॉम्पेंसेट कर रहा है, राइट? तो कहने और जितने भी साइकोलॉजिकल बीमारियां हैं, जैसे you know like जिसको ट्रॉमा हुआ रहता है बचपन में, जैसे डिसोशिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर हो गया, ठीक है, स्किज़ोफ्रेनिया हो गया, कहीं ना कहीं फियर रिलेटेड है वो। तो वो फियर के वजह से आगे ये सब डिफेंस मैकेनिज्म्स क्रिएट हो जाते हैं। तो ये डिफेंस मैकेनिज्म्स का एक mild version is nothing but but a belief system, ठीक है?
Hmm.
मतलब आप एक तरीके से अपने एक अच्छा सा मेंटल मॉडल क्रिएट कर रहे हो जो कि कंफर्टिंग है, ताकि आपको रियलिटी में अनसर्टेनिटी को नहीं झेलना पड़े और ताकि आप फियर नहीं फील करो and you can carry on with your life and you can be happy, right?
Hmm. Right.
But I believe कि ये सेम चीज आपको साइंस भी दे सकता है, but in a more constructive and productive way, because science is the closest representation of what actual reality is.
Hmm. Right.
Like scientific theories is the closest representation of, देखो अगर हम पुराने जमाने में रह रहे होते, सो I believe कि पुराने जमाने में हमारे पास वेदास थे, राइट? हमारे यही नॉलेज के सोर्सेस थे। तो एक वैदिक ऋषि पुराने जमाने का is was a scientist of like was equivalent to a scientist at that time, right? But फिर बाद में धर्म वाले आ गए और वो धर्म का एंगल देने लग गए कि पॉलिटिक्स के लिए, राइट, या फिर पावर के लिए, किंग आया या जो भी आया जिसको सियासत करनी थी, तो वो एक अलग स्टोरी दे दिया उसने, right? For example Gautam Buddha, Gautam Buddha जिंदगी भर बोलते रहे कि भाई भगवान नहीं होते और उन्हें ही भगवान बना दिया।
उनको भगवान बुद्ध बना दिया, <laughs> उन्हें भगवान बना दिया भाई,
बोला यार क्या बोलता है ये बंदा, एक काम करो भाई तुम ही भगवान हो, राइट?
तू भी भगवान, तू भी लाइन में लग भाई। हाँ,
हाँ, तो कहने का मतलब ये है कि डोंट गेट कंफ्यूज्ड, ठीक है?
राइट।
पुराने ज़माने के पुराने ज़माने का जो हमा, हमारी जो परंपरा है, हमारी जो संस्कृति है, that is very good, but don't believe in अंधविश्वास, बिकॉज़ वो आपकी लाइफ को खराब करेगा।
hmm. हम्म।
वो, वो अंधविश्वास के बीज एक बार चले गए ना, तो कब आपका अंधविश्वास का रेन फॉरेस्ट बन जाएगा पता नहीं चलेगा। फियर से आपको अगर लड़ना है, फियर, अगर आपको ऐसे मेंटल मॉडल्स चाहिए जो आपको सिक्योर फील कराए, तो आप साइंस पढ़ लो यार, क्योंकि अगर आपको सच्चाई जाननी है तो साइंस आपको एक क्लोजेस्ट रिप्रेजेंटेशन ऑफ रियलिटी दे देता है, एक, एक मेंटल मॉडल दे देता है जो कि रियलिटी से बहुत नजदीक है, राइट?
हम्म।
अब और वो वर्क करता है, इसलिए तो टेक्नोलॉजी है, राइट?
हम्म। हम्म।
साइंस के सिद्धांतों के बेसिस पर, साइंस के मॉडल्स के बेसिस पर ही टेक्नोलॉजी चल रही है।
मैं आपको एक बात बताता हूँ, आपने जो बात बोली ना, अम, इस आर्ग्यूमेंट, इस आर्ग्यूमेंट स्ट्रक्चर के साथ मैं बड़ा हुआ, आप भी बड़े हुए, right? We were coming off the age where the default was the superstitious, the organised religious, ये वाला सब डिफॉल्ट था, and the departing view was your selfish gene, Richard Dawkins, Sam Harris, जो वो, uh, Christopher Hitchens.
hmm. hmm.
I, what I am trying to get at is, I think there is something called a cyclical nature of opinions.
हाँ।
So early 2010s में या late 2000s में the departing view, the default view was religion, the departing view was rationalism, rationality, the Sam Harris view of things, right?
hmm. हाँ। हाँ, हाँ।
हुआ क्या over the 2010s ना, ये उल्टा हो गया, that the default view became rationalism and the departing view became this readmission of religion, कि हम रिलीजन को कैसे रीएडमिट करें अपने साइकिल्स में।
हम्म, हम्म। <laughs> हाँ। हाँ।
और उसके लिए एक बहुत सॉलिड मेरे ख्याल से catalyst was Peterson, Jordan Peterson.
हाँ।
I don't know if you come across. Have you come across Jordan Peterson?
या, या।
His argument that religion is factually incorrect is okay because it is a necessary fiction that we need. That it is not at the level of Newtonian truth, Newtonian truth being scientific truth, but at the level of Darwinian truth, which is fitness truth.
हाँ। हाँ, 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 हाँ। हाँ।
याद है मैंने शुरू में बोला था truth, fitness, meaning and grace.
हाँ।
तो यहाँ पे the contest is between these two values where true is what you say, fit probably, at least the departing view in our times is what God says.
hmm. hmm, hmm. hmm.
But largely I agree.
हाँ।
आप अंधेरा दे दो आदमी को, हाँ बोलो ना, हाँ,
बट बट मतलब यहाँ पे मेरा ये चीज है कि देखो आपको फिट रहना है, मतलब आपको मेंटली फिट रहना है इन दिस केस। यार you, you just study science ना, बिकॉज मुझे जो इमोशनल सिक्योरिटी पहले धर्म से मिलती थी, so I was an avid follower of religion before.
हम्म, हम्म,
मैं यार एक दिन में 3 बार हनुमान चालीसा पढ़ लेता था अगर मुझे डर लगता था तो, ठीक है। So and I was an ISKCON devotee as well.
राइट,
तो कहने का मतलब ये है कि आपको इमोशनल सिक्योरिटी जो रिलीजन से मिल रही है, that same emotional security today I get from science.
हम्म,
मैं, मैं चीजों को ऑब्जेक्टिवली देखता हूँ and I, and I am able to just digest things for what it is.
Right,
Like for example, अगर, अगर लेट्स से कि मेरे जिंदगी में कुछ रिजेक्शन आ गया, ठीक है, मैं बोला ठीक है भाई, उसके खुद के वहां पे आ जाएगा, साइकोलॉजी के कुछ रूल्स आ जाएंगे, इकोनॉमिक्स के कुछ रूल आ जाएंगे कि भाई हो सकता है उसको कुछ और चाहिए था, मुझे कुछ और चाहिए था, नहीं हुआ, मैं उसको दिल पे नहीं लूंगा। मैं ये नहीं सोचूंगा कि यार मुझे लोग रिजेक्ट क्यों करते हैं, मेरी दशा खराब है, दिशा खराब है, राइट? तो कहने का मतलब ये है कि हाँ, एग्जैक्टली।
हाँ, शनि आया हुआ है मेरे जीवन में।
तो मतलब मैं उसको देखो साइंस इतना आज के टाइम पे वी आर वेरी लकी कि आज के टाइम पे हर फील्ड के लिए कुछ ना कुछ साइंस आ चुका है।
Right.
And the best thing is कि आप जितने फील्ड्स में घुसोगे, और ये भी मेरा एक, मेरी एक लड़ाई है। सो, मेरा जो podcast है उसको मैं नाम दे, मतलब मैं आज ही डिसाइड कर लिया कि मैं उसको नाम दे दूंगा the, the ultimate polymath podcast, because the thing is की हमारा देखो
भाई you will make the same mistake, too many syllables marketing के स्टैंड पॉइंट से।
<laughs> तो the polymath podcast, polymath podcast, हाँ वो तो सिर्फ उसमें आएगा कि भाई कि द अल्टीमेट पॉलीमैथ, हाँ वो थोड़ा ड्रामा, ड्रामा।
Polymath podcast is okay, बस हाँ, that is done. हाँ हाँ, अल्टीमेट पॉलीमैथ बाद में बोल देना। हाँ, राइट।
बट कहने का, बट कहने का मतलब ये है कि आज के जमाने में ना, और ये इसके पीछे देखो ब्रिटिश कंडीशनिंग है, बिकॉज ब्रिटिशर्स हमेशा हमें सिर्फ एक स्पेशलिस्ट बनाना चाहते थे when they were ruling us. उनको ये चाहिए था कि भाई क्लर्क का काम ये लोग करे, बाकी जनरल स्ट्रेटेजी मेकर्स गवर्नर्स हमारे लोग रहे, ठीक है, जो दिमाग का काम करे और इनको क्लर्क्स बनाए। तो हमें आ गया कि भाई आप ये एक डिग्री करो, और स्पेशलाइजेशन हमें सिखाया गया, ठीक है। लेकिन आज के टाइम पे स्पेशलाइजेशन से कुछ भी नहीं होता है, बिकॉज स्पेशलाइजेशन से आप एक मजदूर बनते हो, ठीक है। बिकॉज आपको जो बोला गया, जो प्रोसेसेस बनाया, जो एसओपीज बनाया, आपको बस वहीं तक सीमित रखा गया है। एंड आई, आई फील कि हमारे दिमाग की बहुत कैपेबिलिटी है, ये हम सिर्फ एक ही काम करने के लिए नहीं बने, और प्लस वो ह्यूमन नीड्स के हिसाब से भी नहीं जाता, बिकॉज ह्यूमन नीड्स में एक वैरायटी नीड आ ही जाता है, right, variety.
हम्म हम्म
So it's, it's like kind of one human need जिसको, uh, लाइक अलग-अलग मॉडल्स में अलग-अलग तरीके से डिस्क्राइब किया। कोई इसको अनसर्टेनिटी बोलता है, जैसे सर्टेनिटी जरूरी है तो अनसर्टेनिटी भी जरूरी है कि हर दिन मैं एक ही खाना खाऊंगा, एक ही लाइफस्टाइल, एक ही सेट पैटर्न में जीऊंगा तो I will get bored, right, I need variety.
right.
कुछ लोग इसको एडवेंचर भी बोलते हैं, ठीक है, विच इज अ नीड। तो कहने का मतलब यह है कि ब्रिटिश रूल के वजह से हम, हम इंडियंस के दिमाग में ये चीज डाली गई है कि यू बी स्पेशलिस्ट्स। अब स्पेशलिस्ट होने की वजह से वो बंदा कुछ एक्स्ट्रा वैल्यू ऐड नहीं कर पा रहा है आज के करंट सिचुएशंस में। हम हमेशा अपने आप को ये सवाल पूछते हैं कि यार सारे फाउंडर्स जो है वो यार यूएस से आते हैं, हमारे, हमारे कंपनी के लोग, हमारे, अ, कंट्री के लोग सीईओज क्यों बन रहे हैं?
कंट्री के लोग क्यों नहीं होते इस लेवल पे फाउंडर?
तो ऑब्वियसली इसके मल्टीपल रीजंस है, जैसे गवर्नमेंट पॉलिसीज भी रीजन थे, बट एक रीजन ये भी है कि हमें आज्ञा का पालन करना आता है सिर्फ, ठीक है, हमें बता दो क्या करना है।
हम्म बिल्कुल।
तो इसीलिए मैं ये नैरेटिव किल करना चाहता हूं कि यार आप सिर्फ एक ही सब्जेक्ट सीख सकते हो, एक ही सब्जेक्ट जान सकते हो। असल में you can also learn history, you can also learn geography, you can also learn geopolitics, you can also learn psychology, you can also learn, uh, biochemistry, uh, जो भी है, एस्ट्रोफिजिक्स, कॉस्मोलॉजी। आप जितना नॉलेज ले सकते हो लो, क्योंकि it's all about the perspectives. जितने ज्यादा पर्सपेक्टिव्स आपके पास होंगे उतना आप अपने इंडिविजुअल फील्ड में एक्सेल करोगे, राइट।
बोरो करके उनको उन मॉडल्स को यूज करके आप you can actually produce something novel and interesting.
That is the sole advantage you have over some other person. If you are working in a company, अगर आपके पास एक मैक्रो पर्सपेक्टिव व्यू है, आप ज्यादा क्रिएटिविटी लेके आओगे, ठीक है।
hmm. हम्म।
अगर आप एक एंटरप्रेन्योर हो तो, तो आपको करना ही चाहिए भाई, तो, तो, तो आपको मुसीबत बता के नहीं आएगी। और जब, जब आप, आप बचपन से ही आपने लर्निंग में इन्वेस्ट नहीं किया है तो आगे चल के आप, you know, बहुत सारे लोग को अभी आजकल एंटरप्रेन्योरियल वेव आ रहा है, लेकिन are they prepared?
बिल्कुल।
Are they prepared for that? If you are not a learner, if you are not a, uh, uh, person with a macroscopic view, तो फिर आप एंटरप्रेन्योर नहीं बन सकते, पीरियड।
हम्म। बिल्कुल, आपको जनरलिस्ट होना पड़ेगा।
क्योंकि Entrepreneur exactly Like top 10 जो, जो, जो टॉप 10 सीईओज है आज के टाइम पे, उसमें एक, एक मैंने सर्वे देखा था, उसमें से आई, I think सबके सब, सबके सब जनरलिस्ट है और पॉलीमैथ्स है।
hmm. I agree bro. हम्म। हम्म।
They are polymaths. Polymath मतलब 3 से ज्यादा फील्ड में आपके पास एक स्ट्रांग होल्ड है, आपकी स्ट्रांग अंडरस्टैंडिंग है 3 से ज्यादा डोमेन्स या जॉनरास में, लेकिन आप 5 कर सकते हो, 6 कर सकते हो, 8 कर सकते हो, वो आपको हमेशा बेनिफिट ही करेगा।
बिल्कुल। आई थिंक, um, फॉर मतलब I have discussed this previously in my content. आप अगर सिर्फ सर्वाइवल ऑफ द फिटनेस समझ जाओ, फिटेस्ट, और उसमें आप फिटेस्ट की अंडरस्टैंडिंग समझ जाओ कि वो फिटेस्ट का मतलब क्या है, जैसे आपने बताया ना शुरू में, context dependent, domain dependent. Now, what does that mean and what does that mean in this circumstance?
exactly.
And then how do I find the fittest person to run this? Like suddenly you become entrepreneurial because you start understanding how human systems operate at scale. And then you start sort of adding that to it. So I think as a specialist, you are great at perfecting one thing and probably better than anybody else at perfecting that one thing. But as a generalist, you have the ability to inspire, motivate, lead, and put together those pieces that operate on your chess game. So, did I say that correctly? Almost?
Exactly, exactly. So इस पे मैं थोड़ा और ऐड करूंगा और मे बी एक रील का कटआउट बन सकता है।
Hmm. Reel.
सो 4 टाइप के <laughs>
Chat reel, reel बनेगी। हाँ भाई बताओ बताओ बताओ।
सो 4 टाइप के इंटेलिजेंस होते हैं बेसिकली, ठीक है, मतलब या कह सकते हो लेवल्स या डिमेंशंस ऑफ इंटेलिजेंस। यूजुअली जो मेजॉरिटी लोग हैं ना, वो लोग फर्स्ट लेवल पे ऑपरेट करते हैं, विच इज स्पेशलाइजेशन। तो specialisation has to do something, मतलब उसको डिनोट करने के लिए हम इसको डेप्थ की तरह पकड़ सकते हैं कि it is the depth dimension. कि एक फील्ड, फॉर एग्जांपल किसी ने समझ लो इकोनॉमिक्स लिया तो उसने इकोनॉमिक्स में स्पेशलाइजेशन किया, मतलब उसको डीप का नॉलेज है सिर्फ इकोनॉमिक्स के बारे में। किसी ने समझ लो साइकोलॉजी लिया तो उसको सिर्फ साइकोलॉजी का, अ, डीप में नॉलेज है, बट दूसरे डोमेन्स में उसका थोड़ा कम है, तो वो डीप नॉलेज पे जाता है। Second level, second dimension of intelligence is polymath. So polymath is this width, ठीक है, तो विड्थ लाइक वी। तो अभी कैसा हो गया कि पॉलीमैथ के पास विड्थ भी है और डेप्थ भी है, तो इट्स लाइक टी, ठीक है, कि टी, टी, तो ये वाइड भी है और ये लॉन्ग भी है, डीप भी है, ठीक है, तो ये सेकेंड डिमेंशन है।
टी।
थर्ड डिमेंशन जो होता है, that is the dimension of accurate mental models.
तो once you start becoming a polymath, आपके जो मेंटल मॉडल्स हैं दैट बिकम मोर एक्यूरेट, क्योंकि आप, आपके पास एक फंडामेंटल्स, मतलब मल्टीपल फील्ड्स के फंडामेंटल्स का डीप नॉलेज है, तो आपके मेंटल मॉडल्स ज्यादा लॉजिकल है और ज्यादा, अ, एक्यूरेटली रिप्रेजेंट करते हैं ट्रू रियलिटी को। Fourth dimension is the dim-, uh, is the dimension of, uh, prediction और विजन।
Wisdom. हाँ।
विजन, uh, विजडम नहीं कह सकते इसको, वि-, मतलब विजडम भी कह सकते हैं, but wisdom in other areas, but when it comes to या ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव, uh, आउटपुट, तो it's about predictions and vision.
Sure. हाँ।
कि मतलब जैसे फॉर एग्जांपल हम बोलते हैं ना कि इलॉन मस्क ने पहले से ही सोच लिया था कि भाई इलेक्ट्रिक कार्स का जमाना आएगा, ठीक है, तो वो जो प्रेडिक्शन, जो हम किसी भी बड़े लीडर को क्या बोलते हैं, दे आर विजनरीज, ठीक है, तो वो उनके, उनके पास इतने सारे, इतना मैक्रो पर्सपेक्टिव है चीजों का कि नेचुरली, नेचुरली उनका, उ-, उनके प्रेडिक्शन मेकिंग स्किल्स बहुत एक्यूरेट हो जाते हैं, बिकॉज उन्होंने most of the major systems और उसके बीच में क्या इंटरेक्शन चल रहे हैं उसको पहले ही कैलकुलेट या कंसिडर कर लिया है, ठीक है।
राइट। स्मार्ट।
और जितने, जितने, हाँ, जितने सारे आप, आप जितना मैक्रो व्यू से चीजों को देखते हो उतना आपकी डिसीजन मेकिंग स्ट्रांग होती है। And you being an entrepreneur, आपका, आपका गेम सिर्फ डिसीजन मेकिंग है।
राइट।
यू हैव, अगर आप एक सीईओ हो, आपका सिर्फ एक ही काम है, think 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 so that you can make a decision, ठीक है।
Right.
और एक, एक, एक जेफ बेजोस पकड़ लो, इलॉन मस्क पकड़ लो, दिन में दो तीन डिसीजन भी ले लिया तगड़े वाले, काम खत्म, राइट।
हम्म, बस। राइट।
सो बस वो एग्जीक्यूशन नहीं करेगा, क्योंकि अगर आपका हाथ चलेगा तो आपका दिमाग नहीं चलेगा, राइट, आपका दिमाग चलेगा तो आपका हाथ नहीं चलेगा।
राइट। नहीं चलेगा।
सो, सो कहने का मतलब ये है कि ये जो चार डिमेंशंस है, हमें इसमें एलिवेट करना चाहिए। Don't be a specialist. लोग ये सोचते हैं कि भाई मैंने अपना कोर्स कर लिया, मेरे को मेरी जॉब लग गई, खत्म, अभी फैमिली, बस फैमिली पे फोकस करो। And they are they are unhappy. बहुत सारे लोग हैं जो अनहैप्पी है, बिकॉज पहली बात तो उनके लाइफ में, सो जैसे हम बात कर रहे थे, अनसर्टेनिटी एक नीड ऑफ लाइफ है, ग्रोथ भी एक नीड ऑफ लाइफ है। If you are not growing तो ऑब्वियसली आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस, सेल्फ एस्टीम नहीं बढ़ रहा, सेल्फ कॉन्फिडेंस, सेल्फ एस्टीम नहीं बढ़ रहा तो you will feel low, you will feel sad, you will not feel lively. वो जो गेम का जो रश मिलता है कि आप एक, एक लेवल पार करते हो, नेक्स्ट डे आपको वापस से उस टाइम पे आना है कि भाई अभी आगे बढ़ूँगा, वो रश आपकी जिंदगी में नहीं है। So you don't feel like you are alive, you are, you feel like a robot कि भाई मैं रोज जाता हूँ, वही काम करता हूँ, मेरी लाइफ में कुछ, मैं कहीं आगे नहीं बढ़ रहा, एक सेंस ऑफ डायरेक्शन ही नहीं है मेरे लाइफ में।
right. हम्म।
सो ये आई थिंक इसीलिए मैं बिलीव करता हूँ कि हर किसी को पॉलीमैथ बनने के लिए एस्पायर करना चाहिए। वो माइंडसेट निकाल दो यार। देखो, अगर हम ब्रिटिशर्स को ब्लेम नहीं भी करें तो भी ह्यूमन लेवल पर एक सिस्टम ऐसे ही चलता है, बिकॉज एक कैपिटलिस्टिक सिस्टम को पकड़ते हैं, ठीक है। कैपिटलिस्टिक सिस्टम में the, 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 the top hierarchy is only concerned about बॉटम हायरार्की से काम निकाल के निकाल के ले, लेके आना। ही is not concern कि भाई मैं उसको सिखाऊं, वो भाई वो अब कंपनी खोला है, वो कोचिंग क्लास थोड़ी ना खोला है, Right?
Right.
So as long as जो बॉटम हायरार्की में जो वर्कर है या जो एम्प्लॉय है वो अपना काम करके घर जा रहा है, ओवर, उसको कुछ नहीं है, उसकी खत्म।
Over.
अब फिर वो उसके लाइफ में आगे ग्रो कर रहा है कि नहीं, वो that is his lookout.
Right.
और इसीलिए, इसीलिए लाइक हमें जितना हो सके, अ, अ, you know explore करना चाहिए और पॉलीमैथ बनने के लिए एस्पायर करना चाहिए।
Right. I agree. I think after, मेरे ख्याल से पोस्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन जब चालू हुआ ना, उसके बाद अब मौका आया है पोस्ट आईटी एज में, जहाँ पे हम एक्चुअली एक पॉलीमैथ अप्रोच अडॉप्ट कर सकते हैं, क्योंकि बीच में तो हमें वो काम करने थे जिससे घर में पैसा चूल्हा जले। अब सिचुएशन ऐसी हो गई है कि चूल्हा जलाने के भी कई तरीके हो गए हैं, राइट?
हाँ, एबंडेंस हो चुका है। हाँ,
अबंडेंस हो चुकी है, and information has lent that abundance to us as a society, and so it is almost imperative that now we aim towards understanding the models of reality in as much depth as we can.
right. hmm,
Having said that, भाई मैं आपके साथ एक घंटा चालीस मिनट आप मेरे को दे चुके हो। एक भाई ने सवाल पूछा था, वो छब्बीस, आपकी how old are you by the way?
27।
You 27? Bro, हम दोनों, both of us, wow, I thought like you have a very mature thing to you, bro.
Why? अच्छा, you, you are also 27?
Yeah.
Oh, I thought you may be like 24, 25.
Bro, gosh, I would love to be. Actually, I would take that as a compliment.
1995, 1995, 1995.
95, 96, 96, 6.
Okay, okay.
Yes. So I turn, अच्छा, आप 95, what, what is your uh, month date?
Ah, so I'm 95. Uh, 12th of August.
12th August. So the birthday is right around.
So now it will come. Yeah, yeah.
Yeah, okay. So somebody is 26 and they're looking to get married. ये एक बड़ा रेडियो सवाल है, आपका उनको लेके क्या टिप्पणी है भाई?
Hmm. Uh, well, देखो, ये, ये डिपेंड करता है कि आपके लाइफ में आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो। अ, लाइक मतलब किसी के लिए भी एक यूनिफॉर्म आई थिंक मतलब एक, एक ही एक ही, अ, एडवाइस नहीं हो सकता कि आपको शादी करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए।
हाँ,
अ, आपके क्या प्रॉब्लम्स है, आपको क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक टाइप के लोग होते हैं जिनका, जिनका मन बहुत इधर-उधर घूमते रहता है, ठीक है, वो दिन में मे बी लाइक 4-5 घंटे सोचते, हाँ, सोचते रहते कि काश मेरी गर्लफ्रेंड होती।
शौकीन।
तो ऐसे केस में अगर आपको ठंडा होना है, थोड़ा सा सेटल होना है, तो you can do that. But ये भी समझो कि उससे पहले आप सेटल हो जाओ अपनी लाइफ में, बिकॉज अल्टीमेटली आई बिलीव कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स सबसे बड़ा रीजन है जिस वजह से मोस्ट ऑफ द डाइवोर्सेस या अनबन रिलेशनशिप में बनते हैं।
हम्म,
बिकॉज जब पैसा नहीं आ रहा ना, तो छोटी-छोटी सामने वाले की छोटी-छोटी गलतियाँ भी बहुत बड़ी लगती है। और दूसरी चीज ये है कि लाइक कंपैटिबिलिटी के लिए एम करो, बिकॉज आजकल क्या हो गया है ना, यूजुअली यंग एज में लोगों के पास ये पर्सपेक्टिव नहीं होता कि मुझे मेरी लाइफ पार्टनर से क्या चाहिए। देखो गाइस लोग तो वैसे ही हम, हम देखते हैं कि लुक्स हमारे लिए मैटर बुद्ध, हाँ, <laughs> बुद्धि कहीं और होती है हमारी, कहीं और होती है।
बुद्धिहीन होते हैं। हाँ, बुद्धिहीन होते हैं भाई हम। हाँ,
सो But girls very girls are very calculative, ठीक है, and they are more rational than guys when it comes to, uh, या when it comes to relationships, या एंड इवन कॉपुलेशन, ठीक है।
100% Choosing. Yeah.
<coughs> सो, uh, कॉपुलेशन का मतलब, मतलब मैं वो <laughs> ऐसे वर्ड्स यूज कर रहा हूँ।
Yeah, yeah, it's reproduction, reproduction. The process of having sex.
हाँ, हाँ, Hookup, hookup, hookup बोलो।
Chat, हाँ. Hook up, yes. हाँ.
सो कहने का मतलब ये है कि, अ, आप, आप में ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि लाइफ में आपको कहाँ पे जाना है, ठीक है, और आपने अपना पर्पस या अपनी, अपना प्लेस इस दुनिया में फाइंड कर लिया होना चाहिए। देखो, you as a person, it should be your first goal to first understand कि मैं ये टाइप का बंदा, मेरे ये स्किल्स, मेरी ये खूबियाँ, इधर जाऊँगा और यहाँ पे मैं अच्छा करूँगा। एटलीस्ट आप में उस लेवल का एक कन्विक्शन होना चाहिए। इफ नॉट, आप उस जगह पे ऑलरेडी हो।
Hmm.
मैं तो स्ट्रांगली ये बोलूँगा कि आप ऑलरेडी होने चाहिए वहाँ पे, बिकॉज उससे आप, आपको फाइनेंशियल सिक्योरिटी के बारे में प्रॉब्लम नहीं रहेगी।
Hmm.
वाई? बिकॉज अगर आपने शादी कर लिया और उसके, और तब तक यू हैवंट फिगर्ड आउट, तो अभी बॉस कोई टाइम ही नहीं है आपके पास। अभी आपको नौकरी करनी पड़ेगी पेट भरने के लिए, राइट?
Right.
आपके पास एक्सप्लोरेशन का टाइम ही नहीं है।
Mm-hmm.
So you can maybe have a girlfriend, ठीक है, जो ज्यादा परेशान नहीं करती है टाइम के लिए, uh, but you can have a girlfriend, but don't, don't get settled.
Realistic. हाँ.
अगर आप सेटल्ड हो गए ना, तो फिर आगे चल के भी आप अपने आप को ढूंढ नहीं पाओगे कि आप कौन हो, आपकी काबिलियत क्या है, और पूरी जिंदगी आपकी निकलेगी जस्ट बिकॉज, uh, यू नो आपके खर्चे हैं और आपको खर्चे चलाने के लिए कहीं पे जॉब करना है या फिर आपको कुछ ऐसा काम करना है ज-, जो आपके पस-, पसंद का नहीं है।
भाई मैं, मैं बिल्कुल आपके साथ अग्रीमेंट में हूँ। क्या होता है ना भाई, माँ बाप का सीन ऐसा है, ठीक है, माँ बाप ना वो चाहते हैं अपने बच्चों के लिए बेस्ट, पर माँ बाप के पास ना इतनी पेशेंस है ना मेरे जीवन का एक्सपीरियंस है कि वो प्रोसेस से डील करे।
हाँ। हम्म।
वो चाहते हैं यार हुक और क्रुक लड़का सही लाइन पे आ जाए, लड़की सही लाइन पे आ जाए, ठीक है।
हाँ, हाँ।
हम क्योंकि जी रहे हैं, हमें तो अपने साथ रोज वक्त बिताना है ना, हमें होता है कि भाई प्रोसेस भी समझ आए और वो प्रोसेस मैं इंजॉय कर सकूँ।
राइट। हाँ।
तो कभी भी शादी और बच्चे अपने माँ बाप के कहने पे, अपने दादा दादी के कहने पे मत करना, क्योंकि फिर तुम उनको गाली दोगे जब परेशान होगे अपने बच्चे से कि अब बच्चा हो गया, बोलोगे दादाजी ने बोला था कर ले, अब मैं फंस गया करके।
हाँ। हाँ, हाँ।
ब्रो क्या फायदा है, इतनी ब्यूटीफुल चीजें हैं एक औरत के साथ कमिट करना, इतनी ब्यूटीफुल चीजें एक बच्चा पैदा करना, उस चीज को सही वक्त और अपने समझ के अनुसार करोगे ना तो उसको पसंद भी करोगे, वरना किचकिच करोगे।
हाँ।
ब्रो मैं बचपन से देख रहा हूँ ऐसे लोग एक से एक देखे हैं, पैसा कमाए हुए लोग देखे हैं गौरव भाई, पैसा कमाए हुए लोग जो शादी करके फिर
हाँ। हाँ, कंपैटिबिलिटी इश्यूज, अ, बहुत भी हो जाते हैं।
क्योंकि पापा मम्मी के प्रेशर में शादी कर ली, सोसाइटी के प्रेशर में शादी कर ली, अब मुजरे देख रहे हैं भाई, इतना पैसा कमाने के बाद भी तुम अगर ये कर रहे हो तो क्या फायदा हुआ तुम्हारी शादी का।
हाँ, राइट।
So be aware, be very conscious about this choice bro. I think both arrange and love work, both of them are fine. Spend some time during courtship. And I think for me one of the key things I want to discover about a woman in my case is, um, how well does she handle bad emotions.
right. hmm. hmm.
Because खराब जो टूटती है ना चीजें, टूटती तब है जब स्ट्रेन होता है।
हाँ, राइट।
अब वो स्ट्रेन में किस तरीके से अपने आप के साथ डील करती है ना, that is very important.
हाँ।
So I would even say go on a natural adventure, right?
Hmm.
Like for instance मेरे केस में I have a girlfriend, it's not my parents setting me up.
हम्म।
I will go travel and have that travel be tough and I will see how she handle.
हम्म।
हमारी लड़ाइयाँ होंगी, I will pay very deep attention कि ये लड़ाई में हम किस तरीके से डील कर रहे हैं, इसको कैसे बाद में बेहतर किया जा सकता है।
हाँ।
Because how someone deals with negative emotions is a great marker of compatibility and I am pretty good with it.
हाँ। Their mental health and compatibility. Yeah.
हाँ, मैं चला जाता हूँ, I, I escape, I let myself calm down, so I know that I am also very good at it.
Hmm.
Um, तो that is what my advice would be bro, take your time, figure out what is the worst that can happen, because best ना हो, गुड भी हो, नॉर्मल भी हो, चलता है, पर वर्स्ट होगा ना तो टूटेगा, और टूटेगा ना तो फिर तुम्हें अपने सेल्फ एस्टीम के साथ आर्ग्यू करना है, मैंने क्या गलत किया, फिर तुम्हें भाई पुलिस स्टेशन के चक्कर काटने हैं, तुम्हें कोर्ट के चक्कर काटने हैं, because these things are very sen-, या these things are very sensitive bro, right?
Hmm. Hmm. <laughs> Your life becomes a hell.
I am all for divorce, but the process of divorce in India is extremely painful, and यहाँ पे ब्रेकअप नहीं चलेंगे शादी के बाद, शादी के बाद फिर चीज़ें एस्केलेट करती हैं गलत डायरेक्शन में।
हाँ।
So be very conscious. In fact I think I should do a video, not that I like I know anything about getting married right now, but I'll, I'll, I'll do a video on this, Preet. I'll do a video on this.
Yeah.
आपके पास कोई सवाल भाई या कोई टिप्पणी?
I think या कंपैटिबिलिटी कंपैटिबिलिटी के बारे में जो बताया ना, वो भी देखना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ हाँ,
Because क्या होता है कि ह्यूमंस में भी ना अलग-अलग टेंडेंसी होती है। For example, if you are the person जिसको थोड़ा जल्दी गुस्सा आ जाता है, ठीक है, जो जल्दी एजिटेट हो जाता है, but you are a person who accepts that and is working towards fixing that. तो ऐसे में अगर आपकी पार्टनर है जो थोड़ी काम रहती है, ठीक है, it doesn't become about ego for her, तो वो एक डायनामिक है जो सर्वाइव कर सकता है, प्रोवाइडेड कि यू आर इंप्रूविंग। सो देखो, हर कोई इंसान परफेक्ट नहीं हो सकता, because obviously dynamic is always a two way thing.
Yes,
तो when when you are saying कि सामने वाली प्रॉपर हैंडल करनी चाहिए अपने इमोशंस को, तो उसमें हमें भी करना चाहिए, राइट?
बिल्कुल, हाँ
मतलब बिकॉज अगर मैं, मैं ही अगर सही नहीं हूँ और मैं बार-बार मैं, मैं टॉक्सिक बिहेवियर ट्रेट्स दिखा रहा हूँ, तो सामने वाला भी कब तक झेलेगा? तो इट्स दोनों
भाई, अगर मैं ही सोर्स हूँ नेगेटिव इमोशंस का तो वो कितनी भी बेहतर हो, बाद में तो कीचड़ तो मेरे पे ही उछलेगी।
exactly
हाँ हाँ, right right,
right right and like human behaviour is very symmetric. तो मैं जैसा रहूँगा, अच्छा चांस है कि धीरे-धीरे भी वही बिहेवियर मुझे आने लगेगा। तो आपको यह भी देखना है कि आप में क्या कमियाँ हैं, आपकी क्या पॉजिटिव्स है और सामने वाले की क्या कमियाँ हैं, और क्या वो दोनों मिलके एक हार्मोनियस स्टेबल, स्टेबल रिलेशनशिप बना सकते हैं कि नहीं।
हम्म
Because what you are looking for is stability, right?
hmm,
क्योंकि अगर आप स्टेबल हो तो आप, आप अपने लाइफ में फोकस कर सकते हो, आप अपना काम कर सकते हो, आप इंपैक्ट क्रिएट कर सकते हो। अगर लाइफ में स्टेबिलिटी ही नहीं है तो आपकी जिंदगी झंड बन गई है, समझ लो।
मुश्किल हो जाएगी। आपका कैमरा चला गया?
कैमरा गया?
हाँ, कैमरा गया।
अरे बाबा, एक बार बैठ, हाँ वैसे भी डन है।
कोई बात नहीं भाई, हमने ऑलरेडी बहुत देर आपका टाइम ले लिया है, पर मैं आपके जाने से पहले ये बोलना चाहूँगा, I had tremendous fun bro.
हाँ। हम्म, हम्म,
मैं आपको दोबारा टेक्स्ट करूँगा। If you are ever free, if you are ever down, if you ever want to have another conversation, कभी भी, any day of the week bro, I had tremendous fun.
hmm, hmm, हम्म। नहीं, absolutely, like I am also starting with this podcast thing ना, तो मैं भी अभी और भी, अ, लोगों के साथ podcast करूँगा, तो ऑब्वियसली हम और भी कैचअप करेंगे।
हम्म, आ गया।
अभी तो मेरे सवाल तो आए भी नहीं है, ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो मुझे, अ, मेरा कैमरा टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है <laughs> क्योंकि बैटरी चेंज हो रही है।
हाँ राइट, कोई सीन नहीं, कोई सीन नहीं, आप बोलो, आपकी आवाज़ काफ़ी है। हाँ।
हाँ, हाँ। अ, सो बेसिकली लाइक मैं और सवाल देखो मेरे को क्या चाहिए ना, like I want to basically, uh, uh, like create a think tank, think tank kind of group, ठीक है, जो कि लाइक यार मेन मेन जो मुद्दे हैं ना, तो वो उस ग्रुप में आए और डिस्कस हो सके, और ऑब्वियसली ऑडियंस के सामने, ताकि ऑडियंस को भी मालूम पड़े कि किस तरीके से एक आइडिया इवॉल्व हो सकता है, यू नो, अ, और फिर बाद में वो आइडिया से कुछ पॉजिटिव निकल के आए।
हम्म,
So this is ultimately my goal and that is why I am also trying to connect with many people. So अभी हमने, मैं, मैंने लाइक, uh, अदि-, uh, uh, अभिजीत चावड़ा जी से मैंने, uh, मैं कनेक्ट किया और बहुत जल्द उनके साथ भी एक podcast आने वाला है।
डोप,
He is also great guy. हाँ, uh, uh, astrophysics, physics, history, geopolitics, सारे एरियाज ऑफ इंटरेस्ट है।
स्मार्ट,
And, uh, I guess you should also do this on your end, और फिर कभी लाइक वाइड डाइवर्स पर्सपेक्टिव कोई तगड़ा टॉपिक पे बात कर सकते हैं।
100% ब्रो। अगर हम कोई किसी भी सेवा में आ सकते हैं, हमें ज़रूर बताना। मैं I will speak to the chat थोड़ी देर, आ, आपके जाने के बाद, उसके बाद मैं आपको एक बार कॉल करूँगा और फिर हम और बात करते हैं, देखते हैं। थैंक यू बोलूँगा आपको अच्छे से।
हम्म, चलेगा।
ठीक है bro, is, is there any question you have for me?
so guys, uh, मतलब सबके, सबके मोस्ट ऑफ द, अ, मतलब सारे चैट्स के most of the questions answer हो गए ना, मतलब कुछ भी ऐसा कोई बर्निंग क्वेश्चन नहीं है?
हाँ भाई, उसके अलावा जो क्वेश्चन है, इतना डीप क्वेश्चन नहीं है, बट अगर आपको मैं बता देता हूँ। एक भाई ये पूछ रहे हैं, मैंने कल बेसिकली एक वीडियो डाली थी सक्सेस पर, ठीक है, फाल्गुन, फाल्गुन आस्क्स कि अब मैं लॉ स्कूल में घुसने वाला हूँ और आपने बोला eventual money is in ownership, so should I, what should I do after law, law firm और startup?
हाँ, हाँ, हाँ,
Bro, law firms as good as a startup because you own that firm, all the goodwill that you accumulate, basically startup में डिस्ट्रीब्यूशन अक्यूमुलेट करते हो, तुम्हारे पास यूजर्स होते हैं, सपोज अगर तुम डी टू सी स्टार्टअप हो, राइट, बट लॉ फर्म में तुम गुडविल अक्यूमुलेट करते हो जो तुम्हारी, तुम्हारे नाम से लोग कांपते हैं, उसके पैसे मिलते हैं तुम्हें भाई, तुम्हारे छींकने का पैसा होता है लॉ में।
क्लाइंट्स, हाँ,
और Indian lawyers earn probably more than any country's lawyers, like it is insane how much money is in Indian law, right? So I think law is a very, um, lucrative opportunity as far as making money is concerned, if you are thinking along those lines. Now there is one more guy who says, is YouTube in its downturn phase? This is Aditya Kulkarni.
I think it is really not, nowhere near.
hmm. तो Absolutely.
या
या मतलब, मतलब ये लोग, अ, जो भी लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना, I, I think they are seeing, they are looking at certain creators और वो देख रहे हैं कि उनके चैनल पे डाउनवर्ड ट्रेंड आ रहा है, तो बहुत सारे क्रिएटर्स के सब्सक्राइबर्स बहुत बढ़ रहे हैं, व्यूज कम हो रहे हैं।
right, राइट,
देखो, मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि YouTube as, as, as a platform is taking a downturn, because वो हो नहीं सकता, because what else if there is no YouTube, then, then किसी को तो that, that is a human need which YouTube is serving.
there is no competition.
YouTube यहाँ पे पैसे देके नहीं आया है कि मतलब, अ, कंपनी ने बहुत पैसे लगाया और वो हर मंथ या हर साल पैसे लगाते रह रहा है।
हम्म,
यहाँ पे रेंट, यूट्यूब ने अपनी जगह खुद बनाई बिकॉज वहां पे एक वैक्यूम था, लोगों की नीड्स थी जो सर्व, और वो नीड ये थी कि हमें इंफॉर्मेशन चाहिए अपने फिंगर टिप्स पर, हमें प्रैक्टिकल एप्ली-, हमें सर्च करना है, हमें नॉलेज चाहिए और हमें एंटरटेन होना है, राइट।
हम्म, हम्म,
सो या अगर यूट्यूब जाएगा तो उसकी जगह पे कोई और आएगा जो सेम नीड्स को सर्व कर रहा है।
हम्म,
बिकॉज अगर हम देखेंगे तो जैसे फॉर एग्जांपल कुछ लोग सोचेंगे कि मे बी इंस्टाग्राम जगह ले लेगा। देखो, इंस्टाग्राम का एक अलग पर्पस है और वो, वो पर्पस कर रहा है। यूट्यूब ने भी उसको काफी हद तक, अ, उसके मतलब आइडेंटिकल, अ, उसकी जो यूटिलिटीज है वो क्रिएट कर ली है। जैसे for example shorts create किया टू, टू रिप्लेस रील्स, और अभी भी और भी सारी चीजें चल रही है यूट्यूब में, ठीक है।
shorts, हम्म, रील्स,
मतलब यूट्यूब में और भी, अ, चीजें आएगी, जैसे कम्युनिटी बेस्ड podcast आ गए।
podcast पकड़ लिए इन्होंने, अब इन्होंने podcast पकड़ लिए। हाँ हाँ, right,
हाँ, exactly. And podcast is, is, is a killer, क्योंकि
is a killer, completely new form of content.
मुझे लगता है कि podcast फ्यूचर होगा।
हाँ, hmm,
Yes, and, uh, it can get tremendous watch time, जो कि यूट्यूब का मेन गोल होता है।
राइट,
यूट्यूब का ऐसा गोल है कि ओरिजिनल कंटेंट शेयर करो जिससे कि लोग यहाँ पे रिटेन रहे। सो आई बिलीव कि देखो, जब तक ह्यूमंस की ये नीड कम ना हो जाए या फिर कोई दूसरा प्लेटफॉर्म खड़ा ना हो जाए जो ये सेम नीड्स को बेहतर तरीके से वो कर रहा है, लाइक, uh, सर्व, सर्व कर रहा है, तो ऐसे केस में भी यूट्यूबर्स को एडवांटेज ही होगा, because YouTubers can easily hop in to that in that, uh, uh, new platform and then grow over there.
फुलफिल ना कर दे। हम्म, hmm. And bro, companies like YouTube for that matter, bro, ये बहुत आगे सोच रहे हैं यार। इनको पता है इनका नेक्स्ट कंपटीशन आएगा जब हम एक वर्चुअल रियलिटी एंटरटेनमेंट स्पेस, ये लोग सबसे पहले निकालेंगे ब्रो, कि तुम्हारे, तुम्हें ऑक्यूलस के साथ या वो एप्पल के साथ फिट मिल रहा है, तुम यूट्यूब खोलो और सडनली तुम मेरे साथ कमरे में बैठे हो, गौरव भाई के साथ कमरे में बैठे हैं।
Hmm. App के साथ। <laughs> हाँ, हाँ।
ये तो these guys, YouTube is not going to die that easily bro. It's a legacy brand, it will be remembered like a legacy brand.
यार,
The invention of YouTube is like the invention of TV.
billions of dollars का उनका प्रॉफिट है।
या या bro, one of the few social medias that works.
They can just churn all the profit. Yeah.
हाँ, और तुम ये सोचो यूट्यूब पे कितने लोगों का करियर है। So the general point is that YouTube understands that उसने एक प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है for other people to exist on it. This is a trillion dollar economy.
It's an ecosystem. हाँ।
हाँ,
राइट और उसके वजह से लाइक बहुत सारे लोगों मतलब लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज है यूट्यूब के पास। तो इसीलिए कोई भी नए फीचर को रोल आउट करने के लिए वो and this is this is what I love about YouTube YouTube is very great at execution as compare to Facebook Facebook का एग्जीक्यूशन ना it's like like, मतलब मैं फेसबुक में लाइक uh, आज तक मैं सिर्फ़ तीन या चार महीने ही कमा पाया हूँ।
hmm
क्योंकि चीज़ें चेंज होती रहती है, कुछ ग्लिच आ जाता है, पेज में कुछ इश्यूज़ आ जाते हैं, मेरा कंटेंट चुरा के लोग डाल रहे हैं और मुझे ही आ रहा है कि भाई आपका कंटेंट ओरिजिनल नहीं है करके। सो यूट्यूब के केस में ऐसा नहीं है। YouTube is doing its job really well ये है।
हम्म
हालाँकि ये मेन क्वेश्चन को मैं एड्रेस करना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग दूसरे क्रिएटर्स को देख रहे हो सोच रहे हैं कि यार चैनल उनके डेड हो रहे हैं मतलब यूट्यूब डाई हो रहा है। तो देखो, यहाँ पर भी ना change is always gonna be there. So जब मैं ओरिजिनली स्टार्ट किया था 2017 के आसपास, अर्ली 17 या लेट 16 के आसपास, तो वो टाइम पे कैसा था कि कुछ निचेस थे, कुछ जॉनरास थे जो बहुत अप क्लाइंब पे थे, ठीक है। उसमें से टेक्निकल जॉनरा एक था, व्लॉग्स था एक, तभी मुंबईकर निखिल, यूआईसी व्लॉग्स करके था, टेक्निकल गुरुजी थे टेक्निकल जॉनरा में, और टेक्निकल ये थे अपने शर्मा जी टेक्निकल, ये सारे लोग सीनियर्स थे वो टाइम पे और बहुत सारे नाम थे कॉमेडी में, तो भुवन बाम वाज there, ठीक है। तो ये सारे जॉनरास को ना देखो, जब भी कोई नया नया जॉनरा क्लाइंब पे होता है तभी क्या होता है कि बहुत सारे एवरेज यूट्यूबर्स को भी पुश मिल जाता है, ठीक है। So these YouTubers are not that competent, मतलब वो उतना कॉम्पिटेंट कंटेंट नहीं बना रहे, बट उनको पुश मिल जाता है।
hmm
तो बहुत सारे पुराने पहले मतलब उस दौर में ना बहुत सारे फैक्ट चैनल्स को बहुत जबरदस्त पुश मिला था, ठीक है। इतना कि वो लोग एकदम बेसिक वीडियोस बनाते थे कि तुम एक सर्च मारोगे, जो तुम्हें फर्स्ट ब्लॉग मिलेगा ना, वही चीज उस वीडियो में रहेगी, और वो भी poor voice quality, poor video quality, poor editing, लेकिन फिर भी उसमें मिलियंस में व्यूज आ रहे हैं, ठीक है।
हम्म
और ऑब्वियसली यूट्यूब रेगुलेटेड भी प्रॉपरली नहीं था, लोग कुछ भी क्लिक बेट यूज करके लोग गिमिक्स और स्कैम्स करके लोगों को रुका लेते थे, मतलब वॉच टाइम लेके आ जाते थे वीडियो में, और यूट्यूब उनको प्रमोट करने लग जाता था।
हम्म
अब हुआ क्या, धीरे धीरे करके यूट्यूब का एल्गोरिदम स्मार्ट बनते गया, शेडी टैक्टिक्स को समझने में और ऑडियंस को। So over a period of time YouTube evolved itself to focus more on viewer satisfaction rather than CTR और वॉच टाइम, ठीक है।
hmm राइट
तो फॉर एग्जाम्पल अभी अभी अगर मैं एज अ क्रिएटर मैं लोगों को बोल देता हूँ कि यार एक ऐसी न्यूज हो गई कि समझ लो कि एक मतलब कहीं पे कुछ, जैसे समझ लो कि यूएस ने ऐलान कर दिया कि वो रशिया को, रशिया के साथ वॉर कर दिया। अब मैंने स्टार्टिंग में लोगों को हुक कर दिया बोल के, सो गाइस ये ऑफिशियल है, यूएस ने ऐलान कर दिया है कि अभी रशिया के साथ वॉर चालू हो जाएगा। फिर उसके बाद मैं थ्रू आउट द वीडियो मैंने लोगों को बना के रखा कुछ ऐसे छोटे मोटे फैक्ट्स बताकर, और एंड में मैं बोल रहा हूँ कुछ ऐसा सीली सी चीज बता रहा हूँ कि नहीं एक्चुअली मैं ऐलान तो नहीं किया था, लेकिन यूएस ने ऐसा बोला था कि अगर आप ऐसे करोगे तो हम ऐसे करेंगे। तो अब ऑल this while वो व्यूअर को क्या लगा लास्ट में, उसको ऐसा लगा कि यार मुझे तो बेवकूफ बना दिया, राइट?
हम्म।
तो उसके बाद वो व्यूअर को जब भी फीडबैक रोल होगा कि how did you like this video, did this video satisfy you, और उसने उस पर वन पे क्लिक किया या टू पे क्लिक किया, तो बीच बीच में देखो बहुत सारे रिव्यूज आ रहे थे, अभी भी रोल आउट करते रहते वो लोग सैंपल साइज के हिसाब से। तो वो चैनल के अगर कंसिस्टेंटली रॉन्ग रिव्यूज आएँगे तो उस चैनल को वो कम रेट करेगा और उसकी रीच उस हिसाब से कम होगी। So over a period of time YouTube is optimizing for viewer satisfaction. अगर क्रिएटर व्यूअर सेटिस्फैक्शन के हिसाब से ऑप्टिमाइज खुद को नहीं कर रहा है, वो पुराने यूट्यूब के कायदे कानून से चल रहा है कि भाई क्लिक बेट सा थंबनेल लगा दिया, कंटेंट में दम नहीं है, एवरेज कंटेंट बना दिया, बिकॉज अभी यूट्यूब ज्यादा कॉम्पिटिटिव भी हो रहा है, तो एवरेज कंटेंट तो अभी कोई भी बना सकता है, ठीक है। अब जैसे जैसे फैक्ट जॉनरा पूरा डाउन जा चुका है, क्यों? क्योंकि फैक्ट जॉनरा में एंट्री बैरियर सबसे ईजी है। लाइक like, आपको बस सिर्फ एक फोन चाहिए होता है वीडियो एडिटिंग के लिए और आपको बस गूगल करना आना है, मतलब इंटरनेट चाहिए आपको।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपने दो चार फैक्ट निकाल दिए, fact number one, fact number two, fact number three, और आप बोलने स्टार्ट कर दिए। अब लोग, ये इतना ईजी है, तो कहने का मतलब ये है कि कंटेंट की सप्लाई बढ़ जाएगी, और कंटेंट की सप्लाई बढ़ गई तो उसका डिमांड कम हो गया, तो बहुत सारे फैक्ट क्रिएटर्स को कम व्यूज आने लग गए। अभी कम व्यूज जब उनको आने लग गए तो उन, उनके उनका उन, वो डीमोटिवेट हो गए, सेल्फ एस्टीम कम होने लग गया और उनकी फ्रीक्वेंसी कम हो गई।
हाँ।
और फ्रीक्वेंसी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट मेट्रिक होता है यूट्यूब में, तो उससे वो डाउनवर्ड स्पाइरल ऑफ उसमें चले गए, वो ऑफ ऑफ डिस्ट्रक्शन कह सकते हैं।
भाई।
अब यहाँ पर अगर वो अपने आप को रीइन्वेंट नहीं करेंगे, वो अपने आप को रीइन्वेंट नहीं करेंगे अभी के एल्गोरिदम के मैट्रिक्स के हिसाब से, अभी के करंट ट्रेंड्स के हिसाब से, अभी के करंट India में जो चीजें चल रही है, जो लोगों को चाहिए, यार दुनिया बदलती है।
हाँ।
अभी कोविड के पहले की दुनिया और कोविड के बाद की दुनिया पूरी अलग हो चुकी है।
हाँ।
तो आप अपने कंटेंट को रीइन्वेंट नहीं करोगे तो ऑब्वियसली आपका चैनल डाई होगा।
ब्रो क्रेजी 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 आप तो क्रेजी हो ब्रो आप तो पता नहीं है भाई मेरे को नहीं पता चैट को कितना समझ में आया ये।
मैं ये
मैं नर्ड हूँ ना इन मामलों में मेरे को इंटरेस्ट है ना ये यूट्यूब एल्गो प्लेटफॉर्म एवोल्यूशन भाई मेरे को तो ये बात सुन के इतने मज़े आए ना भाई।
यार इसमें मैं भी नर्ड हूँ <laughs> क्योंकि हम इतने चैनल्स चला रहे हैं।
मैं तो सच बताऊँ सब छोड़ो भाई ये बताओ। <laughs> तो बाढ़ में गई चैट बाय चैट मेरे को तो ये सुनना है भाई सत्य क्या है जीवन का? क्योंकि आ, हाँ आप ये बात बहुत इंटरेस्टिंग कर रहे थे। सॉरी मैंने आपको काट दिया भाई। मेरी फट गई एक्चुअली
नहीं नहीं, मेरा ऑलमोस्ट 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 मेरा खत्म ही हो गया। मेन मेन नैरेटिव ये है कि देखो अल्टीमेटली इसको अगर तुम अपने लाइफ में क्या सीख सकते हो, बहुत सारे लोग यूट्यूबर्स नहीं होंगे, राइट? तो हम बे, बेफालतू में यूट्यूब का ज्ञान क्यों दे रहे हैं उनको?
हाँ। हाँ।
हालाँकि एक सर्वे ने ये बताया है कि मोस्ट ऑफ the लोगों का मोस्ट ऑफ द लोगों का सबसे पॉपुलर फर्स्ट मतलब ऐसा प्रोफेशन जिसके लिए वो एस्पायर करते हैं, that is YouTube, being a YouTuber.
सबको यूट्यूबर बनना है। हाँ right Right
So so कहने का मतलब ये है कि अगर आपको इससे लाइफ में कुछ सीखना है वो ये है कि there is only thing which is constant, that is change. बदलाव आएगा, बदलाव ने यार भगवानों को भी नहीं छोड़ा है।
हम्म
अब आज के टाइम पे where are Egyptian gods, where are Greek gods, where are Roman gods, कौन उनकी पूजा करता है?
hmm
ठीक है, एक जमाने में रोमन लाइक रोमन एम्पायर जो था वो आई थिंक लाइक वर्ल्ड का हाफ वेल्थ या हाफ से भी ज्यादा वेल्थ वहां पे था, राइट?
बिल्कुल।
और सबसे बड़ा सबसे बड़ा एम्पायर था वो। सो, कहने का मतलब ये है कि अगर बदलाव के हिसाब से आप अपनी आइडियोलॉजीज, आप अपना अपने स्किल्स, आप अपने इंटरेस्ट्स को नहीं बदल रहे हो, देन ऑब्वियसली चाहे आप आप जॉब ही क्यों ना कर रहे हो। अभी कल के टाइम पे कितने सारे जॉब्स थे जिसकी वैल्यू थी, जैसे इंजीनियर्स हो गए, आज उनकी वैल्यू उतनी नहीं है अनटिल एंड अनलेस आप एक ऐसे इंडस्ट्री में हो जो अपवर्ड ट्रेंड में है, राइट?
राइट बिल्कुल।
सो चेंज के लिए ऑलवेज बी प्रिपेयर्ड। और यहां पे if you are a polymath you get a decisive advantage, because if you if you understand the dynamics, तो आप इतने क्रिएटिव हो सकते हो कि आप आप अपने प्रोडक्ट को एक मरते इंडस्ट्री में भी तड़का लगा के कुछ अलग बना सकते हो, जो जो प्रॉब्लम सॉल्विंग में आपको बहुत बेनिफिट करता है।
yes वाओ
सो आई बिलीव लोगों को यही मैसेज मिलना चाहिए कि जितना हो सके आप एक पॉलीमैथ बनने के लिए एस्पायर करो।
ब्रदर मैं जब मैं ना अभी इंडिया आऊँगा दो तीन महीने में तो मेरा ऑफिस बॉम्बे में है मेरी टीम सारी बॉम्बे है मैं दिल्ली रहता हूँ मैं ओरिजिनली फरीदाबाद से हूँ।
अच्छा,
बट क्योंकि मैंने ये सब गोरेगांव।
बॉम्बे में कहाँ पे? अच्छा, बताना मत। अच्छा, okay, very very near, very near.
कोई फ़र्क नहीं पड़ता कौन जा रहा है गोरेगांव ढूंढने मेरी टीम को।
<laughs> Goregaon भी बहुत बड़ा है, ईस्ट वेस्ट के साथ।
um, गोरेगांव भी बहुत बड़ा है ईस्ट वेस्ट भी है पर जब मैं जब मैं इंडिया आऊँगा तो मैं अपनी टीम भी दिल्ली मूव कर लूँगा क्योंकि जब जब से मैंने कंटेंट स्टार्ट किया मैं अमेरिका रह रहा हूँ या बीच में कोविड था तो मैंने कभी भी मैं अपनी टीम के साथ रह के कभी काम नहीं किया हमारा सारा ऑपरेशन रिमोट रहा है।
यस। हाँ। हम्म।
All of the growth that has occurred is individuals fighting on different fronts.
hmm.
So why was saying that is when I come no एक बार अपने बैठ के एक बहुत बढ़िया कॉन्वर्सेशन रिकॉर्ड करेंगे।
हम्म।
मेरे को बहुत टाइम बाद किसी से बात करके फील आई है।
यार स्टूडियो खाली है, स्टू, स्टूडियो में चाहिए हमें और गेस्ट्स।
डन है भाई। डन है भाई।
<laughs>
डन है। अभी आपने सुहानी के साथ निकाला था ना कुछ टाइम पहले, वो मैंने देखा था।
यस, एक्चुअली अभी ना पांच छह podcast निकल चुके हैं, लेकिन आ, मतलब थोड़े डाइवर्स लोग आ रहे हैं। मैं थोड़े इंटेलेक्चुअल्स को चाहता हूँ, मतलब जो ऐसे लोग जो कि भाई कुछ ऐसे माइंड ब्लोइंग बातें लेके आए ना, जो ऑडियंस को एकदम मार्गदर्शन दे दे।
अगर आपको कभी लिस्ट चाहिए हो ना इसके इस टाइप के कंटेंट के लिए, क्योंकि मैं कब से कर रहा हूँ पॉडकास्टिंग, मैं आपको लिस्ट दे दूंगा कि किसी भी फील्ड में आपको चाहिए रहे लिस्ट, ठीक है?
हाँ, बेशक बेशक, लाइकवाइज मैंने भी जिनके साथ किया है, I will be happy to share.
हाँ हाँ, राइट राइट। वो कनेक्शन की तो कोई बात ही नहीं है भाई, पर मैं मतलब जैसे आप मे बी जैसे जियो पॉलिटिक्स में दो तीन चार हिडन लोग हैं।
मुद्दे मुद्दे टॉपिक्स टॉपिक्स की बात है।
हाँ हाँ, टॉपिक्स की भी बात है।
थोड़ा सा अभी क्या है, मैं नया आया हूं ना, तो थोड़ा टॉपिक्स को क्रैक करना पड़ेगा कि किस टॉपिक पे बनाए, बिकॉज वो तो सुहानी शाह के साथ हमारा ऐसा था कि साइंस वर्सेस मैजिक, बिकॉज मतलब मेरी मेरी एक साइंस मेरा एक साइंस चैनल भी है, तो बहुत ही ऐसा मतलब ऊपर ऊपर से हमने सोच लिया, वैसा थोड़ा स्ट्रेटेजिक होना पड़ेगा।
हम्म राइट हम्म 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 ऑब्वियस था वो। राइट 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 हाँ हाँ, अगर आपको कभी भी हेल्प चाहिए हो इन चीज़ों में, पॉडकास्टिंग मैं मेरी स्टा, सारी स्टार्ट पॉडकास्टिंग और लाइव स्ट्रीमिंग की है।
हम्म।
मैंने कभी वीडियोस तो मैं अब बना रहा हूँ, और जब अभी आपने ये सारी बात बोली तो मेरे को मेरे वीडियोस के बारे में भी एक ख्याल आया जो मैं, जो मैं फिक्स करूंगा।
हम्म। हम्म।
बट, uh, मैं कभी भी, मेरे लिए रिकॉर्डेड कंटेंट मेरे को याद, हाँ,
आई, आई, आई फील, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि Prakhar, you are an underrated YouTuber, you can do much better, right?
yes,
So I think you need to be a little, little bit more strategic with your content, because content अच्छा दे
hmm, you don't mind if I ask you about that, about this strategic part भाई?
Yeah, yeah, of course, of course.
Okay, I will ask you then, I will call you and ask you.
Absolutely, absolutely. Happy to help. Yeah. Hmm.
कई बार मेरे से चैट में लोग पूछते हैं प्रखर तुम्हारा नेटवर्क इतना अच्छा कैसे है, because you know they feel the same way कि मैं एक अंडररेटेड यूट्यूबर हूँ और फिर भी मैं सबको काइंड ऑफ जानता हूँ।
Hmm. Because, because बहुत, बहुत सारे लोग जिनका नॉलेज इतना नहीं है, but they are still like having millions, right?
हाँ, right, right,
So उस हिसाब से your, I think you're, you're also studying in a very reputed university, right?
I finish now last year, last year finish कर दिया मैंने।
Columbia. You finished, okay.
Yes yes yes, around this time only, last year was my last class, but I did go to Columbia.
So yeah.
Yes.
हाँ. सो ऑब्वियस सी बात है कि मतलब, अ, लाइक बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स हैं जो मैं कहूँगा कि इतना उनका नॉलेज लेवल नहीं है, but they are still like doing very well.
Hmm,
So like there is lot of potential.
to each their own, to, to, to each their own, पर मैं सीखने में इंटरेस्टेड हूँ।
या बट, बट देखो, हाँ, एग्जैक्टली वही मेन है।
हाँ, हम्म, हम्म, हम्म। क्योंकि मैंने कभी ना भाई यूट्यूब, यूट्यूब करने के लिए किया नहीं, मैं तो अपनी वॉइस बाहर डालना चाहता था। तो मैं प्लेटफॉर्म समझना तो शुरू किया अभी कुछ चार पांच महीने पहले से।
हाँ।
उससे पहले प्लेटफॉर्म स्पेसिफिक काम नहीं था अपना, अपना था भाई कहाँ बोलने को मिल रहा है बताओ, माइक उठा के पहुंच गए हम, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
So this, this is strategic information that I would love.
यहाँ पर 5 साल हो गए।
हाँ, राइट राइट,
<laughs> और मल्टीपल चैनल्स मैनेज कर लिया है, but at the same time ना मेरा, मैं कहाँ पे पीछे रह गया, मैं पीछे रह गया टू मेनी थिंग्स में, राइट?
hmm, टू मेनी थिंग्स मैं,
सो ये तो मैं सिर्फ चैनल्स की बात कर रहा हूँ, इसके अलावा फिर हमारा इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग हो गया, बीच में हमने टैलेंट मैनेजमेंट भी स्टार्ट किया था, और मेरे कुछ, मेरे कुछ, अ, जैसे फॉर एग्जांपल लेट्स से कि हमारे वन ऑफ द चैनल्स में एक बिजनेस मॉडल भी है, ठीक है, तो उस पे भी फोकस करो।
हम्म,
तो अल्टीमेटली मैं बहुत ही लाइक बहुत सारे रैबिट होल्स के अंदर घुस गया था। अभी मैं थोड़ा सा, अ, मैं, मैं चीजों को कट कर रहा हूँ, because I have learned this and this is a quote of I guess Steve Jobs और बिल गेट्स और वॉरेन बफेट की हाई लेवल पे it's more about, it's not like I am at the top not because of the things which I have said yes to, but because of the things I have said no to.
things I have said no to. भाई पता है, I, I feel like around the age that you and I are in ना, अगर हम सिंसियर है लाइफ को लेके, we start to face the demons of our past इस सेंस में, where you face the demons of doing too much, I face the demons of not like structuring myself.
ये this is absolutely true. हम्म। hmm.
For me, it was always punch with the force of yourself, never ki bhai strategically pair.
हाँ। हाँ।
Strategy I never really cared about much.
हाँ।
I was always a performer.
Right.
तो this is the age of reckoning कि अच्छा ठीक है boss, this we can do well. हाँ बताओ, कुछ बोलने वाले हो आप?
एंड, uh, मैं ये बोलूंगा कि ना इस केस में ना, जैसे for example if you are too much after strength, so कैसा हो जाता है, बिकॉज यूट्यूब एक ऐसा गेम है ना जहां पे consistency and frequency is everything, सो मैं जब भी स्टार्टिंग में अकेले काम करता था ना, 6 मंथ्स के लिए मैंने मैंने तो वैसे एक डेढ़ साल के लिए अकेले काम किया, एक साल से ज्यादा, बट स्टार्टिंग के जो 6 मंथ्स मैं थ्री थ्री वीडियोस पुश करता था एवरी वीक, ऑल रिसर्च से लेके एडिटिंग, थंबनेल, सब कुछ।
hmm,
वो टाइम पे ना आपके पास कुछ और सोचने के लिए टाइम ही नहीं होता है।
हम्म।
So if you are, if you are too much, uh, focused, uh, on the force part, मतलब आपका हाथ बहुत ज्यादा काम कर रहा है ना, तो आपका दिमाग काम करना बंद ही कर लेता है।
करना बंद कर जाता है। Agreed, Agreed.
Exactly. And it is also, ये ई मिथ करके एक बुक है, उसमें बहुत ही, uh, uh, ब्यूटीफुली ये एनालॉजी बताई है कि working in the business and working on the business, right?
Are two different things.
Yes. So when you start, you are always working in the business because you don't have money, you don't have capital.
Right. Hmm.
You like the only thing that you can exchange for value is your time, right?
It's time. Yes.
So कहने का मतलब ये है कि आप लग जाते हो, बट क्या होता है कि, और ई मिथ बुक में यही चीज बताई थी कि बहुत सारे लोग स्टार्ट करते हैं, मतलब why 90-95% businesses fail, because वो लोग बिजनेस स्टार्ट करते हैं अंडरस्टैंडिंग दिस फैक्ट कि मैं इस टेक्निकल चीज में अच्छा हूं। लाइक लेट्स से कोई अगर बंदा लेट्स से एक बहुत अच्छा, आर्किटेक्ट, हाँ कोडिंग में अच्छा है, या एक, या एक इंटीरियर डिजाइनर है फॉर एग्जांपल, वो सोचता है, उसको फीडबैक्स मिलते हैं, लोग बोलते हैं यार आपके, आप तो कंपनी खोलो, आप तो फाड़ दोगे, आपके जैसा तो कोई डिजाइनर है ही नहीं।
कोडिंग में अच्छा है कोई, हाँ।
तो ही गेट्स वैलिडेटेड, बहुत खुश हो जाता है बंदा, बोलता है कि यार मुझे खोलना चाहिए। अब वो खुद क्लाइंट्स लेता है 2-3, फिर जब 4-5 क्लाइंट्स आने लगते हैं तो वो पहली बात तो परफेक्शन के पीछे भागने लगता है, दूसरी बात वो, वो इंपॉर्टेंट स्किल्स नहीं सीख पाता जो कि एक बिजनेस को रन करने के लिए इंपॉर्टेंट है। मतलब उसके एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स नहीं है, डेवलप नहीं हुए हैं, उसके सिर्फ टेक्निकल स्किल्स है।
हम्म। टेक्निकल स्किल साउंड है पर एंटरप्रेन्योरियल नहीं है। हम्म।
He can just only do one particular job very well, but he cannot create a system that can do the job efficiently and that can be scalable, right?
Replace him. Yes, yes,
तो यूट्यूबर्स के मामले में ये होता है बहुत। और, अ, पहला मेरा, पहले मेरे दो ढाई साल ना ऐसे ही निकल गए इसी चीज में कि मैं ये, ये, ये पर्सपेक्टिव से नहीं सोचा मैंने।
yes. हाँ, ये चीज़ मेरे को समझ में ऐसे आती है। पहले मैं आर्टिस्ट था, अब मैं एंटरप्रेन्योर हूँ। जब आप आर्टिस्ट होते हो ना तो आप सेल्फ ड्रिवन, क्रिएटिविटी ड्रिवन होते हो।
Exactly.
जब आप एंटरप्रेन्योर होते हो तो आप टीम ड्रिवन और सिस्टम्स ड्रिवन होते हो।
Now you are representing prakhar ke pravachan brand.
Yes,
Earlier you were prakhar ke pravachan the creator, right?
right, yes, that is the difference I am grappling with and learning about, and it's been super fun bro.
So that's the difference.
By the way chat, मैं कभी बोलता नहीं इस पे, इस पे अभी कभी हम घुसे नहीं, क्योंकि मैं हमेशा एक साल का लैग लेता हूँ अपने सच को बताने में।
Hmm.
But this is the part of the journey I am in.
हाँ।
So welcome, now, now you know, now you are inside.
ठीक है भाई, बात करें। हेलो, कट गए। मैं ज़रा चैट को बाय बोलूँ, मेरे को ना घर फ़ोन करना है, सो जाएंगे घर वाले।
या
ठीक है, आप आज दस बजे तक बैठ गए मेरे साथ, मैं आपको थोड़ी देर बस thank you phone बोलने के लिए फ़ोन करूँगा आफ्टर द stream.
चलेगा, एब्सोल्युटली, हाँ
ठीक है, ओके भाई, नमस्ते।
चलेगा। चलो, okay, fun conversation, bye, take care, bye chat.
This has been an absolute pleasure my friend. Okay, see you.
Yeah yeah yeah.
Chat एक मिनट रुकना, तुमसे बात कर लेते हैं। चैट एक मिनट रुक जाओ, अभी तुमसे बात करनी पड़ेगी हमें क्योंकि बहुत ज़रूरत हो गई है बात करने की आज। मेरे को एक मिनट रुको, चेहरा मेरे को भी जल्दी जाना है क्योंकि मम्मी पापा सो जाएंगे और मम्मी को डांटना है मेरे को आज। मम्मी ने मेरे को बोला है stream के बाद कॉल करो, डांट लगानी है प्रखर तुमने। मैंने पूछा मम्मी से, मम्मी डांट क्यों लगानी है, वो पता लगेगा। बट ब्रो अगर आप पहली बार यहाँ आए हो ना, so Prakhar, are you in the mainstream game now bro? जो what game I mean I will reveal. I I hope it is not as unoriginal as B R you are thinking it is. I have my vision bro, and I I am figuring out ways to sort of bring that vision to life. So we will find out. One, having said that, अगर आप यहाँ पहली बार हो, please subscribe to the channel. Guys, like please तीन सौ, साढ़े तीन सौ कर दो ब्रो, ये जितना दूर जाए उतना बेटर है। This live stream, the further it goes out, I think I had a brilliant time. Like very honestly, intellectually wavelength पे कनेक्ट करने की फील ही कुछ और है। Uh, the only downside, which is not even a downside of this conversation, is we were not adversarial enough. मेरे को जब इंटेलेक्चुअली किसी से वेवलेंथ मैच करने को मिलता है, मजा तब और ज्यादा आता है when we are disagreeing about something and coming like bargaining the intellectual position out until we both arrive at our truths. Right here we were in a, a lot more in agreement, and that also is very appreciable because you can see Gaurav has his articulation, his clarity, his understandings of stuff down, like down, down. So very smart guy. Um, I'm glad to have discovered him. Having said that, कोई बात नहीं नेहा, बाद में देख लेना stream ब्रो। मुंबई मीटअप, जब मुंबई आऊँगा मीटअप कर लेंगे भाई। आ, मैंने दो अकाउंट से लाइक कर दिया यार आज। उजुमाकी देख यार, पहली बार, so I give you this, I give this to, आज बैठ जा बहन, इतनी टेंशन क्यों लेके तू कब से घूम रहा है यहाँ से वहाँ साला। <laughs> Anyway, um, I tell you this, okay? So people ask me about to some degree how I network. One bro, it is like, मैं, this was the first time speaking to Gaurav, and you saw how genuine and honest I am about things. I will call him right after to say thank you, right? I will ask him stuff that I do not know. तो मेरे हाथ खुले हैं और मेरे हाथ, मतलब समझ रहे हो ना, मैं I don't play ego games when I'm trying to meet people, bro. It's the worst thing to do. It's stupid as hell. And two, um, the first time you meet somebody, bro, it is not so much about getting to the truth as much as it is about learning about the other person. So, for instance, I could, in an animated way, make disagreements with Gaurav, but why would I? वो नेक्स्ट कॉन्वर्सेशन के लिए बढ़िया है ना। आज सिर्फ सुनते हैं उनका क्या कहना है ब्रो, और उनके थॉट स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करते हैं, कितना कुछ समझ में आ जाता है। I think I am terribly like, मेरे को तो बहुत मजा आया गौरव से बात करके, बहुत मजा आया genuinely. This was super fun.
ठीक है, तो प्लीज़ मेरे को यार अभी घर फ़ोन करना है, अगर मैंने घर नहीं फ़ोन किया, विश्रुत बता मेरे को कितनी डांट पड़ेगी, विश्रुत को पता है मेरे को डांट पड़ेगी। ठीक है, तो मेरे को घर फ़ोन करना है। आम, मैं इस वीकेंड हमारी Art of Conversation रिज वाली वर्कशॉप है, तो हो सकता है कि मैं कोई वीडियो ना डाल पाऊँ इस वीकेंड, कोई livestream ना हो, बट नेक्स्ट वीक हम लोग फिर livestream करेंगे, नेक्स्ट वीक हम लोग फिर यहीं मिलेंगे। प्लीज़ हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करते रहिएगा। अगर आप if you for sure want to know about what success is, we put out a video yesterday on prakhar ke pravachan. You can go check that out right now. Uh, समृद्ध, तेरा जो क्वेश्चन है सेकंड हैंड कॉपी वाला, भाई वो मैं बहुत पहले एक बार आंसर कर चुका हूँ, बट मैं तेरे को समझा देता हूँ। Everybody is a copy of other people bro. Originality does not exist any longer after hundreds and thousands of years of human existence. At the end of the day, we are a copy of a copy of a copy. We are a remix of a remix of a remix. And your anxiety only exists when you are a remix of just one person. But as time goes on, you meet other people और उनके remixes भी तुम में जुड़ते चले जाते हैं और एंड में तुम एक प्रॉपर म्यूजिक टेप बन जाते हो जिसमें कई लोगों की आवाज़ें होती हैं, और वो बहुत सही बात है, उसमें कुछ गलत नहीं है ब्रो। समझ रहा है? तो जो तू second hand second copy anxiety की बात कर रहा है ना कि मैं सेकंड कॉपी हूँ किसी का, क्योंकि तू जवान है, अभी तू एक इंसान से मिला है, इसको देख के तेरे को लगा है मेरे को इसके जैसा होना है। अभी तू अट्ठाईस और लोगों से मिलेगा, उनकी थोड़ी थोड़ी आदतें तेरे अंदर फंसती चली जाएंगी और फिर तू अपने आप को ही पहचान आना बंद हो जाएगा। उस दिन तू ओरिजिनल हो गया भाई। ठीक है, having said that guys, love you so much. Cocaine का पैसा नहीं है ब्रो, उसके बिना कैसे होगा भाई, पता नहीं बिना कोकेन के कैसे होता है कुछ भी भाई। Sorry guys, sorry.